हेलो स्टुदेंट्स मैं हो केरती मिश्रा और जैसा कि हम लोग जानते हैं कि क्लास 11 की जो फिजिक्स है एंसी आर्टी के अकॉर्ड इंग लेकर हम लोग चले तो वो 15 चेप्टर्स की बनी होई है और उसमें जो पहला चेप्टर है फिजिकल वर्ड तो वो थ्रूडिकल चेप्टर है उसमें हम लोग फिजिक्स की बेसिक कॉंसेप्स के बारे में जानते हैं कि theme क्या पकाड़ हैं, कैसे आगे बढ़ हैं, तो देखे ऐसा है, कि पहले chapter में हमने जाना था था कि physics होती क्या है, study of nature है, और हम matter और energy के terms में study करते हैं, यह physics का mean focus है, nature को हम matter और energy के terms में study करें, in animate objects के form में, अगला question है, कि physics में, जब हम nature को study करेंगे, तो nature को study करते हैं, बहुत सारी quantities आएंगे, भई हम अगर जैसे माल लिए मैं इस room की बात करूँ, तो इस room में एक light source है, तो एक light को हम लोग major करने के लिए luminous intensity एक quantity हो गई, यह इस room में fan चला है, तो अब fan को चलाने के लिए, हम लोगों उने कोई यहाँ पर energy का source दे रहे खा, power का source तो fan कितनी power ले रहा है, तो वो भी अपने आप एक official quantity है, fan किसी voltage पे है, fan में कुछ current जा रही है, सामने मेरे camera लगा हुआ है, तो camera में जो lens है, तो lens की focal length क्या है, power क्या है, तो nature को जब भी हम express करेंगे, हमारा यह जो nature है, चारो तरफ हमें space दिखाए दे रहा है, physics में हम इस nature को quantify करने की कोशिस करेंगे, major करने की कोशिस करेंगे, और जब major करेंगे, तो हम कुछ words यूज़ करते हैं, कुछ terms यूज़ करते हैं, जिनको हम बोलते हैं physical quantities, तो unit dimension and error analysis का chapter start होता है, physical quantities से, physical quantities वो quantities हैं, जिनके through हम nature को, हम लोग study करेंगे, हर चीज physical quantity, length physical quantity, mass physical quantity, time physical quantity, area physical quantity, volume physical quantity, current, power, heat का कोई हमने rate of heat consumption निकाली, हम लोगोंने efficiency निकाली किसी system की, सारे के सारे, अब हमें lens की focal length और power की बात कर रहा था, यह सारे के सारे quantities, physical quantities हैं, physical quantities के जहां बात आती है, तो physical quantities की मैं definition बता दूँ, ए physical quantities is a quantity that can be measured and expressed in number and units, भाई हमें space, जो हमारा है चारों तरफ universe जो है, उसको study करना है, तो study किनके terms में करते हैं, physical quantities, तो physics एक science है, और science की एक और सबसे बड़ी खासित होती है, कि हम measurable चीज़ों के बारे हम बात कर रहे होते हैं, तो हम quantities को major कर सकते हैं, physical quantities ऐसी चीज़े हैं, जिनको हम major कर सकते हैं, भाई, voltage बताया जा सकते हैं, 220 volt है, power बताया जा सकता है, यह 1000 watt है, हमें light के source की बताया जा सकते हैं, कि intensity, luminous intensity कितनी है, focal length तो power lens की बता सकते हैं, 2 diopter है, 3 diopter है, minus 3 diopter है, जो भी यह बता सकते हैं, तो यह सारी quantities, physical quantities हैं, अब physical quantities, physics में, हम nature को study करने के लिए यूज़ करते हैं, तो यह जो physical quantities हैं, हम उनको express कैसे करेंगा, जैसे माल लेजे, यह मेरे सामने एक pen है, इसको मुझे, इसकी length को express करना है, तो हमें length को कैसे express करूँगा, तो सबसे पहले में क्या करूँगा, इसको major करने के लिए की scale उज़ करूँगा, माल लेजे, उसने मुझे बताया, 20 cm, तो जो 20 है, इस physical quantity का magnitude है, और cm, जो हमने, क्योंकि हमने meter scale उज़ है था normally, cm, उसकी majorment की unit हो गई, तो कोई भी physical quantity जब express की जाती है, तो उस expression में दो चीज़े आती है, एक आता है magnitude, और दूसरा आता है उसकी unit, कोई भी physical quantity जब express करते हैं, अब जैसे माल लेजे, मुझे इसका mask लिखना हो, मैंने इसको physical balance पर रख दिया, माल लेजे आया 50 gram, तो 50 हो गया magnitude, gram हो गया इसकी unit, माल लेजे मैंने इसके density निका ली, इसके material की density आयी, 20 gram पर centimeter cube, तो 20 हो गया magnitude, और gram पर centimeter cube हो गया unit, कोई भी physical quantity का significance तो तब ही है न, physics में हम लोग deal कर रहें, माल लेजे हमने physics में कलॉब बनाया, V is equal to IR, तो V कहीं से निकाला होगा, I कहीं से measure किया होगा, meter से, arc हमें निकालना होगा, या दिया होगा, तो ये सारी quantities में magnitude और unit involved होगा, physical quantities, अब magnitude कैसे निकलेगा, जैसे मैंने बताया, इसका 20 cm, 20 कैसे, scale से measure करके निकाला, मैंने physical balance पर रखा, मैंने 50 gram, तो scale से measure करके निकाला, तो measurement involved होता है, किसी भी physical quantity में, measurement involved होता है, measurement में instruments involved होते हैं, तो अब आते हैं, इस chapter की theme, मैंने बोला था, इस chapter की theme क्या है, chapter का नाम है, units, dimension and error analysis, units, dimension and analysis, यह chapter, physical quantities के इर्दिगर्द घूंता है, physical quantities, space में, जो कुछ भी हमें दिखाई दे रहा है, उसको express करने के लिए, हम लोग quantities use करते हैं, physics में physical quantities use करते हैं, chemistry में chemical quantities use करते होंगे, अब यह जो physical quantities हैं, इनको जब हम लोग use करते हैं, तो हम इनको express करते हैं, q is equal to nu के form में, अब यह q is equal to nu क्या है, तो कोई भी physical quantity होगी, वो q is equal to nu के form में लिखी जाएगी, कोई भी physical quantity होगी, वो q is equal to nu के form में लिखी जाएगी, जहाँ पे n magnitude होता है, और u उसकी unit होती है, अब magnitude मेंने बताया, 20 cm तो magnitude में measurement involved होगा, measurement में को instrument होगा, instrument जरूरी नहीं की perfect हो, तो उस instrument की measurement में error होगी, तो आदा chapter error analysis है, क्योंकि measurement कभी perfect नहीं होता, erroneous होता है, उसमें errors आती हैं, जिसके वैसे हमारा major value होती हूँ, actual value से differ करती है, और major value और actual value के बीच पे जो difference होता, उसको error कहते हैं, यह आदा chapter इसी पे है, measurement और analysis पे, वनिया के लिपस screw gauge instrument कैसे error देते हैं, और बागी सारे हर जी के instrument में error रहती है, उन errors को कैसे classify करते हैं, कैसे निकालते हैं, कैसे calculate करते हैं, यह आदा chapter analysis है, और आदा chapter इस चीज़ पे कि, जब हम physical quantity को express कर रहा होंगे, magnitude multiplied by unit form में, like two times unit form में, बोलना चाहिए, तो unit जो होती है, वो क्या चीज़ जो होती है, तो unit और dimension, आदा chapter उस पे है, unit और dimension क्या होती, यह सारी चीज़ों पे हम लोग आएंगे, तो unit और dimension वाले पार्ट पे आजाते हैं, एक physical quantity है, मैंने बोला, any physical quantity is expressed as q is equal to n u, इस चीज़ को focus करते हैं, कोई भी physical quantity expressed की जाती है, as q is equal to n u, जहाँ पे n होता है magnitude, और यू होती है unit, जैसे मैंने बताया था कि, मैंने इस scale की, अभी मैंने बोला था कि length मैंने लिकी 20 cm, तो 20 हमारा magnitude है, और cm हमारी unit है, 20 हमारा क्या magnitude है, और cm क्या है unit, तो देखे, unit क्या होती है, 20 तो समझ में आ रहा है कि magnitude है, उसको भी हम लोग detail में करेंगे, magnitude और unit दो लोग समझ लेते हैं, यहाँ पर cm क्या काम कर रहा है, cm एक reference standard है, जैसे हमारे पर meter scale में cm के divisions बने हुए, वो एक reference standard है, जिससे हम compare कर रहे हैं, मैंने इसके नीचे meter scale लगा दिया, जिसमें meter और cm और mm में होते हैं divisions, नर्मल जो हमारे पास scale होता है, अब जब मैं scale use कर रहे हैं, तो cm के जो divisions है, वो comparison के लिए reference है, अब जब हम compare कर रहे हैं, तो 20 cm माल लिए अगर इसकी length आ रही है, तो जो हमारा reference है, उसके 20 times यहाँ पर magnitude आ रहा है, तो जो magnitude होता है, वो होता है, number of times of a unit, number of times of a unit, अब unit cm है, तो उसके कितने आए, तो 20 times हा रहा था, तो 20 cm, अब unit क्या है, तो unit में मैंने बोला न, unit होता है reference standard, unit एक reference standard होता है, reference standard मतलब जिसको, जिससे compare करें, reference standard मतलब जिससे compare करें, मैंने इसको 20 cm लिखा, तो cm यहाँ पर हमारे reference standard के, यह एक cm के लिए 20 गुना है, एक cm जितना भी होगा, यह उसको 20 times है, माली मैं इसका mass लिखू 50 gram, तो 1 gram एक reference standard है, उस reference standard का यह 50 times हा रहा है, reference standard जिससे हम compare करें, unit is a reference standard for comparison, बोलो, क्या होता unit, unit is a reference standard for comparison, unit is a reference standard for comparison, unit एक reference standard है, और उसके जितने number of times आते हैं, वो बन जाता है magnitude, तो quantities जब express की आती है, तो वो q is equal to nu के form में express की आती है, जहाँ पर जो unit होता है, and magnitude होता है, unit एक reference standard है, जिससे compare करते हो, magnitude number of times of unit है, तो अगला question, किसको unit बना है, किसको unit बना है, तो देखो, ऐसा है, कि unit मैंने बोला है, एक reference standard है, बट reference standard तो कुछ भी रखा जा सकता है, एक arbitrary हम लोग reference standard भी रख सकते हैं, SI system की बात ना करें, तो पहले जमाने में तो arbitrary reference standard ही चलते थे, तो unit तो, जो SI system में भी, वो भी arbitrary है एक बात है, बट हमने एक माना है, set किया है, तो unit की पूरी definition है, कि हमने अपनी मर्जी से कुछ length का, mass का, time का, या किसी भी quantity का, हमने एक set कर दिया standard की, इसको हम लोग उसको one unit बोलेंगे, तो unit एक arbitrary chosen, arbitrary मलब randomly, अपनी मर्जी से choose किया गया, एक reference standard है, जिसे comparison करके, हम उसका magnitude लिखते हैं, और physical quantity को express करते हैं, तो कि physical quantity का measurement और expression नहीं करेंगे, तो हम physical loss कैसे govern करेंगे, physical loss जो govern, उनको deal कैसे करेंगे, अगली चीज magnitude और unit में एक relation होता है, फिर हम लोग आते है, magnitude और unit को और detail में करेंगे, कि magnitude और unit में relation ही, कि माल लिए 20 cm को, मुझे mm में लिखना होता, तो मैं 200 mm लिखता, तो देखिए unit छोटी हो गई, तो magnitude बढ़ गया, 20 से 200 हो गया, unit 10 times छोटी हो गया, cm से mm 10 times छोटा है, तो magnitude 10 times बढ़ गया, अचा इसी को मैं में में लिखता, तो हमें लिखता, 0.2, 20 से 0.2 मीटर, एक मीटर में 100 cm होते हैं, देखिए, cm से मीटर गया, unit बढ़ी, तो magnitude चोटा, तो magnitude और unit में, inverse relation होता है, unit जितनी छोटी करोगे, 10 times छोटी, cm से mm, तो magnitude उत्रा ही, 10 times बढ़ा, magnitude और unit में, inverse relation होता है, n is inversely proportional to u, यह n is inversely proportional to u, जो होता है, n is inversely proportional to u, तो इसको लिख सकते है, n proportional to target sum constant upon u, तो यह बन जाएगा, nu is equal to c, इसको लिख सकते है, n1 u1 is equal to n2 u2, क्योंकि c तो constant है, तो अगर आप unit बदलोगे, तो magnitude बदलेगा, बड़ एक relation हमेशा hold करेगा, n1 u1 is equal to n2 u2, अगर आप unit बदलोगे, तो magnitude बदलेगा, बड़ relation हमेशन हमेशा hold करेगा, n1 u1 is equal to n2 u2, q is equal to nu, किसी भी physical quantity को लिखते है, q is equal to nu, जहाँ पे nu, जो होता है, constant रहता है, unit बदलने से magnitude बदलता है, मदलब magnitude, magnitude मदलब measurement, measurement मदलब instrument, जहाँ पे error आएगी, तो आदा chapter अगर लिखते है, आदा chapter u, unit, fundamental, derived, supplementary, derived को fundamental के terms बेखना, dimension, तो वो आदा chapter unit, dimension u पे है, आदा chapter n वाला magnitude के उपर, यह इस chapter का concept, physical quantities को लिखना, इस chapter की theme क्या है, physical quantities से deal करते हैं, तो हम उनको कैसे, physics में हम लोग करेंगे, का दिन ना भर की physical quantities, अभी mechanics से start नहीं होई, physics से start ही नहीं होई, बड़ हमें physics की theme समझ लेगी, हम जब भी physical quantities को लिखेंगे, तो हमेंने magnitude, measurement के बाद उनके magnitude, और unit की जोद पड़ेगी, तो यह होते क्या है, यह इस chapter में समझना है, ठीक, तो unit क्या है, मैंने बोला, arbitrary chosen reference standard है, बड़ दिखकत तो यही आती है, अगर arbitrary chosen reference standard है, माले arbitrary chosen का मतलब, आपको एक example दूँ, पुराने जमाने में, जैसे bitist system, जैसको बोलते हैं, foot pound second system, foot pound second system, fps system चलता था, अब तो नहीं, अब तो ऐसा ही system चलता है, सबको मालों में, meter kilogram second, हम लोग use करते हैं, foot pound second system में, foot क्या था, foot तो हम लोग पैर उपो बोलते हैं, तो betaine का ऐसा, कहावाता है, कि betaine के राजा एक दिन उठे, उन्होंने बोला कि, मेरा पैर इतना, ये एक foot है, आज के बाद से पूरे बिटे इनो, पूरा जो British empire है, उसमें यही चलेगा, मेरे पैरों के ये जो, एक मैं अपना step लिया, इतनी जो distance है, वो एक foot है, और आज के बाद से यही पूरे, हमारे empire में चलेगा, भाई मानने लगे लोग, लेकिन चलो वो राजा का था, तो major हो गया, बागी सब लोग अपना पैर निकालने लगते, step तो सबके foot तो अलग अलगाते, तो ये एक दिक्कत होती है, कि जब हम arbitrary बोल देते हैं, arbitrary चीज़ों में variability आ जाती है, और जहाँ variability आ जाती है, तो वहाँ पर communication दिक्कत होगी, जैसे मालो मैं बोलूँ कि भाई, मेरे लिए तो ये 3 foot है, कोई बोले, नहीं कि वो लंबा है, तो उसके लिए वो 2 foot है, अगर variability होती ही, सब लोग अपने अपने foot से देखते, तो इस तरही के से तो communication नहीं हो पाएगा, transaction नहीं हो पाएगा, इसलिए unit जब भी चूज की जाती है, तो उनमें 2-3 चीज़े होने चाहिए, पहली चीज़ इनवेरेवल होने चाहिए, हर जगे एक ही जैसी होने चाहिए, तो जब भी हम लोग कोई system of unit बनाएं, तो unit invariable होने चाहिए, एक जैसी होने चाहिए, यह नहीं कि मेरा foot, तुमारा foot अलाग अलाग है, ना एक foot standard हम दे बना लिया, तो बना लिया, सबके लिए वह ही है, reference standard है, वो बदलना नहीं चाहिए, दूसरा वो available होना चाहिए, कोई भी unit बनाओ वो available होने चाहिए, ऐसा नहीं कि वो कहीं एक जगे हमने वो है, वो उसकी universality नहीं है, एक particular scenario में लगती है, बागी scenario में नहीं लगती है, वो easily हर जगे available होने चाहिए, हर जगे हो, उसको हम लोग apply कर सकें, ये unit की खासियत है, ऐसा हम लोगों को unit बनाते वर्ग रखना चाहिए, बट पुराने जमाने में ऐसा नहीं था, जब पुराने जमाने में ऐसा नहीं था, तो there were several system of units, बाज जिब unit बना रहे थे, तो पुराने जमाने में इतना communication नहीं था, तो अलग-अलग जगे अलग-अलग unit चलते थे, अब जैसे आप area का ही ले लो, area का meter square भी चलता है, American system में चलता होगा, British system में food square या square feet चलता होगा, कहीं पे inch square चलता होगा, इंडिया में गज, बीघा, acre, hectare, और कोई south में जाएंगे, तो अलग-अलग states का अपना अलग-अलग होगा, तो देखे, area एक quantity है, और उसको हम लोग unit देख रहे हैं, कि बहुत सारे several system of units हैं, square meter, square kilometer, millimeter, square, कुछ भी लिख सकते हैं, गज, बीका, एकार, हेकेर, बिस्ववा पता नहीं क्या क्या चलता है, और अलग-अलग system में, हम तो इंडिया की बात करें, अलग-अलग countries में भी इस टाइप से, अलग-अलग units बनाएके होगी, इससे transaction करने में दिक्कत होने लगी, इससे communicate करने में दिक्कत होने लगी, science और technology में units जो हैं, fix रखने की जोदपटी, तो इसको problem को resolve करने के लिए, जिससे unit system सबके लिए एक ही जैसा हो, unit एक reference standard हमें पता है, but unit system में यह जो variability थी, इसको resolve करने के लिए, scientist की meeting बुलाए गई, और एक system of unit adopt किया गया, system में internationally, फ्रेंच में और उसको इंग्लिज से बोलेंगे, SI system, SI system भई अमेरिका भई सूपर पावार है, तो American system जो था, meter kilogram second, MKS system, उसी को उसने थोगा सा extended form ले लिया, और SI system adopt कर लिया गया, तो several systems of units, plethora of system of units थे, उनमें एक university, facility, एक commodity लाने के लिए, एक fix करने के लिए, हमने एक reference standard, पूरे all over world के लिए, हम लोगों ने set कर लिया, conference on weights and measurement, जो हुई थी 1965, 1971 में, तो उससे हमने एक system adopt कर लिया, SI system, जिससे confusion कहतम हो जाए, multiplicity कहतम हो जाए, एक quantity की, एक unit, भाई, यह, यह, सब लोग यही बोलेंगे, जो science और technology में use होता है, तो यह SI system जो है, उस पे हम लोग आते हैं, बट उससे पहले हम लोग यह समझ लेते हैं, कि units मैंने बताया ना, बहुत सारी थी, तो तो कुछ discuss कर लेते हैं, अब जिसे length है, फूड भी होता है, inches भी होता है, 1 foot 12 inch होता है, yard, 1 yard 3 feet होता है, लिख देता हूँ मैं, 1 yard 3 foot, foot pound second system, बिटेश system है, 1 yard 3 foot, अगर कहीं मिले 1 yard, तो 1 yard 3 foot, inches, अब यह 3 foot है, एक foot जो होता है, वो 12 inch होता है, तो 1 yard 36 inch होगा, इसी तरीके से, metric system तो खेर पता ही है, meter, dc, centi, mili, deka, hecto, kilo, इस तरह से, में meter में यूज कर सकते हैं, बाकी, pint, 2 cups होता है, quart, 2 pints होता है, quart, 4 cups होता है, फिल, liter, यह सब तो, pound, 16 ounce, ton, 2000 pound, gram, deka, gram, यह सब तो खेर, several system of units हैं, थोड़ा बहुत हमें पता होना चाहिए, pint, quart, gallon, अब एक ही चीज है जैसे महा लिजए, volume ही है, तो volume teaspoon भी होता है, cup भी होता है, pint भी होता है, pint, pint beer, quart, gallon, ounce, pound, यह सब pound उत्खर, मास्का हो गया, तो, यह भी आपको कई सारे, several system of units, ऐसे लिखे हुए हैं, बट इनका महलब यह बताने का सिर्फ इतना परपस था, कि इन में confusion होने लगा, इसलिए conference on weights and measurement ने, एक single system of unit बनाया, SI system, तो SI system पे आने से पहले एक चीज़ समझते हैं, क्या physics में हमारे पास limited number of quantities हैं, क्या, physics मैंने बता है na study of nature है, और nature में जब हम बात करेंगे तो infinite quantities हैं, भाई हम लोग किसी object के motion को study कर रहे हैं, तो उसमें velocity, acceleration, momentum, force, position, displacement, distance, पता नहीं क्या कही चीज़े आ जाएंगे, impulse, जब हम उसकी और आगे बढ़ेंगे, energy, kinetic energy, gravitation potential energy, lasting potential energy, intermolecular energy, energy, enthalpy, entropy, और आगे बढ़ेंगे, बहुत सारी चीज़े हैं, light में बात करेंगे, तो focal length, object distance, image distance, power, तो जैसे जैसे हम लोग, current electricity में जाएंगे, तो charge, potential, EMF, internal resistance, बहुत सारी quantities हैं, लिम्टेड नहीं हैं, मेरा सिर्फ इतना बताने का परपच्छ था, कि physics में जब हम बात करते हैं, तो there are infinite quantities, several quantities हैं, और कोई भी नया फिनोमना पढ़ेंगे, तो नई quantities आजाएंगी, तो हम कितने की units बनाएं, ये question SI system के जो conference on weights and measurement के scientist की meeting थी, उसमें भी आया होगा कि हम किन की quantities define करते हैं, अगर हम एक एक की quantity की unit अगर अलग अलग बताने लगेंगे, तो infinite हो जाएंगी, तो अब यहाँ पे start होती है discussion, हमारा space कितनी dimensional है, अब बोलोगे 3 dimensional, 4 dimensional हो सही है, मैं physical quantities के time से बात कर रहा हूँ, physical quantities जितनी भी हैं, ऐसा तो है नहीं कि एक दूसरे से बिल्कुल independent हो, physical quantities सारी के सारी एक दूसरे से independent नहीं है, interrelated है, interrelated का मतलब यह है कि जैसे length है, जैसे यह length, मैंने इसकी length, अब width जो होती वो भी एक type की length ही तो होती ही, जैसे board दिख रहा है सबको, यह भी length है, और यह width है, तो length के terms भी तो लिख सकते है, length into width, width भी एक type की length है, तो area length की power 2, मैंने कहीं ना कहीं area length पे depend कर रहा है, area और length independent नहीं है, dependent है, volume, इसका मुझे volume, तो length, width और यह जो कुछ thickness है, इस board की पीछे कुछ thickness है, तो volume कैसे लिखा जाएगा, volume लिखा जाएगा length into breadth, लगे power 3, तो area और volume जैसी चीजे length से अलग नहीं है, length पे dependent है, independent नहीं है, तो अब यहाँ पे classification स्टार्ट होता है, कि अगर हम अपने space को, physical quantities का, जो space infinite quantities का, इसको दो parts में बाट दें, बाइफर्केट कर दें, दो parts में तोड़ दें, एक ऐसी quantities, जो आपस में independent हो, ऐसा नहीं कि सारी quantities dependent होगी, कुछ तो independent भी होगी, अब इसे mass का length के साथ कोई लेना देना नहीं, इसका जो mass है, इसके length के साथ कोई लेना देना देना नहीं, time का length से कोई लेना देना नहीं, बताओ, ऐसा कुछ होता 3 seconds is equal to 4 meter, दो, एक वो quantities जो बिल्कुल पूरी तरीके से independent of each other है, आपस में भी independent है, है ना, पूरी तरीके से, और इनके terms में बागी quantities लिखी जा सकती हैं, और जो बागी quantities जो इन fundamental के terms में लिखी जाएंगी, वो अलग लिख लो, तो जो ये quantities हैं, जो आपस में एक दूसरे से, मैंने लिखा independent है, ऐसी quantities जो independent है, number one, और दूसरा ये widely used होती है, इनका application है यह बागी quantities जिनके terms में जरूर पढ़ती है, ऐसी quantities को बोला गया fundamental quantities, basic quantities, और जो बागी quantities जिनके terms में लिखी जा सकती हैं, उनको बोला गया derived, दो categories में बाग दिया गया सारी fundamental और derived, सारी physical quantities को दो categories में बाग दिया गया, fundamental और derived, fundamental और derived, fundamental वो जो independent है, बागी quantities जिनके terms में लिखते हैं, derived वो जो independent नहीं होती है, dependent होती है, जो fundamental जिनके terms में लिखी जा सकती है, for example, length, area, volume, लेंग्ध अगर हम दो fundamental ले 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 तो area और volume length के item में लिखी जा सकती है तो वो dependent हो गई कैसी हो गई? dependent और length कैसी हो गई? independent तो length को हम fundamental में ले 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 और area और volume को derive में ले ले तो फाइदा ये होगा कि जो length है उसकी तो unit बता देंगे जैसे माली मैंने meter बोल दी area और volume की अलग से unit बनाने की जरूत नहीं है तो हमको सब की बताने की जरूत नहीं पड़ेगी, खाली fundamental की unit बताएंगे derived की unit उनके terms में लिख जाएगी, खाली किसकी बताएंगे? fundamental की, derived की अलग से unit बताने की कोई जरूत नहीं पड़ेगी ठीक, अब आगे बढ़ते हैं, space कितने dimensional है तो भाई मैं बताने, space सब लोग बोल लोगे थी dimensional, कोई time को भी जोड़ लेगा तो four dimensional, मैं बोलो सारी की सारी जितनी भी चीज़े mechanics में हैं, वो सिर्फ तीन quantities के time में express हो आती है, mass, length और time मास, length और time, mechanics की सारी quantities, mass, length और time के term में express हो सकती है, तो mass एक fundamental, length एक fundamental, time एक fundamental तीनों में आपस में कोई connection नहीं, mass length से independent, length time से independent, mass time से independent हैं, लेकि बाकी इनके term से लिखी आ सकती है, mechanics से सारी, mass, length, time, fundamental quantities हो गही, mass की unit, kilogram, length की meter, time की second, इनको कुछ symbol देते हैं, mass जब भी kilogram आया तो इसको m का symbol देते, length आया तो इसको L देते, time आया तो इसको T देते, mlt, mechanics पे सारी quantities mlt के term में express कर सकते हैं, सारी derived quantities fundamental के term में express कर सकते हो, करेंगे जो power आएगी वहीं पर dimensions start हो जाएगी उन power को dimension बोलते हैं तो unit और dimension आपस में related है सम्यार है, units और dimension आपस में related है derive को fundamental के term में लिखते वक्त हमें उनके power के जोड़ पढ़ी की fundamental के terms हैं तो वही dimension बन जाएगी जैसे area को लिखेंगे length square, meter square लेंक्ट को अगर हमने L देती है तो area बन लिखेंगे L square तो बोलेंगे कि area में length की dimension 2 है वो जो power आती ही, वही dimension होती है unit to dimension related है, meter square, L square dimension मन गे 2 तो यहीं जब हम unit वाले aspect को discuss करें तो वहीं से dimension इस्टार्ट हो जाएगा अभी समझना है, mechanics में mass length time में सब express कर सकते थे तो 3 तो fundamental ऐसे ही हो गई लेकिन जब हम heat and thermodynamics में जाते हैं तो वहाँ पर हमें ज़रुवत पर थी temperature की temperature का mass length time से को यह नहीं देना नहीं तो मैं बता रहा हूँ कि कैसे कैसे हमारी fundamental quantities हम लोगों ने decide की mass length time से mechanics तो चल दा था हमें temperature की ज़रुवत पड़ी तो हम लोग ने absolute temperature Kelvin वाला वो भी ले लिया mass length time absolute temperature absolute temperature इसलिक क्यों Kelvin वाला degree Celsius वाला नहीं absolute temperature mass length time temperature तो यह होगी चार fundamental quantities फिर हम लोग आगे बढ़े electricity magnetism में हमें current की ज़रुवत पड़ती है charge, current, electric field, electric potential, resistance इन सारी चीज़ों में हमें एक fundamental quantity current की ज़रुवत पड़ती है तो current की intensity ampere, electric current यह भी हम लोग include करते गए तो जैसे जैसे ज़रुवत पड़ती गई जिन जिन से काम चल जा रहा है अब जैसे mass length time से mechanics में चल ला था फिर हमें ज़रुवत पड़ी temperature की फिर हमें ज़रुद पड़ी current की इससे हमाई electricity mechanism होने लगा फिर हम लोग आगे बड़े gas की properties में गए तो PV is equal to NRT में number of moles amount of substance की ज़रुद पड़ी तो हमने amount of substance को भी radical लिया और आगे बड़े हमें optics में गए तो optics में light की किसी source की luminous intensity की ज़रुद पड़ी तो हमने luminous intensity candela में हम लोग use उसकी unit लिखते हैं luminous intensity light की किसी source की intensity luminous intensity वो भी हम लोग उने add कर ली अब दोको कितनी हो गए mass, length, time temperature 4 of course thermodiamatric temperature absolute temperature electric current 5 ampere में luminous intensity 6 amount of substance mole में 7 इन साथ से अभी तक जितनी भी physical quantities हमने जरुवत पड़ी है उस सारी की सारी express हो जाती है हमारा physical quantities का space 7 dimensional है मैं बार बार पूछो तो dimension बताओ physics में जितनी भी quantities है इन साथ के terms में लिखी जा सकती है इसलिए हमारा physical quantities का space 7 dimensional ये 7 dimensional बनी होई है mass, length, time, temperature, electric current, amount of substance and luminous intensity इन साथ के terms में सारी की सारी physics quantities express हो जाती है इसलिए जो physics का space है वो 7 dimensional space है physics का space कैसा है? 7 dimensional इन साथ के terms में सारी चीज़ें express हो जाती है और इस साथ हो आपस में independent है लेकिन बाकी इन के terms में लिखी जा सकती है mass, kilogram, लिखते हैं kg unit को लिखते है kg small k, small g ये एक convention है कि अगर scientist के नाम पे ना हो तो unit जो है वो हम लोग small लिखते हैं अगर scientist के नाम पे तो capital length, meter, small m time, second, small s temperature, Kelvin, Lord Kelvin scientist, capital K electric current, ampere, ampere भी scientist है capital A amount of substance mole, M-O-L-E unit M-O-L-E है लेकिन जब लिखने abbreviation करने के आती है बारी तो M-O-L लिखते हैं ये ची ज़ियाद अखना जब abbreviation लिखते हैं तो M-O-L लिखते है unit M-O-L-E है luminous intensity, candela candela को CD से लिखते हैं को scientist तो है निए candle, candle, candle भाई candle, उसकी intensity light के source के निए candle, तो CD, small CD तो ये mole, meter, kilogram, second, Kelvin, ampere, candela ये light source अब दिखो इसमें ज़्यादा था तो चीज़ें लोगों को पता है mass, length, time, temperature, current amount of substance, mood भी सब्समें आता है luminous intensity, candela कई लोगों को थोड़ा सा नहीं टापकी लगती है तो बता देता हूँ light का कोई source है जैसे मैंने बता है, candle के नाम पे है the name of unable candle तो light का कोई source है, जैसे bulb अब चारो तरफ उसकी light फैल लगी है तो हम चारो तरफ इस पेस में solid angle, अभी मैं बताता हूँ solid angle पे भी आएंगे solid angle मतलब ये ये 3-dimensional angle ले ले ले, चारो तरफ का जो इस solid angle है, ऐसे 4-5-3 radian का होता है, एक स्फेर समझ ले, तो एक particular हिस्से में, unit solid angle में, जितना luminous flux जाता है, अफकोर्स आप लोगों ने ना luminous flux पढ़ा होगा, पर at least थो तो idea होना चाहिए, luminous intensity होती है luminous flux पर unit solid angle, जितना ये flux जा रहा है, अगर 5 लिख ले, और solid angle अगर omega ले ले, तो ये 5 पर omega होती है, luminous intensity 5 पर omega, flux पर unit solid angle, flux lumen में major करते हैं, अब देखो कहीं अगर light के source में lumen लिखा रहता है और उसको solid angle इस्टे radian में, तो lumen पर इस्टे radian में, आपकी luminous intensity निकल आती है, ये light के source को compare करने के लिए होती है, कि light का source कितना ज़्यादा intense, कितना ज़्यादा bright, कितना ज़्यादा illuminate कर रहा है, इसी एक unit candle होती है, तो मैं आपको fundamental quantities के बारे में बता रहा था, कि fundamental quantities physics में साथ है, साथ के term में mechanics, heat and thermodynamics electricity, magnetism, optics gas, सारी चीज़ों, सारी physics का जो space है, सारी चीज़ें discuss हो जाती है, इसाथ के term में सब express का सकते हैं तो physics में हमने bifurcation किया, in fact सच बोलनों तो trifurcation किया एक fundamental है एक derived है और एक छोटा सा एक और group है, supplementary का किसका है, supplementary, fundamental derived, और दो quantity जिनको अपनी special importance की वैसे अलग से रखा गया supplementary, plane angle और solid angle, वो जो straight gradient अभी हम लोग बात करें तो solid angle है, वो भी अभी हम लोग आते हैं plane angle, solid angle, supplementary दो छोड़ दे, साथ fundamental छोड़ दे तो साथ दो 9, कुछ और के physics में जो बचा वो सब derived है, वो सब क्या है derived, अब जैसे mass की बात करें, length की बात करें, time है, mole है, ampere है, kelvin है, candela, यह fundamental है अब length से मैं बता जाता है, area meter square, derived, volume meter cube, derived, हमें length और time का उज़ किया, velocity या speed ले ले, meter per second तो meter per second जब आप लिख रहे हो, तो meter हो गया length, और second हो गया time, तो आपने meter second, यानि कि आपने length और time को use किया, तो जो velocity है, या speed है वो derived हो गई, acceleration है acceleration meter per second square, तो फिर again length और time को use किया, यह derived हो गई, इसी तरह के से अगर density लिखते, density mass upon volume kilogram पर meter cube, तो आप mass और length को use कर रहे होते हैं तो यह derived quantity हो जाती, इसी तरह किसे सारे derived quantity, force, pressure, energy, work, charge, capacitance, resistance, conductance, magnetic flux, inductance, capacitor, जो भी यह सारी चीजे, इसारी कि सारी derived quantities हैं, और इसारी derived quantities की एक-एक की unit और dimension हम लोग करेंगे detail में, अभी मेरा purpose यह था कि fundamental साथ, दो supplementary 2, 9, इनको छोड़के जो भी बचा वो derived, वो fundamental के term में लिखा जा सकता है, वहीं पर dimensional analysis का use भी होता है आएंगे उस पर, यह जैसे मैंने volume है, volume लेखे, length into width into height, तो volume जब आप लिख रहे हो, length width भी एक type की length, height भी एक type की length, तो volume हो गया LQ, तो अगर मुझे length की unit मैंने meter fix कर रखे, SI system ने कि भी length unit meter लिखो तो volume की unit आपको अलग से बताने जरू होती है, आपने meter cube लिख लिख लिए और बाद में जब हम dimensional analysis करेंगे dimensions करेंगे, तो मैं बताऊंगा कि अगर हमने length symbol दिया है L, तो L की power 3 ऐसे square bracket में लिख लो, तो यह volume का dimensional formula हो गया, और यह जो 3 आ रही है fundamental quantities के उपर जब power आती है जब derive को fundamental के terms में लिखते हैं तो fundamental के उपर जो power raise करते हैं उसको dimension करते हैं, तो volume में length की dimension 3 है, volume में length की dimension 3, plus 3 volume में length की dimension, dimension of length in volume is plus 3, this number is dimension and this written in square bracket is dimensional formula आगे बढ़ते हैं, मैं आपको बोल ला था कि 3 प्राफरकेशन हैं इनफेक एक है fundamental दूसरा है derived बीच में एक और गुरुप है supplementary, 3 गुरुप है fundamental, supplementary, derived supplementary में दो quantities हैं और यह भी एकतरे से fundamental पे depend करती हैं, बट इनको अलग से इनकी importance की वाई से रखा गया है और सिर्फ वो सिर्फ दो है, plane angle और solid angle angle के terms में सारा rotational motion डिसकस होता है, angle के term में circular motion डिसकस होता है, जितना भी bodies का rotation होता है, physics का important part, चीज़ों को घूमते वे देखना और पूरा पूरा angle के terms में होता है, angular velocity angular acceleration, तो वे सारी के सारी चीज़ें के लिए angle चाहिए होगा solid angle की भी जोद परती है, physics में बहुत जोग है, जैसे हम लोग जहाँ पर gauss law अगरा लगाते है वहाँ पर solid angle की जोद परती है तो इस दो quantities अलग से रखी गई है, अभी समझ लेते हैं plane angle क्या है, solid angle क्या है देखें, ऐसा है की angle की basic definition होती है दो lines के बीच में inclination, मालव है दो line है तो इन दो line के बीच में inclination होगा, जो जुकाव होगा वह angle क्यालाता है angle is defined as inclination between two lines angle is defined as inclination between two lines इसको symbol दे दिया मैंने theta, यह दो line के inclination बताता है, अब दो कोई जो inclination होता हो fix रहता है बले ही आप arc इतना रखो, चाहे आप इतना रखो, मालव line की जो length से आप बढ़ते जाओ line की length बढ़ते जाओ, तब भी angle यह inclination नहीं बढ़ता, यह खासियत होती, inclination दो lines के बीच में वही है चाहे आप line की length बढ़ते जाओ चाहे आप इसको arc की length बढ़ते जाओ चाहे line की length को radius बोल दो वह बढ़ते जाओ, तो आपका angle change नहीं होता angle change नहीं होता तो इस angle की value कितनी होती है तो इस angle की value होती है angle is equal to arc upon radius arc upon radius यह लग बात है कि arc भी meter में एक length होगी radius भी एक length होगी तो meter upon meter कटने के बाद unit तो कुछ ऐसा लग रहा है कि नहीं बचेगी यूनिट होती है और हम लोग उसको radian बोलते है radian जो कटेगा जो कुछ नहीं बचेगा वह dimension, dimensionless हो जाएगा angle dimensionless है, पर angle में unit है angle में unit है, L by L कटने के बाद L की पावर 0 होगा, dimension नहीं है लेकिन unit है, arc upon radius meter upon meter को radian बोलते है तो angle की unit होती है radian radian जो पूरा का पूरा circle होता जैसे यह आपका circle एक two dimensional figure angle की जब बात चलती है तो πाई की जरूर बात आएगी, पाई को discover करने में, पाई में indian mathematicians का अच्छा contribution है circle वरकल की geometry अपने वेदाज में अच्छे से discuss होई है तो उसी के मैं बात बता रहा हूँ कि क्या है कि जैसे यह आपने angle लिखा arc upon radius radius बढ़ेगी तो arc बढ़ेगा लेकिन angle वही रहेगा, और यह radian में measure करते हैं, किस में measure करते हैं radian, radian इसकी unit है तो यह एक two dimensional दो lines जो हैं मिलके वह एक plane मिनाती है, और plane एक two dimensional figure है, तो angle एक two dimensional quantity है जिसको radian में express करते हो जब पूरा circle जैसे यह देखे बढ़ेगा arc तो यह पूरा circle जब cover कर लेगा, तो पूरा circle अपने center पे कितना बनाएगा तो पूरा circle जो है arc, जी पूरा circle का arc बढ़ते बढ़ते, जैसे यहाँ से हम गुमाते जाएं और यह पूरा कर लेए, तो पूरे circle का, parameter two pi are upon रेडियस कर देंगे, तो पूरा circle उपने center पे two pi ragian का angle बनाता है पूरा तो पाई रेडियन ही 360 डिग्री के एक्वल है, तो पाई रेडियन 360 डिग्री के एक्वल है, तभी तो पाई रेडियन 180 डिग्री के एक्वल है, यह तो आप याद रखते हो, पाई रेडियन 180 डिग्री के एक्वल है, पाई बाई 2 90 डिग्री, पाई बाई 4 45 डिग्री, पाई के साथ साथ degree भी है, minute भी है, और second भी है, minute और second जैसे हम आपको 60 minute लिखना है तो 60, 60 second लिखना है तो 60 double line, तो radian, pi radian 180 degree, radian से 4 degree, 1 degree में 60 minute और 1 minute में 60 second, radian degree minute second, plane angle को होती है, अब आते हैं solid angle, तो मैंने बताते हैं कि 2 lines के बीच का angle, अब 2 lines जो होगी, वो मिलके एक plane बनाएगी, तो angle एक 2 dimensional figure है, circle का example लिए, circle एक 2 dimensional होता है, circle का, जैसे यह circle है, इसको घुमा दो, इसको ऐसे घुमा दो, तो एक स्फेर बन जाएगा, circle का 3 dimensional equivalent, स्फेर बन जाएगा, circle का 3 dimensional स्फेर equivalent, जैसे एक football ले ले, football, football का एक patch है, football की surface पे एक patch है, तो वो football के center पर जो angle बनाएगा, वो कोई 2 dimensional तो होगा नहीं, बिलकुल वैसे जैसे ice cream का cone हो, ice cream का cone, यह रह ice cream और यह रह apex, बिलकुल cone का यह peak point, तो यह पूरा ice cream का cone, यह भी तो apex पे कुछ angle बनाएगा, अब वो कोई line तो है नहीं, यह तो बहुत सारी line है, दो line है तो है नहीं, और वो कोई एक plane में भी नहीं है, तो ice cream के cone, यह रह ice cream का cone, यह जो apex में angle बनाएगा, 3 dimensional angle, इस angle को बोलते है, solid angle, पिछला वाला plane angle 2 dimensional था, तो solid angle 3 dimensional होता है, मैंने example दिया, ice cream कोन का, मैं example दे रहा हूँ, football के patch का, water melon, जैसे water melon आज कल आ रहा है, न सीजन, water melon ऐसे निकाल के दिखाता है, दुकान वाला जब भी आप water melon नहीं रहते हैं, तो एक piece ऐसे निकाल के रखा रहता है, तो वो जो piece है, वो red color का, वो center पे जाके कुछ angle बनाएगा, चारो तरफ से lines आ रही होंगी 3 dimensional, वो वाला angle solid angle होता है, तो यह 3 dimensional equivalent है plane angle का, तो यह समझो जैसे water melon, water melon spherical, और यह आपने उसका एक patch काटके रखा है, delta area का, और यह radius r है, तो यह वाला angle बनता है, solid angle होता है, और solid angle को omega से represent करते हैं, plane angle को theta से, solid angle को omega से represent करते हैं, solid angle को omega से represent करते हैं, और omega होता है area का patch upon r square, अब बो लूगे area भी meter square, और नीचे r square तो meter square, तो meter square से meter square कट गया है, तो unitless नहीं, dimensionless है, यूइन ऑपाओगता है यूसको आसा लिइघया, यूनित है इस्ते रेडियन को sr से लिखते हैं, इस्ते रेडियन को कैसे लिखते हैं sr, तो plane angle की radian होती है, solid angle की stay radian होती है, plane angle की radian solid angle की stay radian, plane angle का 3d equivalent solid angle और plane angle 2d तो solid angle 3d, अब solid angle बिच्छे मैंने बता था कि पूरा circle अपने center पे 2 pi बनाता है 2 pi radian angle तो पूरा sphere कितना बनाएगा तो बता पूरा जो sphere है उसका जो surface area होता वो 4 pi r square होता area का पैच बढ़ते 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 पूरा sphere cover करेगा तो 4 pi r square का surface area बन जाएगा उपर यह रही तो आता है नीचे r square तो r square स r square कड़ गया तो पूरा जो solid sphere होता है अपने center पे 4 pi इस्टे radian का solid angle बनाता है पूरा circle 2 pi radian का और पूरा sphere अपने center पे 4 pi इस्टे radian बनाता है कितना बनाता है 4 pi इस्टे radian 4 pi इस्टे radian और जितना area का पेच बड़ा होगा solid angle होता है omega delta e upon r square और angle होता है r upon radius दोनों में dimensionless जरूर होते हैं बड़ unitless नहीं होते है unit होती है एक में radian एक में इस्टे radian तो इससे एक आपका question बन जाता है बताओ all unitless quantities must be dimensionless उल्टा करके बूच रहा हूँ all dimensionless quantities must be unitless कौन सा statement true है कौन सा statement false है या दोनों true है दोनों false है इस type से अगर आप question बूच जाए तो मैंने पहला क्या बोला all unitless quantities must be dimensionless अगर किसी quantity में unit ही नहीं है meter, kilogram, second कुछ आई नहीं रहा है लिखा हुआ 3 that's it तो इसका मादब बूच नंबर है और नंबर तो भाई dimensionless होईगा भी होईगा चिक लेकिन अगर मालो मैंने बोला all dimensionless quantities are unitless तो angle और solid angle ये dimensionless है L by L, L square by L square करने के बाद dimensionless है बट इनकी unit तो है ना तो all dimensionless quantities are unitless ये statement false है dimensionless quantities में unit हो सकती है they may और may not have ये सही है और unit हो सकती इसका example plane angle और solid angle है एक की radian, एक की स्टी radian जब ये dimensionless है बट इस्टिल they have unit तो dimensionless quantities may have unit बट अगर unitless quantity है तो dimensionless होगी होगी unitless must be dimensionless बट dimensionless may और may not have a unit ये होगा complete answer और आगे बढ़ते है एक question करते है unit का एक question in a new system of units mass ये अच्छा question है ये आकास के, LNK, FITG और सबके regionless सबके module में मिलता है in a new system of unit mass की unit है 10 kg 1 kg के बजाए 10 kg 1 kg के बजाए 10 kg ठेक length की 100 meter 1 meter की बजाए 100 meter length की unit time की 1 minute 1 second होती है normally SI system में 1 minute यानी की 60 second तो 1 newton force इस नए system में कितना होगा 1 newton force इस नए system में कितना होगा 4 आपको दे रखे है 36, 63, 3.6, 0.06 फिर से पर दे रहाँ question नया system of unit आपने system of unit change किया तो एक question हो गया system of units change अगर हम करें तो magnitude कैसे change होगा वो निकालना mass बदल दिया 10 kg length की unit 100 meter time 1 minute 1 newton force इस नए system में कितना होगा तो बताए मैंने क्या बताए था physical quantity में जब unit बदलते हैं तो magnitude बदलता है और physical quantity को express करते हैं q is equal to nu से unit बदलते है magnitude बदलता है but quantity तो बही रहती है unit बड़ी तो मैं चोट छोटा unit चोटी तो मैं चोट बड़ा inverse relation और इस inverse relation को लिखाता है n1 u1 is equal to n2 u2 से बात चले है force की force जो होता है mass into acceleration kg meter per second square kg meter per second square ये उसकी unit होती है 1 newton कितना होता है 1 newton होता है 1 kg meter per second square तो ये मैंने लिखा 1 kg meter per second square ये लिखा है 1 newton ये तो लिखा है कि 1 newton अब कितना magnitude होगा तो ये लिखा है q is equal to n1 u1 n2 u2 n1 1 newton ये newton लिखा है kg meter per second square n2 नए system में magnitude बताना है नए system में unit क्या लोगे तो नए system में जाए kg था वहाँ पे 10 kg लिखो लिख दिया नए system में जाँ पे meter था वहाँ पे 100 meter लिखो लिख दिया 100 meter नए system में जाँ पे second square था वहाँ पे 60 second का square लिखो ये लिखा है मैंने 60 second का whole square n1 u1 n2 u2 n1 पता है u1 पता है u2 पता है n2 नया magnitude नहीं पता है अब देखो kilogram से kilogram कर जाएगा साथ unit कट नहीं ही क्योंकि मैक्टूड आ रहा है मैक्टूड एक number होता है meter से meter कट गया second square से second square कट गया तो n2 की value कितनी आ गई तो n2 की value 60 का square उपर आएगा तो 3600 60 का square उपर आएगा तो 3600 देखे 10 और ये 100 मिलके हो जाएगा 1000 नीचे आ जाएगा 1000 ये 2 0 खट गया 36 upon 10 36 upon 10 3.6 ये हमारा हो गया n1 u1 is equal to n2 u2 इस type के question आए तो सबसे पहले जो old system of unit है new system of unit है पहले वो लिखो जब भी इस type के question है तो old system of unit और new system of unit लिखो फिल को quantity वही रहती है तो n1 u1 n2 u2 क्योंकि n is inversely proportional to u जो इधर आ गया तो n1 u1 n2 u2 लिखो n1 u1 n2 u2 में जो जो पता वो लिख दो अब यह से यहाँ पर n1 पता था u1 पता था u2 पता था n2 नहीं पता था n2 की value हमने solve कर ली और हम लोगों ने निकाल लिया physical quantities को express करते है q is equal to n u n होता है magnitude u जो होती है unit unit एक pre-determined reference standard होता है arbitrarily chosen होता है several system of unit है बट SI system यूज करते है SI system में जो unit यूज करते है उनको हमने तीन पार्स में बाठ रखा है fundamental, supplementary, derive fundamental में साथ है mass, length, time, current, temperature, luminous intensity amount of substance और supplementary में दो है plane angle, solid angle उसके सिवा जितनी बची सब derived है derive को fundamental के term से लिख सकते है तो हमें बहुत सारी unit लिखने की जुरूत नहीं पड़ेगी बहुत सारी unit जाने की जुरूत नहीं पड़ेगी तो fundamental से और supplementary से काम चल जाएगा supplementary में दो है plane angle हो solid angle plane angle हो solid angle के बेरे में जाता plane angle angle is equal to arc upon radius solid angle omega is equal to delta A upon r square और इसके सिवा जो भी बच्ची हो सारी के सारी derived है तो अब ये जो साथ हैं के सिवा सारी के सारी derived acceleration, charge, energy, force, frequency, power, pressure इनको जो unit लिखी जाती है बले एक force को newton लिख लिए बड़ newton तो हमने honor करने के लिए लिखा है तो newton kilogram meter per second square kilogram fundamental, meter fundamental, second fundamental fundamental के लिख सकते हैं same चीज frequency, power, pressure इन सारे के साथ है और फिर कुछ चोटी चोटी चीज़ें देख लेना इन सब के symbol मैंने बता दिये हैं सिंबल मैंने बता दिये हैं और जब हम इनको लिखते हैं तो कैसे लिखते हैं तो scientist वहले बताए capital से बाकि इनको small से लिखते हैं बाकि dc centi mili, kilo, mega, giga, tera ये सब जो prefix और suffix होते हैं ये सब तो simple सी चीज़ें आपको पता ही होगी बढ़ हमने काम की चीज़ यूनिट्स अपनी कर ली है हम लोग measurement में जाएंगे instrument करेंगे one year calipers screw gauge error करेंगे dimensional analysis करेंगे dimensional analysis का application करेंगे principle of dimensional homogeneity पढ़ेंगे dimensional analysis के application जैसे NEET में और JEE में कोशन आते हैं वो करेंगे Thank you Units and measurement chapter का dimensional analysis वाला segment अगर आपने last class मेरी की हो तो आपने देखा हो कि हम लोगों ने Units डिसकस कर लिया था और वहाँ पर मैंने बताया था कि हमारे पास plethora of physical quantities है physical quantities का space बहुत वास्ट है तो हमने physical quantities को तीन के डिगरीज में बाठ रखा है in fact basic तो दो ही है एक fundamental और दूसरा derived बट हम दोगों ने अपनी सहूलियर के लिए दो quantities को supplementary में बाठ रखा है plain angle और solid angle तो 7 fundamental quantities there are 7 fundamental quantities 2 supplementary quantities remaining all others 7 plus 2 9 को छोड़के जितनी भी बाकी बच रही है सब की सब derived quantities है वो fundamental के terms में लिख सकते हैं और वो 7 fundamental quantities कौन कौन सी है mass, length, time, temperature, current, luminous intensity and amount of substance अब जो derived quantities इनके terms में लिखी जा सकती है तो जब हम derived quantities को fundamental के terms में लिखेंगे तो कहीं न कहीं fundamental quantities के ऊपर कुछ न कुछ पावर आएगी जैसे माली जै मैं बोलू area तो area होता है length into width length into breadth कुछ भी बोले अब width भी एक type की length होती है तो area को लिखेंगे length into length वे length की भी unit meter, width की भी meter तो area meter square यह तो unit हो गई अगर हम symbol देदे माली जै मैं length की बात कुरू fundamental quantity length है length को अगर हम एक symbol देदे L तो area को अगर मुझे लिखना है तो मैं लिखूंगा area is equal to length into width length भी L, width भी L तो area बन गया L square तो यह बन गया area का dimensional formula और area में L square लिखा होने का मतलब क्या है area का L square बहुत सारी चीज़े बता रहा है पहले तो यह बता रहा है कि area mass पे depend नहीं करता time पे depend नहीं करता current पे depend नहीं करता area सिर्फ length पे depend करता है दूसरा यह बता रहा है कि area length पे कैसे depend करता है way of dependence area में length के power 2 आती है मतलब जब भी हम length की unit रखेंगे जैसे meter रखा तो meter square kilometer रखा तो kilometer square millimeter रखा तो millimeter square एंगे strong रखा तो area मज़ने का strong का square तो इसका मतलब भी कि unit fundamental नहीं है क्योंकि unit तो बदल सकते है अभी मैंने बदला length की meter रखा kilometer रखा मैंने millimeter रखा एंगे strong रखा और area की भी unit बदल लहीं है लेकिन nature तो वही है हर बार आप area L square से तो निकालोगे तो बताओ ज़्यादा fundamental क्या हुआ ज़्यादा focus किसक पर करना चाहिए unit तो बदलती रहती there are several system of unit जो चीज़ नहीं बदलती है वो है dimensions area जब भी आएगा length के power 2 लेके आएगा area में length के dimension 2 है तो यह dimension कभी नहीं बदलेगी area is always L square आप कोई भी system of unit बदले लो इसलिए unit से ज़्यादा important चीज़ होती है dimension और dimension quantities का nature बताती है यह nature है कि area किसी भी तरीके से mass और time पर depend नहीं करता आप कोई क्या करो length meter ही रखो और आप time को second के बज़ाए minute में measure करने लगो होती है तो अब आजाते हैं dimension की definition what is dimension dimension when we represent a derived quantity in terms of fundamental then the powers raised on the fundamental quantities are called dimensions जब हम किसी derived quantity को fundamental quantities के terms में लिखते हैं area में सिर्फ length की जरुत पड़ी लेकिन हजगे तो ऐसा नहीं है velocity है velocity हम लिखेंगे displacement upon time तो हमें length और time दोनों की जरुत पड़ेगी हम लोग लिखेंगे force तो force होता mass into acceleration acceleration में length और time भी आ जाएगा तो mass, length, time तीनों की जोद पड़गी हमको force में तो हमको अलग-अलग quantities में जब हम उनको derived quantities को express करेंगे तो हमें fundamental quantities की जरुत पड़ेगी fundamental quantities के उपर हम expression में कुछ power लिखेंगे तो वो power ही dimension कहलाती है यह बाद फिर मैं बोल देता हूँ साफ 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 समझा देता हूँ हमारे पास साफ जो fundamental quantities हैं इनको हम कोई symbol दे दें जिसे मैंने length को दिया L mass को दिया M time को दिया T MLT mass M length L time T यह fundamental mechanics में जितनी भी quantities होती हूँ mass length time के दम में express जो आती है mass M length L time T electric current A दे देते है A for ampere अच्छा अलग-अलग books में अलग-अलग होते हैं मैं अपना बता रहा हूँ electric current को A दे दिया temperature को K दे दिया K for Kelvin amount of substance mole M O L इसको M O L लिख लेते है luminous intensity candela इसको मैंने 5 लिख लिया तो साथ जो है quantities fundamental quantities physical quantities का 7 dimensional space वो इनके term में mass M length L time T current A temperature K luminous intensity 5 luminous intensity 5 amount of substance mole इनके terms में हमें express कर लेना है तो जब भी हम किसी derive quantity को इनके terms में लिखेंगे माल लेजए मैं कोई derive quantity ले ले लूँ Z और मैं fundamental quantities के terms में लिख रहा हूँ तो मैंने लिखा मैं fundamental quantities के terms में M to the power A L to the power B T to the power C और भी है जैसे माल लेजए K की power मैंने लिखा D बागी हम साथों के terms में लिख सकते हैं जो quantities पे depend नहीं करे होगी जदा अधा उनकी power 0 होगी उन पे depend नहीं करे होगी यह पावर यही कहलाती है dimension dimensions are the powers raised on fundamental quantities to express the derived quantity in terms of fundamental quantities फिर से बुला हूँ dimensions are the powers dimensions क्या होते हैं तो dimensions power होते हैं dimension अगर आपको समझना हो तो power power हमेसे एक number होता है तो dimension number होते हैं अब यह मैं समझो कि mass link time dimension है mass length time के उपर जो number आता है जो power आता है plus आसकता है, minus आसकता है integer आसकता है, fraction आसकता है 0 आसकता है अब जोसे area की बात करें तो area में mass की dimension 0 है area में length तो आ रहा था पर mass नहीं आ रहा था तो mass की dimension 0 है तो जब हम किसी derived quantity को fundamental के terms में लिखते हैं तो जो power आती है वो dimension के लाती है dimensions are the powers यानिकि numbers यानिकि dimension by definition plus हो सकते है, minus हो सकते है integer हो सकते है fraction हो सकते है कुछ भी हो सकते है तो यह चीज़ आपको समझ लेनी है dimensions powers होते है और यह जैसे मैंने किसी derived quantity को लिखा m to the power a, l to the power b, t to the power c, k to the power d तो हम इसको कैसे rate करेंगे तो हम लिखेंगे z has a dimension of a in mass b in length c in time d in temperature temperature को किसे लिखा है तो इतना हम लोग समझ गए कि dimensions जो है वो powers होती है और किसी भी quantity का nature बताती है जैसे मैंने बताए area area को l square लिखा तो आप unit कुछ भी ले लो meter square, kilometer square, square, fade, and strong square बट जो nature है, dimension है वो नहीं बतलेगी area l square है तो l square ही रहेगा nature नहीं बतलेगा समझ रहो और लोग कि nature नहीं बतलेगा जितने भी लोग हैं अभी समय ओनलाइन thank you मैंने आपको बताया कि dimension quantity का nature बताते है और nature एक ऐसी चीज होती है जो कभी नहीं बतलता nature नहीं बतलता, unit बतल सकता है इसलिए unit से ज़्यादा fundamental basic चीज dimension होती है किसी भी quantity की dimension कभी नहीं बतलती unit बतल सकती है इसलिए हम लोग dimensions पे focus करते हैं तो अब dimensions जब भी लिखी आती है तो fundamental के terms में लिखते हैं basic अभी हम लोग discuss करेंगे पर इतना आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि dimensions जो है numbers है अच्छा जैसे basic area ले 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 लेते हैं तो area को length square, length into it बताया था तो area में length की dimension 2 है volume है length into bet into height L into L into L, L q volume में length की dimension 3 अच्छा volume में mass की dimension कितनी हुई फिर volume में mass तो आ नहीं रहा है तो volume में mass की dimension हुई 0 time भी नहीं आ रहा है तो time की dimension 0 जो जो quantities नहीं आ रहे होगी उन सब की dimension 0 होगी velocity, acceleration, force के कभी अभी करेंगे अब आपको एक और सी बता दू जैसे हमने किसी quantity को लिखा area को लिखा L square तो जब हम area को L square लिख रहे हैं तो अगर हम बस इतना यह कर दें कि square bracket में लिख दें तो यह बन जाएगा area का dimensional formula जो भी dimension है आप उसको square bracket में लिख दो तो वो quantity का dimensional formula बन जाएगी तो यहाँ पे हम लोगों ने area में length की dimension 2 बोला और area का dimensional formula within square bracket लिख दो एक notation है, symbol है, convention है इस तरह किसे लिखा रहता है जब भी किसी quantity के dimensional formula लिखना हो board source के लिए तो उसको ऐसे square bracket में लिख दो area का dimensional formula बन जाएगा L square इस dimensional formula बता देगा कि किस तरीके से हम quantity को represent कर रहे है fundamental है terms में derived quantity को कैसे लिखेंगे अचा कुछ चीजे और आपको देखनी पड़ेंगी कुछ चीजे हैं लोग ही देख लेते हैं जैसे numbers जो होते हैं वैसे तो सारी quantities पे करके आएंगे बट सबसे पहले basic चीजे देख लेते numbers 1,2,3,4 counting वाले pure numbers अब लेके number की कोई unit भी नहीं होती number 1,2,3,4 वो तो counting है there are 40 people in a class 40 students in a class 40 एक number है तो इसमें आपने counting की है इसमें कोई measuring नहीं की है तो इसमें इसले कोई unit भी नहीं involved होई है तो ये 40 जो counting है इसकी कोई dimension नहीं है numbers dimensionless होते है pure numbers dimensionless होते है साफ साफ लिख दे रहा है numbers dimensionless होते है अब ये मत पूछना integer number की fractional number all real numbers सारे numbers real इमेजनली जो भी है सब dimensionless होते है numbers dimensionless होते है और ऐसी जो चीजें जो number हो जाती है जैसे मैं बोलू sin theta, cos theta, 10 theta की value trigonometric ratio trigonometric ratio आप खुदी बताओ जैसे मैंने बोला sin theta ये एक right triangle है perpendicular, base, hypotenuse sin theta होता है perpendicular by hypotenuse perpendicular भी एक length है hypotenuse भी एक length है आप ratio निकाल ले हो ratio अमेज़ा similar type की चीज़ों का निकाला आता है तो आपने trigonometric ratio sin theta, cos theta, 10 theta, cot, sec, cos से कोई भी ratio निकाला है तो आप triangle की right triangle की दो side का ratio लिख रहा हो meter upon meter कड़े आएगा तो आप वो number ही तो है आप जैसे sin theta half तो half एक number ही तो है तो trigonometric ratios being numbers they are numbers so they will also be dimensionless trigonometric ratios भी dimensionless होते है because they are also numbers numbers dimensionless होते है तो dimension सारी quantities का निकालने से पहले जिंजिं की नहीं होती हो जान लेते है numbers dimensionless होते है trigonometric ratios dimensionless होते है exponential function dimensionless होते है exponential function जैसे e की power x अब ऐसे समझो e की power के हमें जन्रल बता दो 2 की power 3 लिखा हुआ है e do the power x रहे से इसको बोलते है तो 2 की power 3 8 नमबर ही तो आएगा तो number e भी exponential function eulers number बोलते है 2.718 एक number होता है कुछ भी power कर दो भाई ये e जो है eulers number जिसको बोलते है ये एक number है अब number की कोई power आप लिखोगे तो वो भी तो एक number ये आएगी और number कैसे होते है dimensionless तो trigonometric ratios भी dimensionless होते है exponential function भी dimensionless होते है और logarithmic functions भी dimensionless होते है logarithmic functions क्या होते है तो आपको पता है log क्या होता है भाई अगर आपको कुछ लिख रहे हो y is equal to log x तो log भी तो exponential function को लिखने का एक तरीका होता है जैसे माल लिजे आप log 100 लिखो to the base 10 तो log 100 to the base 10 2 होता है क्योंकि 10 की power 2 power होते है log मतलब power होती है ये base होता है ये power होती है 10 की power 2 is equal to 100 ये log को लिखने का तरीका होता है base की power is equal to यहाँ पर जो log की value लिखी होई है तो log जो होता है वो एक number होता है log table देखो numbers लिखे रहते हैं अंटी log numbers dimensionless होते हैं तो trigonometric ratios exponential function log rhythmic functions ये सारे dimensionless होते हैं और कही न कहीं मैंने बुले ratios जहाँ पर भी ratios आजाएंगे वो ratios dimensionalness होते हैं अगर और similar quantities के हो similar quantities के ratio dimensionalness होता है अच्छा similar quantities के ratio relative density relative density देंसिटी नहीं relative density relative density क्या होती तो relative density होती है density of a substance divided by density of reference जोकियं normally water होता है तो density of a substance divided by density of water आप करोगे तो उपर और नीचे density की जो भी dimension होगी उकट जाएगी relative density dimensionless आजाएगा dimensionless चीजों को लिखने का तरीका M0, L0, T0 वैसे तो 7 fundamental quantities 7 हो में 0 लिखना चाहिए और mechanics में हम इन 3 पे लिखने से काम चल जाता है, तो dimensionless quantity को कैसे लिखोगे M0, L0, T0, mass की power 0, length की power 0, T की power 0, सारी fundamental की 0, 0 का मदब 1 होता है, मदब 1, मदब इन quantities पे depending नहीं कर रही है, भाई, कोई dimension आई नहीं दिखने का तरीका M0, L0, T0 लिखना है, relative density है, relative permeability, 12 की physics में relative permittivity, यानि की dialectic constant, और relative permeability, यह दो term आते हैं, और यह दोनो टर्म, dimensionless होते हैं, क्किया numbers होते है, relative permittivity, epsilon r, relative permeability, mu r, दोनों dimensionless होते है, permitivity और permeability नहीं बोलाऊ, relative permeability, allá of familiarity dimensionless होता है, dialectic constant अभी बताया, relative permeability, angles, अच्छा, angles जो होते हैं, चाहे वो plane angle हो, चाहे वो solid angle हो, angles dimensionless होते हैं, एंगिल की बढ़िया स्टोरी है मैंने बताय था एंगिल is equal to arc upon radius plain angle solid angle होता है area upon r square अब बताओ angle arc upon radius जब आप बोलते हो जैसे यह मैंने बोला यह angle है arc upon radius, arc भी एक type की length है radius भी एक type की length है तो दो type की length का ratio और दो type की length का ratio जो by default जो भी dimension होगी उकड़ी आएगी dimensionless हो जाएगा तो angle भी dimensionless है और solid angle होता है delta a upon r square plain angle solid angle जो पढ़ा रहा था तो मेरे बताया था तो delta a उपर भी area meter square type और नीचे भी meter square type तो यह भी dimensionless L square by L square करना चाहिए क्योंकि meter square by meter square unitless नहीं होता angle और solid angle plane angle और solid angle 2D और 3D version उसका dimensionless जरूर होते हैं बट unitless नहीं होते plane angle की unit होती है radian solid angle की होती है इस्टे radian इसका मतलब है कि dimensionless quantity may have unit बट अगर unitless है कोई unity नहीं आ रही number लिखा हुआ है तब तो पक्की बात है dimensionless होगी तो यहाँ पर मैं साफ साफ लिख दे रहा हूँ जितनी भी unitless quantities होती है वो by default dimensionless होती है अगर कोई quantity unitless है तो वो dimensionless होगी ही होगी बट अगर dimensionless है जिसे plane angle और solid angle तो जरूरी नहीं कि वो unitless हो इसका example मैंने बता न plane angle solid angle की होती है radian और इस्टे radian dimensionless quantity may और may not have a unit हो सकता कि कोई dimensionless quantity हो और उसके कोई unity नहीं हो जिसे relative permittivity ले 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 डालेक्टिक constant ले ले तो dimensionless भी हो unitless भी है ठीक it depends अच्छा किसी की दिमाग में आता हो constant dimensionless होते है तो ऐसा नहीं constant to constant depend करता है कुछ constant में dimension होती है कुछ constant में dimension नहीं होती है अब जिसल लाइट की speed 3 to 10 power 8 meter per second constant है तो dimension तो है na meter per second l t minus 1 l upon t तो constant की dimension हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है पाई है पाई number है वो dimensionless है तो constant may और may not have dimension आगे move करते हैं quantities की dimension निकालना सेखते हैं कुछ की तो मैंने discuss की लेकिन वो तो कोई काम कर नहीं है proper structured way में एक एक करके जिदनी हमें quantities की जिवरत परती है 11 तो 12 की physics में सारी quantities की dimension निकाल दालते है A to Z किसी को कोई doubt हो मैं chat box चेक कर रहा था भुवनेश्वट जा और एक और कोई भी line पे हैं तो अगर कोई doubt हो तो comment box में लिख देना chatting box में मैं उसके comment box से देख आपको ज़रूर बता दूँगा आगे move on करते हैं quantities की dimensions निकालते हैं जितनी भी quantities हमको 11 तो 12 की physics में परती सारी A to Z सारी निकालोंगा और इसके थूँ तुमारा 11 तो 12 की physics एक तरीके से revise भी हो जाएगी क्योंकि मैं जब-जब quantities के बारे में बताऊंगा dimension निकालना तो थोड़ा बहुत उन quantities का basic formula तो at least discuss करी लोंगा और अगर आपको किसी quantity का formula पता है तो आप उसकी dimension निकाल सकते हो आपकी 11 की physics में बहुत important question का set रहता है कि आपको quantity लिखी रहती हो और पूछते है dimension और एक quantity मैं भी बता देता हूँ coefficient of viscosity हर school exam में पता नहीं खास यह आता है पूछा ही पूछा आता है coefficient of viscosity की dimension निकालना school exam में आता है जैसे school start होंगे 11 वालों के यह question आना है तो quantity देखो और उसका dimension निकालना कैसे सबसे पहले ही start करते है area यहाँ से start करते है area क्या होता है length into width L into L width भी एक type की length length और into width length L width भी L L into L तो क्या बन गया area का dimensional formula L square तो area का dimensional formula L square area में length की dimension कितनी है तो area में length की dimension है 2 mass की dimension कितनी area में 0 time की dimension कितनी है 0 बाकि जो जो quantity is absent है उनकी dimension कितनी बोलोगे बोलो 0 बोलोगे जो जो quantity is absent है उनकी dimension 0 बोलोगे आगे बढ़ते है volume क्या लिखें volume बताओ length into width into height length into width into thickness जो भी लिखना चाहो वो 3 dimension हो 3 dimension x y z length into width into thickness ये भी L ये भी L, ये भी L L into L into L, कितना हो गया? LQ, तो volume की dimension हो गई LQ volume has a dimension of 3 in length कैसे read करोगे? volume में length की dimension 3 है कौन सा 3? minus 3 की plus 3 plus 3, plus minus बताना जरूरी है अभी तो खाली plus 3 है आ रहा है बड़ा ऐसी भी कई quantities होगी जहां पर minus n भी आ सकते हैं तो volume में length की dimension plus 3 है mass की कितनी है? 0 है time की कितनी है? 0 है जो जो नहीं आ रहे हैं उन सब की कितनी है? 0 है volume में length की dimension 3 density, आगे बढ़ते है mass density density, normal density, mass density तो density क्या होता? बढ़ी density होता mass upon volume mass upon volume mass को कितना M volume को कितना LQ इसको अपन लियाओ तो कितना मन गया? ml minus 3 तो dimension कितनी होगी density की? ml minus 3 अचा अभी मैं बता था कि relative density dimensionless होती है तो दोनों में difference है यह density है mass upon volume और वो क्या था? relative density relative density क्या थी? दो density का ratio और दो similar type की चीजों का अगर आप ratio निकालोगे तो dimensionless तो होई जाएगा अब इसके तो और भी बहुत सारा example है जैसे मालो मैं तुमसे बोलू magnification बढ़ 10th में physics में पढ़ाओगा न optics में magnification क्या होता है? magnification बताओ comment box में लिखके बताओ magnification क्या होता है? मैं देखूँँगा बई इतने भी लोग है लाइन पे उन सबके में देखूँँगा कि comment box में क्या आ रहा है? magnification क्या होता है? 10th की optics में पढ़ाओगा न magnification height of the image हाँ हाँ बताओ भई by height of the object तो होता है magnification क्या होता है magnification? height of the image divided by height of the object तो 2 height का ratio है height तुम किसी भी measure कर लो meter, centimeter, millimeter जो भी कर लो height of the image by height of the object जब उपर भी height याने की L नीचे भी height याने की L लगकोगे तो magnification dimensionless ही तो बनेगा क्या बनेगा magnification dimensionless? तो magnification dimensionless और बताओ ratio के example जहां पे 2 similar type की चीज़ों को हम डिवाइड कर रहे हो बहुत सारे example है बताओ, एक कोई मुझे example बताओ, मैं ratio का, मैं ऐसे ही बात चल ली तो ratio का क्योंकि density की बात चल ली तो मैंने बताओ density तो ml-3 है relative density dimensionalless है और मुझे बताओ ratio, ratio का मैंने बताओ relative density एक example, दो type की density का ratio magnification बताओ height of the image by height of the object और कोई example बताओ जहां पे हम लोग दो similar type की quantities का ratio निकाल ले हो, बताओ जल्ली से L-3 हाँ, सही बात है L-3, यह तो I think क्या नाम है तुमारा उज्माकी, नरूलो उज्माकी नरूलो सही बोल ले हो, you are right I think you are talking about volume we must move on, we are talking about what, which type of ratios are dimensionalless, तो I am talking about कि ऐसी ratio जहां पे similar quantities को divide करते हैं, they are dimensionalless, तो इसका मैंने example बताया, मैंने इसका example बताया magnification, height of the meat by height of the object relative density, दो type की density के ratio, can you name some more examples like this, क्या ऐसे और example बता सकते हो, जहां पे ratio आता हो, और ओ quantity dimensionless हो जाती हो को रेसो तुमाहे दिमाख में आ रहा हो बताओ मुझे नजरूल, सिवं, सब डाउट पूछना है optics से, सिवं optics के doubt अभी dimensionallessless कर रहे हैं तो dimensionallesslessless के related कुछ optics से कुछ है तो पूछ लो, बट जब हम लोग optics करेंगे तब तुम optics के doubt पूछे न, अभी ये time तो बिलकुल सही नहीं है इसके लिए, अर्पित रहा है हम, और किसी को और किसी को कोई याद आ रही है quantity, ऐसी चलो, आगे बढ़ते हैं, मैं बता देता हूँ मैंने, देख लिए तुमनों के comment मैं तुमनों को याद दिला हूँ क्या तुमनों रिफ्रेक्टिव इंडेक्स भूल गए है रिफ्रेक्टिव इंडेक्स क्या होता है रिफ्रेक्टिव इंडेक्स होता है speed of light in vacuum divided by speed of light in medium दो टाइब की speed का ratio, speed of light in vacuum, divided by speed of light in medium तो दो टाइप की स्पीड का रेशियो, ऊपर भी मीटर पर सेंड, नीचे भी मीटर पर सेंड, ऊपर भी LT-1, नीचे भी LT-1, तो क्या हो गया? Dimensionless, Refractive Index भी Dimensionless, तो ऐसे तो बहुत सारे एक्जाम्पिल बन जाएंगे, और बताता हूँ, efficiency, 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 thermodynamics में, efficiency, नहीं तुम लोग ने thermodynamics पढ़ी होगी, 10th से भी 11th में आओ तो तब भी efficiency का वर्ट कहीं ना कहीं, तो engine की efficiency, थो बहुत सुना होगा, क्या होती है engine की efficiency? जितना आपने work output किया, डिवाड़ बेक जितनी आपने heat energy input में डाली, output upon input, output भी एक energy है joule में और input भी एक energy है joule में, जा calorie में उपर नीचे calorie, बताओ, क्या होगी efficiency, dimension क्या होगी efficiency की, efficiency भी dimensionless होगा, तो जब similar type की quantities का ratio की बात करते हैं, तो वो dimensionless ही होती है, तरही से plane angle भी तो यह है, arch upon radius ratio तो है, trigonometric ratio, sin theta, cos theta, 10 theta, यह भी तो ratio है, यह सब भी तो dimensionless है, ठीक, आगे बढ़ते है, frequency, frequency क्या होती है, बताओ, frequency क्या होती है, frequency का मतलब यह होता, जैसे मानलो कोई चीज बार-बार motion कर रहे है, मानलो circular motion ही कर रहे है, बार-बार कर रहे है, तो एक cycle का जो time है, उसको बोलते है time period, एक revolution एक cycle और इस type के एक second में जितने revolution हो जाए उसको frequency कहते है एक second में जितने revolution हो जाए उसको frequency कहते है frequency is number of revolutions और number of cycles per second frequency is number of revolutions और cycles per second तो cycles per second या revolution per second में उपर तो आ रहा है number number जैसे माले एक बाठके ले वो 10 revolution कर लेता है एक second में, तो 10 तो एक number है per second नीचे आएगा time तो number upon time, number तो dimension लेश होते है तो नीचे आएगा time तो frequency की dimension क्या बन गई? 1 upon time, time को अपर लेओ तो frequency की dimension होती है t-1 frequency की dimension होती है t-1 वैसे एक और तरह के से निकाल सकतो frequency time period का inverse होती frequency is inverse of time period, frequency is 1 upon t और time period हमने इसाद t में करते है तो यह आपका बन जाता है t-1 और time period का inverse क्यों होती है? by t seconds में time period वो time होता जिसमें एक revolution होता है तो एक revolution, t seconds में एक revolution, तो एक second में कितने revolution? 1 upon t और एक second में होने वाले revolution कोई frequency बोलते है तो frequency बन गया 1 upon t यह t-1 time की dimension frequency में mass की dimension बताओ कितनी? 0 length की dimension कितनी? 0 time की dimension कितनी? minus 1 चिक? आगे बढ़ते है velocity यह speed वैसे तो speed और velocity एक ही चीज नहीं होते speed होता है distance upon time speed और velocity एक ही चीज नहीं होते speed होता है distance upon time velocity होता है displacement upon time तो किसी आहलत में एक ही चीज नहीं होते है but speed और velocity में dimension सेम होते है इसका मलब है दो different type की quantities दो different nature वाली quantities की dimension सेम हो सकती है और क्यों होगी यहाँ पे? क्योंकि speed में distance upon time में भी distance upon time L upon T लिखोगे distance भी तो meter में ही major करोगे displacement भी तो meter में ही होगा L upon T उसको भी तो L e लिखोगे displacement कौन सा तुम कुछ और उसमें लिखोगे वो भी एक चाइब की length ही है displacement L upon T है कि नहीं तो ये भी L upon T ये भी L upon T तो speed बन गिया L t minus 1 velocity बन गिया L t minus 1 speed भी L t minus 1 की dimension है velocity भी L t minus 1 की dimension है अब मैं यहाँ पर तुम लोगों से question पूछ रहा हूँ जितने भी लोग online है I think है 20 लोग तो है करीब online तो जितने भी लोग online है मुझे एक चीज़ बताओ मुझे ये चीज़ बताओ कि अगर दो quantities की dimension same है तो क्या ये दो quantities को similar होना जरूरी है मतलब if two quantities have same dimension then these quantities must also be same is this statement true or false आपको true या false बताना है आपको क्या बताना है true या false बताओ अच्छा उल्टा भी इसका एक question बन सकता है if two quantities have similar dimension कि बजाए अगर मैं बोलू if two quantities are similar in nature then they must have same dimension तो देखो अगर दो quantities similar nature किये है मतलब दो force है एक है friction force एक tension या दो energy है kinetic energy potential energy है तो वो दोनों energy और dimension quantity का nature बताती है similar nature वाली जो quantities होंगी उनकी dimension भी same होगी similar quantities similar nature वाली जो quantities होंगी पक्की बात है उनकी dimension same होगी लेकिन अगर दो quantities की dimension same है जैसे speed of velocity की dimension same है बट इस ते लिन quantities का nature same नहीं है speed of velocity किसी भी आलत में similar नहीं है तो क्या इसका conclusion निकला if two quantities have same dimension two quantities have same dimension then their nature must be same not necessary nature का same होना जरूरी नहीं है लेकिन अगर दो quantities का nature same है fundamental nature same है जैसे माल लिजे दो टाइप की energy है kinetic potential या दो forces है कोई भी दो random से forces ले ले तो पक्की बात है उनकी dimension same होगी ठीक यह आप लोगों को समझ में आगे आओगा होगा तो और आगे बढ़ते हैं next move करते हैं अगली quantity पे acceleration acceleration होता है delta V upon delta T change in velocity upon change in time change in velocity velocity ही होगी अभी किसी object की velocity 5 meter per second थी अब 10 meter per second होगी तो change कितना हुआ? 5 meter per second हुआ उसी direction में तो change भी तो उसी type का nature का होगा change in velocity velocity यानि कि upon change in time change in time इलब time L T minus 1 upon T T उपर जला जागा तो L T minus 2 acceleration की dimension होगे L T minus 2 L T minus 2 velocity कितनी थी L T minus 1 acceleration कितना L T minus 2 आगे बढ़ते हैं force force को निकालने का कई तरीके हैं force को निकालने का एक तरीका हो सकता है हम लोग Newton's law लगाए F is equal to delta P upon delta T हम लोग F is equal to ma लगा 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 F is equal to ma में M होगया mass और acceleration L T minus 2 तो यह बन गया M L T minus 2 तो यह हमारा force का dimension आगया force की dimension null formula M L T minus 2 mass into acceleration acceleration L T minus 2 mass M तो बताओ force क्या करोगे force बोलोगे mass की dimension 1 है length की dimension 1 है time की dimension minus 2 है mass की dimension plus 1 length की dimension plus 1 time की dimension minus 2 यह हो गया force का dimension formula और जो जो quantities whatever वह साथ होती है fundamental derive को fundamental के डम में लिखना होता है तो आपने 3 के डम में तो लिखा तो बाकि जो 4 नहीं आ रहे हैं उनकी dimension 0 है उनकी dimension 0 है force में वो quantities absent है और वो उनकी dimension 0 लिखे जाएगे लिखने की कोई जरूत नहीं बड़ पता रहा हूँ impulse क्या होता impulse वैसे impulse से पहले momentum उनको discuss कर लेना चाहिए था momentum P is equal to MV अगर linear है और angular momentum L is equal to MVR दोनों कर लेते है momentum अगर linear है तो P is equal to MV और M लिखा M और velocity लिखी L T minus 1 तो linear momentum हो गया ML T minus 1 P is equal to MV M V L T minus 1 तो linear momentum की dimension क्या बनी ML T minus 1 angular momentum पे आते है angular momentum को symbol दे देते हैं L तो angular momentum MVR MVR MV जो था उसी में R मतलब radius या perpendicular distance वो भी length होती है तो length symbol लिप्लाई कर दो यहाँ पे तो यह बन जाएगा ML 2 T minus 1 ML square T minus 1 तो angular momentum में mass की dimension 1 length की dimension plus 2 time की dimension minus 1 यह हो गया angular momentum की dimension अब angular momentum लेने momentum मेंने क्यों impulse से पहले निकलवाया क्योंकि impulse कहते हैं मैंने बोला था कि dimension निकालते वक्त हम लोग quantities के बारे में भी discuss करेंगे quantities का nature भी discuss करेंगे करते हैं impulse क्या होता है जब हम किसी body पे force लगाते हैं जैसे माले यह मैं किकट खेल ला हूँ और ball आई वह मैंने bat से hit कर दी bat ने ball पे impulsive force लगाया bat ने ball पे क्या लगाया impulsive force और जब bat ने ball पे impulsive force लगाया तो bat ने ball पे उस impulsive force लगाया इतनी देर तक ball bat के साथ touch में रही उतनी देर में bat ने ball पे momentum का change लाया उसके momentum को change किया उसकी momentum में mass into velocity में change लाया वो ball इधर आ रही थे वो उसका opposite चले लेकि momentum तो change होई गया है तो जो momentum में change होता है impulsive force की वज़े से उसको बोलते हैं impulse impulse is change in momentum momentum दो टाइप का होता है linear momentum और angular momentum तो impulse भी दो टाइप का होता है एक होता है linear impulse और एक होता है angular impulse linear impulse होता है change in linear momentum angular impulse होता है change in angular momentum linear impulse होता है change in linear momentum angular impulse होता है change in angular momentum तो भाई change की dimension तो भाई होती है जो quantity की होती है तो linear impulse अगर change in linear momentum है तो उसकी dimension वही होगी जो linear momentum की है M into V, MLT minus 1 तो linear impulse होगा तो MLT minus 1 लिखना है, तो impulse भी हमारा होगा linear है तो MLT minus 1 लिखना है बड़ अगर angular impulse है तो उसका मदलब होगा change in angular momentum और angular momentum ML2T minus 1 होता है तो angular impulse होगा तो ML2T minus 1 लिखना छेक, impulse कतम आगे बढ़ते हैं work work force into displacement in the direction of force work को हम लोग वैसे तो जब 11th में work power energy में करते हैं तो W is equal to F dot D integral FDR पर अभी तो हम लोग beginning कर रहे हैं तो हम यह मान के चलने कि F dot D और integral FDR इतने ख़तनाक से term लेने की जरूरत नहीं है अभी हमें यहाँ पे work को ऐसे समल लो किसी body में हमने force लगाया तो उसी direction में जो displacement हुआ तो उन दोनों का multiplication है force into component of displacement along force तो force MLT-2 displacement का component along force है तो displacement ही, meter में L, length है ना वो, L तो MLT-2 में अगर L multiply कर दें तो work बन जाएगा ML2T-2 तो work की dimension बहुत important है work की dimension ML2T-2 work की dimension क्या होती है ML2T-2 energy अब देखे इन्होंने work को energy एक साथ लिखे है और region है work को energy को लिखने का एक साथ region है energy यह भी नहीं specify की कौन सी kinetic, potential, heat, light क्योंकि दुनिया की हर energy की dimension same है for that matter work की भी dimension energy की dimension के same है और work को energy की dimension same होने की एक वज़े है क्योंकि work जब हम किसी body पे करते हैं तो वो उसकी energy में change लाता है work is also a form of energy total work done is equal to change in kinetic energy एक बहुत important थोरम है जिसको बोलते हैं work energy थोरम class 11 की physics की work power energy की जब हम chapter में जाएंगे तो बहुत important थोरम है किसी body पे work करके हम क्या करते हैं जब हम किसी body पे work करते हैं तो वो उसकी energy में change लाता है total work done is equal to change in kinetic energy तो work एक तरीके से energy का ही nature की quantity है इसलिए दोनों की dimension सेम होती है work की भी ml2 t-2 है और energy चाहे वो light energy हो चाहे हो heat energy हो चाहे हो kinetic energy हो चाहे हो potential energy हो चाहे हो spring की elastic potential energy हो चाहे वो gravitational potential energy हो सारी चाहे charge sub electricity potential energy हो सारी की सारी energy ml2 t-2 होती है तो आप उखोगे नहीं है मैं तो कुछ derive करके दिखाओ तो मैं energy की dimension derivative करके दिखाने वाला हूं यहाँ पे page add कर लेते हैं और बस दहादर आपको इनर्जी की डामेंशन डिराक परके दिखाता हूँ, कोई डाउट तो नहीं किसी को, नहीं है, बढ़े, silent हो भाई, सब लोग कुछ बता नहीं रहे हो, कुछ पूछ नहीं हो, अर्पित, सिवं, चलो, anyway, मैं आगे बढ़ता हूँ, इनर्जी की मैं, V2, VLT-1, LT-1 का whole square, तो यह क्या जाएगा, ML2T-2, ML2T-2, तो यह देखे, कानेटिक इनर्जी की डामेंशन, वही आरे, ML2T-2, जो अभी मैं वर्क की बता रहा था, बट एक और चक्कल लेते हैं, gravitational potential energy, क्या होती, gravitational potential energy का formula MGH, तो सबको बता है, वह यूच कर रहा है, वैसे ही formula भी कोई universal formula नहीं है, but still, gravitational potential energy MGH, M, mass, G, acceleration due to gravity, acceleration due to whatever, acceleration due to acceleration LT-2, HL, एक क्या बन जाएगा, यह बन जाएगा, ML2T-2, ML2T-2, तो kinetic energy भी ML2T-2, potential energy भी ML2T-2, और energy नहीं निकालो में बोला ना, heat energy, light energy, sound energy, सबकी dimension, ML2T-2 ही होगी, और work यह तो निकाली दी थी भी हमेंने, work की dimension ML2T-2, तो हमारे पास work और energy सबकी dimension आगई, energy हमेशा याद रखना, force हमेशा याद रखना, force MLT-2, और energy याद रखना, ML2T-2, आगे बढ़ते हैं, पावर, पावर क्या होती, पहले तो यह बताओ, पावर क्या होती, किसी का कोई comment, पावर, चलिए, किसी का कोई comment, पावर के बारे में बताओ भाई कोई, कमेंट केरके, अरपित, नरूलू, हाँ, निश्वर, निश्या, टेक्नो, हाई ब्रो, भाई, क्लास चल लए है, मैं पूछ रहा हूँ, पावर क्या होता है, पावर की definition, क्या होती है, पावर को define कैसे करते हैं, पावर, तो देखें, ऐसा है, पावर is defined as rate of doing work with respect to time, पावर की proper definition, क्या है, पावर is defined as rate of doing work with respect to time, work done per unit time, work आपने निकाला, dimension में हमें मालू है, ml2 t-2 unit उसकी joule होती, 1 kg m2 square per second, joule, joule per second, watt में निकलता है पावर, dimension क्या बनी, तो पावर की dimension, ml2 t-2, यह तो work done हो गया, per unit time, यह निकी t, t उपर आ जाएगा, तो बन जाएगा, ml2 t-3, यह पावर की dimension, पावर की dimension होती है, ml2 t-3, work की dimension या energy की dimension क्या होती है, ml2 t-2, पावर की dimension क्या होती है, ml2 t-3, next, move on कर जाते हैं अंगले में, momentum मैंने बताई दिया था, linear momentum भी और angular momentum भी, impulse जब करा रहा था अभी, pressure पे आते हैं, pressure और stress, pressure और stress को एक साथ लिखने की एक वजय है, there is a reason why we are writing pressure and stress together, but still we will discuss them separately, पहले हम उनको separately ही discuss करेंगे, pressure क्या होता, pressure सबको पता होगा, बोलो, bro, power is the amount of energy transferred or converted per unit time, yes, you are right, very good, so, tell me about something about pressure, how do we defend pressure, pressure भी बहुत simple सी quantities है, पता होगा, tell me, bro, what is pressure, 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 किसी body पे जब हम force लगाते हैं, normally, दबाने के लिए, compress करने के लिए, pressure एक compressive force, per unit area, बताने वाली quantity होती है, pressure is defined as compressive force per unit area, pressure is defined as compressive force per unit area, चारो दरफ से किसी चीज़ को दबाएं, compress करें, तो जब हम किसी चीज़ को चारो दरफ से दबाएंगे, compress करेंगे, तो it means कि हम उसमें pressure लगा रहे हैं, pressure is defined as compressive force per unit area, compressive ओ, चार टैंसल करें, दबाने को compressive बोलते हैं, खीचने को टैसायल बोलता है कम्प्रेस्यो फोर्स फोर्स तो हो गया MLT-2 पर उन्हें यह नहीं कि L स्कार तो जब हम प्रेशर निकालेंगे तो हम कर क्या रहे है MLT-2 में L स्कार से डिवाइड कर रहे है यह L स्कार इस L की पावर 1 से कट जाएगा एक पावर निकेटी उपर आजाएगी तो यह बन जाएगा ML-1 T-2 प्रेशर की डैमेंशन होती है ML-1 T-2 अब इन्होंने साथ में हिश्ट्रस भी लिखा तो उसकी वज़े बताते है 11 की फिजिक्स में जब हम मूव करेंगे जब हम लोग 11 की फिजिक्स से मूव करेंगे मेकैनिक्स के बाद रोटेशन मोशन पढ़ने के बाद रोटेशन पढ़ने के बाद तो प्रॉपरडीज और मेटर की दो चप्टर है मेकैनिकल प्रॉपरडीज और मेकैनिकल प्रॉपरडीज और फ्लूट्स Mechanical Properties of Solids जब हम लोग पढ़ते हैं तो वहाँ पे एक quantity पढ़ते हैं Stress तो हो सकता है कि कई आप मेंसे लोगों जुनों ने Stress पर रखा हो जिसने लोगों ने 11th कर रखा होगा Dropper होगे उन्हों को पता होगा 12th के होगे उनको पता होगा बट जो लोग अभी 10th से 11th में आया होगे Maybe they would not have heard of stress कि Stress क्या होता है तो थोड़ा चा मैं beef background बता देता हूँ Stress क्या होता है जब हम किसी body पे force लगाते हैं तो ऐसा नहीं है कि force लगते ही body में सिर्फ सिधे acceleration कई बार किसी body पे लगने वाला force उसको deform करता है उसके shape and size को change करता है और stress की बात वहीं पे आती है जब हम किसी body के deformation की बात कर रहे होते हैं जब हम किसी body पे deforming force लगाते हैं deform करने के लिए तो वो deforming force per unit area जो body पे हम लगा रहे होते हैं उसको deform करने के लिए वो stress कर लाता है stress is defined as और प्रेशर, प्रेशर भी एक टाइब का इस्ट्रस ही है, यह लगभा था कि जब हम लोग मेकेनिकल परपड़िव सॉलिट में बताऊंगा तो मैं बताऊंगा, किसी बॉड़ी पे इस तरीके से डिफॉर्मिंग फोर्स, ऐसे खीचने के लिए लगाऊं, या दबाने के खीच दूँ, जहां पर flexible boundary है, तो उसको बोलते है volumetric stress, bulk stress, और pressure एक टाइब का volumetric या bulk stress है, इसलिए pressure और stress को साथ में रखा था, क्योंकि pressure और stress की dimension एक ही जैसी है, और pressure भी एक टाइब का stress ही है, volumetric stress है, bulk stress बोलते हैं, इसके वैसे pressure लगा के हम volume change कर सकते हैं, तो stress भी, मैं यह है का, ml-1, t-2, pressure भी ml-1, t-2 है, और stress भी ml-1, t-2 है, यस, निस्यर, टेक्नो, yes, per unit area, हाँ, सही बोलो, you are right, it seems, you are knowledgeable person, you know something, आगे बढ़ते हैं, strain, strain के बारे में डिस्कस करते हैं, strain क्या होता है, तो हम लोग बात कर रहे हैं, किसी body के, किसी object के deformation की, हम किसी body को, किसी object को deform कर रहे हैं, अब मालो, मेरे पास ये body है, और इसको हम deform करने के लिए force लगाएं, तो deformation कैसे देखेंगे, भाई, मेरे पास एक rod type का linear object है, इसकी कुछ length है, तो जब हम इसको इसकी length बढ़ जाएगी, इसको दबाएंगे, तो इसकी length घड़ जाएगी, तो जो इसकी change in length, होई, वो deformation की extent बताने का तरीका है, कि कितनी length में change होई, बट इसकी change in length को देखें, इसकी original length के respect में, कि भाई, जो original length की उसके respect में, कितनी length change होगई, या unit length पे, कितनी length change होगई, तो unit length पे जितना change in length आता है delta L upon L वो strain है वो एक perver type का strain है longitudinal strain इस type से एक और होता है delta V upon V देखें volume के respect में तो volumetric strain इस तरह से angle के respect में एक होता है जिसको बोलते हैं सिर strain तो तीन type के stress और तीन type के strain होता है बट हर stress और हर strain की आपस में dimension सेम है तीनों stress एक जैसे तुनों strain एक जैसे और strain जब भी देखा जाएगा तो देखा जाता है change in dimension divided by original dimension strain जब भी देखा जाएगा तो देखा जाएगा change in dimension divided by original dimension तो change in dimension divided by original dimension तो तो तुरह issue हो गया जो भी dimension है length ए area volume है change in length upon length करो change in volume upon volume करो dimensionless आना तो strain strain dimensionless होती है, strain dimensionless होती है, M0, L0, T0, strain dimensionless होता है, strain dimensionless, आगे बढ़ते हैं, हम लोग mechanical property of solid की ही एक और quantity discuss करेंगे, यह सारी quantities की जरूत परती है, इसलिए आपको पता होना चाहिए, young's modulus, सुना होगा, नहीं भी सुना होगा, तो यह modulus of elasticity, जो हम लोगों नहीं यहां पर करने जा रहे हैं, उसी का ही, modulus of elasticity, stress तीन टाइप के, strain तीन टाइप के, modulus of elasticity भी तीन टाइप के होते हैं, young's modulus, modulus of rigidity, और bulk modulus, और इन तीनों की खास्यत यह, तीनों की common feature यही है, कि modulus of elasticity defined है, stress upon strain, stress और strain के ratio को modulus of elasticity भी बलते हैं, जैसे इस body पर मैंने लगाए normal stress, और इस पर आया longitudinal strain, तो normal stress upon longitudinal strain, young's modulus केलाएगा, normal stress upon longitudinal strain, क्या केलाएगा, young's modulus, तो young's modulus, shear modulus इसी तरह से, bulk modulus इसी तरह से, stress upon strain है, stress की dimension बताई थी भी, ml-1, t-2, stress pressure, ml-1, t-2, strain, strain dimensionless होता है, strain, change in length upon length, change in volume upon volume, strain dimensionless, तो जब आप modulus of elasticity निकालोगे, stress upon strain करके, तो ऊपर तो stress आ रहा है, ml-1, t-2, नीचे strain आ रहा है, जो की dimensionless होता है, तो जयाने की stress की dimension बन जाएगी, तो modulus of elasticity, ml-1, t-2, modulus of elasticity, बन जाएगा, ml-1, t-2, यह हो जाएगी, modulus of elasticity की dimension, including, young's modulus, y से represent करते हैं, modulus of rigidity, eta से represent करते हैं, bulk modulus, b, अगर कहीं आपको bulk modulus की dimension बूछ रहा है, तो आप समझना हैं कि आप modulus of elasticity की बात कर रहा हो, stress upon strain, ml-1, t-2, next, move on कर जाते हैं, surface tension, properties of matter, जो 11 की physics का एक section है, subsection है, उसमें 2 chapter आते हैं, एक आता है, mechanical properties of solids, और दूसरा आता है, mechanical properties of fluids, solid वाले chapter में, stress, strain, modulus of elasticity, य जो अभी हम लोग ने discuss किया, अब आप लोग flutes वाले में आपके पारते हैं, fluid, fluid is something which can flow, liquids and gases, तो liquids and gases, वो भी particularly liquids की बात करते हैं उस chapter में, तो liquids की जो properties की बात करते हैं, तो उसमें एक property आती है, surface tension, क्या होता है surface tension, surface tension वो property होता है, जिसकी वेसे liquid अपनी free surface को खींचने की कोसिस करता है, liquid की एक tendency होती है, अपनी surface को खींचे, surface tension, पुल करें, इसी वज़े से कोई भी liquid की छोटी सी drop बनाओ, droplet बनाओ, तो liquid की droplet हमेशा spherical shape acquire कर लेती है, liquid droplets always acquire spherical shape, क्योंकि sphere का जो surface area होता, वो सबसे कम होता, पुल करके, खींच के surface को minimize करने की कुछिस करती है, तो liquid की इस tendency को, अपने को खींचने की tendency को surface tension कहते हैं, और यह define की जाती है mathematically, अगर हम liquid की free surface पे एक hypothetical line खींचे, तो इस पे जितना pulling force लग रहा, force divided by length, जो line की हमने length लिए, force upon length, surface tension force upon length, तो force upon length जब आप करोगे, तो force MLT-2, और length MLT-2 upon L, तो MLT-2 upon L करोगे, तो LCL कड़े आएगा, तो MT-2, length की dimension 0, surface tension में mass की dimension plus 1 है, length की 0 है, time की minus 2 है, तो surface tension हम भी निकालना आ गया, force upon length, ऐसे surface tension एक और तरीके से निकाल सकते हैं, work done per unit change in area होता है, उससे भी यह आएगा, work done ML2T-2 upon change in area L square, तो ML2T-2 में अगर L square से डिवाइड कर दोगे, तो MT-2, तो surface tension चाहे आप force upon length से निकालो, चैब work done per unit change in area से निकालो, आना MT-2 ही है, आगे बढ़ जाते हैं, surface energy, surface energy, energy per unit area पर गोलते हैं, ML2T-2 upon L square, करेंगे तो MT-2, बसे surface tension similar है, अब आते हैं, velocity gradient, velocity gradient कहां जरूरत परते हैं, velocity gradient की जरूरत परती है, जब हम liquid की एक property परते हैं, viscosity, velocity gradient की जरूरत परती है, जब liquid की दो layers, liquid की दो layers की बीच में related motion हो रहा है, ये liquid की upper layer है, ये liquid की lower layer है, और liquid की layer में related motion कहा हो रहा है, For example एक river एक छोटी सी lake है Lake की upper जो layer है वो ऐसे wind के साथ बहने लगी But lower layer ग्राउड के साथ rest में है दोनों के बीच में relative velocity है अब इसका मदलब है कि इनके बीच में के वीच में एक velocity gradient आ गया है हमेइसा अदगो gradient words जहां पे भी युज करें आपको नीचे delta x, distance वाला delta x, distance delta x लाना है, इन दो layer के बीच पे मालो distance, यह distance delta x है, और इन दोनों के बीच है velocity का differential, difference, delta v है, तो velocity gradient होता है, delta v upon delta x, velocity gradient होता है, delta v upon delta x, velocity gradient, gradient जहां पे भी वड़ा है, आपको नीचे delta x लाना है, pressure gradient, delta p upon delta x, energy gradient, delta e upon delta x, temperature gradient, delta t upon delta x, gradient का मतलब भी होता है, rate of change with respect to distance निकालना, gradient का मतलब होता है, rate of change with respect to distance निकालना, तो अगर आप से पूचा गया velocity gradient, तो वो delta v upon delta x की बात कर रहा है, delta v upon delta x, तो delta v हो गया, l t minus 1, delta x हो गया, l, l से l कड़ गया, तो यह बन गया t minus 1, velocity gradient होता है, t minus 1 की dimension का, velocity gradient की dimension का बनी, t minus 1, आगे बढ़ते है, pressure gradient, मैं बोली रहा था कि, gradient जहां पर भी आए, आपको नीचे delta x से डिवाइड कर देना है, तो जैसे pressure gradient हो, तो क्या बनेगा, बताओ, delta p upon delta x, हाँ, stretching rubber band, strain, हाँ, सही बता रहे थे, वैसे rubber आपको बता दू, कम elastic होती है, आप जो example बता रहे हो निश्वर, तो निशायर, तो rubber band, हाँ, पडाम सर, अब सेक सर्मा, पडाम सर, पडाम, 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 रबर कम elastic होती, इस्टील ज्यादा elastic होती है, तो stress और strain के अगर example देने भी हो, तो देने को तो को भी दे सकते हो, बट एक चीज़ याद रबर कम elastic होती, इस्टील ज्यादा elastic होती, जितनी भी flexible चीज़ होगी, वो कम elastic होती है, और जितनी भी rigid चीज़ होती हो, ज्यादा elastic होती है, तो I was talking about pressure gradient, और अगर आपने ध्यान से सुना हो, तो मैं gradient के बारे में बोल ला था, gradient का मतलब होता है, rate of change with respect to distance निकालना, तो डेल्टा का gradient निकालना होती हो, तो क्या अगर होगे, तो delta P upon delta X, तो delta P pressure, change in pressure, pressure, pressure की dimension अभी बताई थी, ml-1, t-2, नीचे delta X, यानि की change in distance, यानि के L, तो ml-1, t-2 मेंकर L से divide करोगो, तो कितना आजाएगा, ml-2, t-2, pressure gradient की dimension, ml-2, t-2, delta P upon delta X, लिख देता हूँ, pressure gradient कैसे निक आगे बढ़ते हैं Pressure Energy यह तो फर्जी लिखा है Pressure Energy हो जाए कोई भी Energy हो Energy तो Energy है Energy की Dimension ML2T-2E होगी आगे बढ़ते हैं Coficulted of Viscosity आगर आप Class 10 से Class 11 जा रहे हो और आप Class 11 में आपका जब भी School खुलेगा अभी तो Corona की वे से बंद है जब भी स्कूल खुलेगा तो आपका जो भी पहला term test होगा क्योंकि पहला term test में यही चेप्टर रहते हैं फिजकल वर्ड और यूनि डैमेंशन एंड अरेलन से ओमोशन इस्टेट लाइं तो एक quantity लिख के लिख लिख लो कोशन आपके पेपर का लिख कर दे रहा हूँ स्कूल एक्जाम से पूचे ही आता है और वो है dimension of coefficient of viscosity I don't know for whatever reason coefficient of viscosity की dimension स्कूल एक्जाम से पूची ही आती है क्यों पूची आती है यही सी question की पीछे क्यों पढ़े रहते हैं मुझे नहीं पता आप लोग भी जितने लोगों ने स्कूल जो है 11th में जो है अगर एक्जाम से याद गरो जिनका हो चुको 11th तो coefficient of viscosity की dimension कहीं न कहीं जरूर पूची गई होगी तो वो अभी हम लोग डिसकस करने जा रहा है coefficient of viscosity liquid की एक property होती है आपको मालूँ मैं जिसे लिक्विड को अगर हम चला के छोड़ दें मालूँ मैं जिसे मैं बॉटर से बॉटर को निका दूँ छोड़ दूँ तो थोई देरे बाद वो चलते हैं रुख जाएगा प्योंकि liquid की layers जो है वो एक दूसरे के relative motion को अपोस कर रहे है जैसे motion को अपोस करने की friction की tendency होती है solid surfaces में कुछ-कुछ, कुछ-कुछ पूरा नहीं liquid की surfaces में भी friction type का not exactly friction एक property होती है जो liquid की relative motion को रोकती है अपोस करती है property of liquid to oppose relative motion between different layers of a liquid is called viscosity I am repeating again property of a liquid any liquid to oppose relative motion between different layers of a liquid is called viscosity liquid की different layer के बीच में जो relative motion हो रहा है उसको oppose करने की tendency को viscosity कहते है अब जैसे बताओ water और honey में कौन ज़्यादा viscous हुआ जितने भी online है लोग water और honey में कौन ज़्यादा viscous हुआ किसके layers के बीच में relative motion को अपोस करने की tendency ज़्यादा होगी भी टाइप करके बतादो water और honey में किसके अपोस करने की tendency ज़्यादा होगी अब शेक, निसायर, अरपित, सिवम I am waiting water or honey which is more viscous tell me I am waiting for the response okay obviously honey is more viscous honey is more viscous than water तो किसी liquid की viscosity को बताने के लिए हम लोगे coefficient use करते हैं एक constant use करते हैं जिसको बोलते हैं coefficient of viscosity क्या बोलते हैं coefficient of viscosity अब ये coefficient of viscosity की dimension कैसे निकालेंगे coefficient of viscosity को निकालने के कई तरीके हैं आपको मैं दो तरीके से coefficient of viscosity की डामेशन निकालना बता हूँगा पहला तरीका माल लेजिए liquid की दो layers है ये वाली layer जारी है V से ये वाली layer जारी है V प्लस डेल्टा वी से है दोनो layer के बीच में कुछ separation है डेल्टा एक्स का तो obviously ready to motion हो रहा है ये faster चल लेगे ये slower चल लेगे तो जो slow वाली layer है वो fast वाली layer को रोकने की कोसिस करेगी एक force से जिसको हम viscous force बहुत सकते हैं तो वो viscous force की जो value होगी वो होती है F is equal to eta A A क्या है इन layers का area ये वाला area ये वाला area ये layers के बीच का surface area बहुत सकतो A, delta V upon delta X, delta V upon delta X अभी थोई देर पहले डिसकस क्या था velocity gradient है velocity gradient है, delta V upon delta X F is equal to eta A, delta V upon delta X में eta coefficient of viscosity है liquid की layer के बीच में viscosity जितनी जाता होगी तो viscous force जाता होगा A area होगा, ये वाला area ये जतना जाता होगी, area जतना बढ़ा होगा सबसेसका उसलिए force जाता होगा delta V upon delta X में delta V velocity होगी और delta X दोनों velocity में difference होगया और delta X जिन दो layer के हम बात कर रहे हैं viscous force निकालने की तो उन दोनों layers के बीच का separation होगया आते है dimension निकालने में force MLT-2, eta बोजे निकालना है A area, L square, velocity L T-1, delta XL, LCL कड़ गया अब JL square यहाँ पर आएगा तो ML-1 eta की dimension बची M L की power 1 से L की power 2 1 upon 1-2, minus 1 minus 2 से 1-1 चला गए तो 1-1 तो यह बन गई हमारी coefficient of viscosity की dimension ML-1, T-1 coefficient of viscosity की dimension होती है ML-1, T-1 रट लो, याद कर लो coefficient of viscosity की dimension होती है ML-1, T-1 coefficient of viscosity की dimension होती है ML-1, T-1 मैंने बोला था, दो तरीके से बताऊंगा दूसा तरीका भी बताता हूं जब किसी जब आप viscosity पढ़ोगे mechanical fluid में तो एक चीश पढ़ोगे जब एक solid ball को high density की solid ball को liquid में release करते है एक high density solid ball को इसे pendulum का bob होता है छोटा लेकिन high density उसको मैंने liquid में release कर दिया और यह चलता जा रहा है liquid में V velocity इसे spherical ball है R radius की तो इस पे जो liquid की layers viscous drag लगाती है viscous force लगाती है drag मतलब force तो इस viscous drag के लिए एक formula होता है 6 pi eta rv इसको stokes log अलोता है एक scientist थे नेवे रिष्टोक एक जद देनी चाहिए महान scientist थे हाँ सभी बात तो इस ball पे viscous force लग रहा है 6 pi eta rv अचा यह मैं formula इसलिए बता रहा हूं कि coefficient of viscosity अगर आप वह वाला formula भूल जाओ f is equal to eta i delta v upon delta x वाला तो आप यह वाला formula लगा ले न यह तो असान है f is equal to 6 pi eta rv f is equal to 6 pi eta rv force ml t-2 6 dimensional less number है pi dimensional less number है eta निकालना है r radius l velocity lt-1 अब दोखो m बच्चा 1 lcll कट गया t-2 से 1-1 कट गया ml-1 t-1 coefficient of viscosity की dimension ml-1 t-1 और मैंने both methods you will get the same dimension obviously quantity वही है तो dimension same आएगी dimension quantity का nature बताते है nature वही है quantity वही है तो dimension से माना ही है और कितनी आएगी ml-1 t-1 आगे बढ़ते हैं भाई हमारा coefficient of viscosity भी हो गया आगे बढ़ते हैं angle और angular displacement मैं repeat कर चुका हूं वहलब इंफेक्ट कर चुका हूं angle कईभा बता चुका हूं अपर इस्टल बता रहा हूं angle चाहे plane angle हो 2 dimensional solid angle हो 3 dimensional दोनो dimensional less होते हैं angle arc upon radius r गी एक length, radius भी एक length solid angle area upon r square watermelon का example दिया था solid angle में आप watermelon आजकल विकरा मार्केट में देखो आप ऐसे slice ऐसे कटी रखी रहती है जब वह swapki पर बेचता है तो वह क्या करता है तो वह watermelon के area का patch निकालके रखा वह delta A समझ लो और center तक के distance उसको समझ लो dimensionless तो plane angle और solid angle दोनों dimensionless है but keep in mind they are not unitless unit है plane angle की radian solid angle की stay radian angle degree में होता है degree भी unit होती है वह SI unit नहीं है SI unit तो radian और stay radian है तो उन्हीं को mention करना ठिक अगर कोई quantity dimensionless है तो क्या उसका unitless होना must है बताओ true or false if a quantity is dimensionless then it must be unitless true or false people who are online if a quantity is I am repeating the question only thing you have to tell true or false and I am watching your responses if a quantity is dimensionless like plane angle and solid angle then it must be unitless true or false obviously answer है false यह दोनों quantity dimensionless होने के बाद youth unit रख रहे हैं ते इन एंगिल की radians solid angle की steridians unit हो सकती है dimensionless quantity may और may not have a unit है may may or may not have a unit हो भी सकती है dimensionless quantity की unit जैसे plane angle solid angle की है और हो सकता है unitless हो dimensionless पाई है dimensionless भी है पक्की बात है यहां तो must आएगा unitless है तो पक्की बात है वो dimensionless ही होगी क्योंकि number है तो तो dimensionless हो नहीं हो नहीं है तो अगली quantity angle हो गया angular displacement हो गया angular displacement change in angular position delta theta वो भी radians में होता है तो भी dimensionless होगा technometric ratio sin theta cos theta 10 theta triangle में दो side की ratio ratios are dimensionless अड़ी है यह भी angular velocity अगला velocity हम सर्किल की बात करें सर्किल में कोई चीज घुम रही है fan की tip ले लो या अपने घरी का second end, r end, minute end की कोई tip ले लो, कोई point ले लो तो उन्होंने जितना angle cover किया किसी particular time interval में delta theta upon delta t radian per second में वो उसकी angular velocity कहलाएगा delta theta upon delta t अगर जली जली चलाओ तो ज्यादा angle cover करेगा उसी time में, slowly चलाओ तो उसी time में कम angle cover करेगा तो जितना angle cover किया angular displacement per unit time delta theta upon delta t वो उसकी angular velocity होता है तो angular displacement delta theta उपर आ रहा है तो वो तो radian में होगा और नीचे time आ रहा है वो second में होगा तो radian per second unit तो हो जाएगी पर radian तो dimensionless होता है और नीचे time आ रहा है और angular velocity भी dimension t minus 1 है बट दो अलग अलग चीज़े है अब ऐसा आया देखना dimension same होने का quantity same होना नहीं है भाई speedo velocity भी dimension same है अब ऐसा देखा जा तो energy ml2 t minus 2 है torque अभी मैंने नहीं बता है torque होता force into perpendicular distance force mlt minus 2 L से multiply करो तो ml2 t minus 2 torque की भी dimension वही है energy की भी कोई dimension है बट और को energy similar type की quantities है ना बिल्कुल नहीं है dimension same होने का मतलब quantity same होना नहीं है बट अकर quantity same है बट दो type की energy है दो type के force है तो उनकी dimension भी same होगी nature same तो dimension same बट dimension same तो nature same होना ज़रूरी नहीं है तो यहाँपे y-save अरसा पढ़ाने की जबदस्ती कोशिस मत करना angular velocity ने पढ़ गया आगे बढ़ते है angular acceleration circular motion ही कर रहे है circular motion में angular position आती है angular displacement आता है angular velocity आती है angular acceleration आता है तो सारे करेंगा I think किसी का response आया अपसेक सर्मा false अपसे response कर रहे है बहुत बढ़ी बात है very good और ऐसे ही लोग अगर online आप पढ़ाई कर रहे हो तो ऐसे ही लोग जो response करते रहते हैं वो लोग learn करते हैं हमारा purpose क्या है अगर मैं आपको पढ़ रहा हूँ आप पढ़ रहे हो अभी time time आपका एक resource है तो अगर आप बैठे ही हो आप रिस्पॉंड कर दो को तो कहीं नहीं आपके दिमाग में बैठ जाएगी वो बात तो respond किया करो उसमें कुछ नहीं आथा type करने में आपका time utilize हो जाएगा बैटर हो जाएगा अपने चीज़ सीख लिए इसी के दो तो आप रिस्पॉंड कर दिया को तो अब शेख ने रिस्पॉंड किया अच्छी बात है तो बागी लोग भी रिस्पॉंड किया करो भाई move on करते है अंगली चीज में angle हो गया, angular displacement हो गया angular velocity हो गी, angular acceleration आया था angular acceleration क्या है acceleration क्या होता है to acceleration होता है change in velocity upon change in time delta v upon delta t नौवर अगरम linear sense में बातों angular acceleration क्या होगा? to angular acceleration होगा change in angular velocity upon change in time so change in angular velocity Summit changes in time delta t delta omega upon delta t angular acceleration alpha delta omega upon delta t delta omega अभी बताया था मैंने t-1 upon t करेंगे तो angular acceleration आएगा t-2 angular acceleration कितना आएगा dimension t-2 angular acceleration की dimension t-2 आगे बढ़ते हैं radius of gyration radius of gyration कहा यूज़ होता है radius of gyration अच्छा उससे पहले मुझे पूछ लेना चाहिए था moment of inertia पूछ लेना चाहिए था rotation motion में होता है rotation motion में सौरब चौपड़ा sir I got 79 percentile in mains one should I take a drop from quota vibrant see सौरब I know that 79 percentile will lead you nothing यह आपको कहीं नहीं ले जाएगा और NITs भी भी नहीं मिल पाएगा अभी drop मत लो क्योंकि अभी एक attempt तो बाकी है अगला J mean होने वाला है तो अभी देखो दो महीने डेड़ महीने जो भी टाइम है जितने भी दिन है अगर आप उसको dedicated manner में पढ़े हो क्योंकि आप quota में पढ़े हो आप vibrant में पढ़े हो तो you must have done something ऐसा नहीं कि आप बिल्कुल blank होगे हो सकता है कि आपका knowledge मैंने देखा 99 percentile के ऊपर वालों को हटा दो 99 percentile से ऊपर तो इस मैंने थे बढ़ 99 से थोड़ा सब नहीं 98, 96, 95 उनके knowledge में और 80 percentile 85 percentile के knowledge में कोई difference नहीं होता only difference होता है exam taking strategies भाई अगर आप एक-एक question अप honestly बताओ आप एक-एक question हर उसमें सही कर देते हैं आपने कई कोश्चन तो negative marking में आपके खराब हो गया होगे अगर आपके negative marking से marks ना कटे होते हैं आपने हो सकता है कि कुछ ज्यादा negative marking कर दी हो यह आप अपने घर में आयो गया आप में देखा हो गार यह question तो मैं कर सकता था कैसे मैंने मिस कर दिया एक question को तो अगर आप अपनी खुद की exam taking strategy सही कर लो number one आता आता question का बढ़ना हो number two उल्टे सीधे आप तुक्के मत मारो तुक्के माने में आपके कई सारे negative marking में कोश्च पकी बाते कटे होंगे मास जलूर कटे होंगे negative marking ले डूबा होगा आपको आप अपने time को manage नहीं कर पाऊगे जो question कर सकते तो उनमे time ने दिया होगा कुछ question में first कर रहा होगा उनहीं में time अपने waste कर लिया होगा जो आपका सबसे अच्छा subject था जो आपका सबसे अच्छा topic था उनके question आपने नहीं अच्छे से लगाया होगे तो exam tagging strategy जी अगर आप सही कर लो तो 79 को 97 बनाने में कोई time ने लगेगा तो अब अगले साल के drop के बारे में मत सोचो यू must think about this year only अगले जो J-E mean होने वाला है उसमें आप 79 को 97 में convert कर लो only thing you have to do is revise and practice revise, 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 repeat, revise and practice और बहुत easy है, J-E means बहुत easy होता है, J-E advanced है जहाँ पर आपको problems आती है J-E means में ऐसा कुछ भी difficult नहीं है, कौन कह रहा है कि भाई अगर 25 कोशन आ रहे हैं physics में 25 कमिश्टी 25 में तो 25 के 25 लगा दो, भाई मैं अपने बता रहो मेरे अभी एक बच्चे के 99.9% डला है 25 में कितने कोश्टीं किते है, 18, उसमें भी ये गलत, 17 कोश्टीं, physics की बता रहा हूँ, 17 कोश्टीं में ले आया है अभी वह, 17, 18, 19 कोश्टीं, इससे याद आपको 25 से 20 को बीची ट्राय करो ना, पांस तो देखके ही आपको जो बहुत डफ लग रहे हैं छोड़ दो, 20 को अच्छे से करने की कोश्टीं करो, 90% accuracy के साथ 17, 18 कर लो, 99% डलबन गया आपके, समझे रो, तो बहुत जादा आपको नहीं करना है, परिसान नहीं होना है, और drop लेनी की मत सोचना, और drop लेनी की सोचना की तो IT का, एडवांस का तो ऐसे आपको पता कर जाएगा, 12 के बात का होता है, तो drop मत लो, और कुटा तो खेर, अब वो करने की जोती नहीं है, आप अराम से घर में बैठो, revise करो, और उसके बात exam taking strategies पे focus करो, अगर exam taking strategies पे कुछ बात करनी होगी, तो और कभी आप मुसे बात करे लेना, comment में लिख देना, मैं इस पे बात कर लोगा, अभी हम लो radius of gyration की बात कर रहे थे, और radius of gyration के बारे में बताते, मैं moment of inertia पे पहुँच रहा था, छिक, करते हैं भई बात इसकी करते है, moment of inertia की, moment of inertia, radius of gyration, these quantities come in the chapter rotational motion, rotational motion में आती हैं सारी, तो देखो, अगर कोई body rotate कर रहे है, this way, rotate कर रहे है, तो इस body के rotation में जो inertia होता है, जिससे translation motion में inertia का काम मास करता है, inertia का मतलब tendency to oppose the motion, तो inertia, translation motion में inertia मास होता है, वैसे rotation motion में जो inertia है, इसके rotation को oppose करने की, rotation में जो state of motion इसकी change करें, तो इसको oppose करने की tendency, moment of inertia, तो moment of inertia, derive करने तो नहीं बैठेंगे, वो तो rotation motion में करेंगे, but moment of inertia is given as i is equal to mr square वैसे mr square भी नहीं होता है उसका exact formula sigma mr square या integral r square dm है but अभी उससे परिसान मत होना moment of inertia mr square basic dimension निकालने के लिए इतना sufficient है m mass square पर डगा देखा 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 r distance l r square बन गया l square moment of inertia का dimension formula बन गया ml square moment of inertia का dimension formula ml square ठेक torque torque क्या होता है torque rotation motion की बात करें अभी 3-4 अगले line से जितनी quantities है सब rotation motion वाली है torque क्या होता है जब हम किसी body को घुमाने की कोसिस करते है turning effect देने की कोसिस करते है जब हम किसी body में turning effect देने की कोसिस करते है door का handle door मेरा बंद है इस रूम का इसके handle पर turning effect दे रहा है door को खोल ला है turning effect दे रहा है fan को गुमा रहा है turning effect दे रहा है यह देखे इसको मैंने यहां पर fix कर दिया hinge कर दिया और ऐसे turning effect इसको छोड़ दे तो अपने weight की वे से गर जा रही है क्योंकि weight इसको turning effect दे रहा है तो देखे torque भी आता किसी force सही है अब यहसे कौन इसको turning effect दे रहा था तो weight ही तो दे रहा था इसका center of gravity पंजी यह इसको turning effect दे रहा था अगर मैं door को handle के ऐसे parallel लगके door के parallel ऐसे खीचू तो door नहीं खुलेगा उसको perpendicular खीचना पड़ेगा handle को तो torque जो होता है वो इनका cumulative phenomenon है torque है force का rotation turning effect torque is turning effect of force and it is given by force into perpendicular distance torque is turning effect of force and it is given by force into perpendicular distance मतलब जैसे मालो ये एक rod है और ये मैंने यहाँ पे hinge कर रखी थी rod को मैंने यहाँ पे hinge कर दिया था अब मैंने यहाँ पे एक force लगाया F और perpendicular distance ले ली L perpendicular distance ले ली L तो जो torque बनेगा इस force का turning effect अचा ही बताओ force का turning effect किदर आएगा clock या endiclock बोलो इस torque का turning effect किदर आएगा clock आएगा या endiclock आएगा बोलो obviously इदर आएगा इस कौन सी है clock है endiclock endiclock torque के वेक्टर quantity होती है तो ये जो torque बनेगा force into perpendicular distance है बनेगा F into L force ML2 T minus 2 into L तो force अरी ML force ML T minus 2 और ये बन गया L तो ये बन गया ML2 T minus 2 यही नहीं आपको बता रहा था torque की dimension वही आ रही है जो work और energy की idea ML2 T minus 2 torque और work और energy की dimension सेम है बढ़ इनका nature सेम नहीं है क्योंकि dimension सेम होने का मतलब nature सेम होना बिलकुल भी नहीं होता है टेक torque हो गया moment of inertia हो गया अचा couple couple दो force equal and opposite लगे जैसे इस पे एक आगे लगे एक पीछे लगे गूमने लगे couple couple भी moment of force एक ही चीज होती है वो भी torque होता है ml2 t-2 moment of inertia हो गया radius of gyration अभी भी रह गया है और angular momentum तो कर्वे मैंने mvr पिछले उसमें करा दिया था moment of inertia mr square इसी को जब हम लोग पढ़ेंगे तो mk square लग लेते हैं जरूर नहीं कि moment of inertia mr square है अब जैसे कि solid sphere है solid sphere का होता है 2 by 5 mr square hollow sphere का moment of inertia diametrical axis के बाउट होता है 2 by 3 mr square अलग-अलग bodies का अलग-अलग disc है एक disc है अगर ring हो तो ये mr square disc हो तो mr square by 2 इस axis के बाउट इस गूमेंगी नहीं ऐसे ऐसे बाई ये disc है ऐसे गूम रही है अपने center से जाने वेली axis के बाउट center से जाने वेली normal axis तो ये disc का plane है xy plane और ये axis से z ऐसे ऐसे गूमें तो ring है तो mr square disc है तो mr square by 2 hollow cylinder है तो mr square solid cylinder है तो mr square by 2 hollow sphere है तो 2 by 3 mr square solid sphere है तो 2 by 5 mr square ये उनके moment of inertia तो जो भी moment of inertia से आए उसको mk square के एकवल करदो जो भी moment of inertia से आए तो उसको mk square के एकवल करदो तो जो उसमें k होता है, जो k होता है, वो radius of gyration कहलाता है, radius of gyration, कहलों, गारेशन भी read करता है, radius of gyration, दिखी रहा है, mass से mass कड़ याएगा, mr² mk², तो k² rr, kr, की dimension का आएगा, यहीं, length की dimension का आएगा, इसलिए l की power 1, radius of gyration की dimension होती है, l की power 1, radius of gyration, done, l की power 1, moment of inertia, ml², angular momentum, mvr, mv, mlt-1, rl, ml2t-1, ml2t-1 हो गया, torque और couple, ml2t-2, angular frequency, angular frequency, omega to pi f, get to pi upon time period, t-1, wavelength, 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 wave की length, ऐसे, wavelength, यह figure मना देता हूँ, तो ज्यादा अच्छा, यह रह, यह, दो पाढ़कें, जो same phase में होते हैं, उनके बीच के distance को wavelength कहते हैं, होती तो distance ही है, wavelength, length, length मिदलब L, तो wavelength की dimension L की power 1, wavelength की dimension L की power 1, आगे बढ़ते हैं, Hubble constant, speed upon distance होता है, Hubble constant 11-12 के syllabus में कहीं नहीं उज़ होता, तो परशान मत होना, speed upon distance, L t-1 upon L, तो t-1, intensity of wave, यह उज़ होता है, energy, energy से जोड़े सारे term, बड़े important है, energy ML2 t-2, energy per unit area, ML2 t-2 upon L square, MT-2, energy density, energy per unit volume, energy density भी उज़ होता है, ML2 t-2 upon L cube, तो यह जाएगा ML-1 t-2, energy density की dimension, pressure की dimension के equal है, लेकिन quantities, dimension से मुने के बहुजूद भी नीचे रहा है लगा है, energy density, ML-1, t-2, intensity, intensity, जब भी energy की बात चलेगी, तो intensity की भी बात चलेगी, intensity की dimension, जब wave चलती है, ऐसे समली की energy चल लेगी है, तो जितनी energy किसी cross section, यह cross section है, और इससे energy जा रही है, जितनी energy cross की इस cross section से, per unit area, per unit time, energy passing per unit area, per unit time, energy, joule per unit time, joule per second watt, per unit area, watt per meter square, उसको उसकी intensity बोलते हैं, intensity ज़रूवत पढ़ती है, पक्की बात है, इसको आपको याद रख लेना चाहिए, intensity of wave, wave में एकसे ज़रूवत पढ़ती है, और यह energy per unit area, per unit time, energy per unit area, per unit time को बोलते हैं, यह आपके कोई surface है, और यह ऐसे energy, ऐसे जा रहे है, कितनी energy इसको hit करते चलेगे, per unit area, per unit time, तो energy, बताएं ना, joule per second, तो यह watt बन जाएगा, और area बन जाएगा, meter square, तो watt per meter square लोगते है, dimension निकालते हैं, तो energy, ml2 t-2, per unit area, l square, time t, l square से l square कट गया, तो कितना आगे है यह, mt-3, intensity की dimension क्या होती है, तो intensity की dimension होती है, mt-3, आगे बढ़ते हैं, intensity हो गया हमारा, intensity, radiation pressure, radiation pressure, pressure ही, radiation का pressure फिर क्यों यूज़ किया है, तो देखो, ऐसा है कि radiation, electromagnetic waves का radiation, light भी एक electromagnetic wave है, light जब किसी surface से पढ़ती है, तो हमको feel होता हो, चाहे ना होता हो, बट light की surface भी एक pressure exert करती है, और light यह नहीं, सारा radiation, x-ray भी करेंगी, gamma भी करेंगी, radio wave भी करेंगी, बहुत अविसली, minuscule amount में होता है, इतना insignificant होता है, कि हम उसको neglect कर सकते हैं, बट होता है, radiation का pressure होता है, और वो pressure यह है, simply force upon area, तो ml-1, t-2, यह भी है, energy density मैंने बताई दिया, energy per unit volume, intensity भी बता दिया, energy density ml-1, t-2, और energy density, intensity ml-3, critical velocity, critical velocity, जब हम mechanical properties of floats करते हैं, तो वहाँ पर करते हैं, critical velocity वो velocity है, जितने तक liquid का flow stream line रहता है, उस velocity से अगर ज़्यादा velocity पर liquid चलने लगे, तो float turbulent हो जाता है, उससे कम velocity पर flow stream line रहता है, तो एक तरह के से limit होती है, बट है तो velocity, और velocity की dimension L-1 होती है, तो critical velocity की dimension भी L-1 है, next है heat energy या internal energy, भाई, energy कोई भी type की हो, चाए heat energy हो, चाए internal energy हो, चाए light energy हो, चाए sound energy हो, wind energy हो, कोई energy हो, energy तो ml2 T-2 ही होगी, kinetic energy, half mb square, potential energy, mg हैं सब निकाल चुका हम, ml2 T-2, rotational kinetic energy, formula बैसे half i omega square होता है, बढ़ dimension यह होगी, ml2 T-2, efficiency, किस चीज की efficiency, depend करता है, तो efficiency अगर engine की है, तो output upon input, output work upon input energy, और दोनों में, same dimension होगी, उपर निचे energy upon energy, कड़े ही जाएगा, तो dimension less, angular impulse, linear impulse, बता दिये थे, change in momentum, gravitational constant और plank constant, यह दोनों important है, gravitational constant भी important है, gravitational constant, G, आपको मालूब में, दो मास्क के बीच में, अगर R distance हो, तो उनके बीच में force, F is equal to G, M1 M2, by R square, यह formula होता है, इसमें M1 M2 masses है, R distance है, F force है, G, universal gravitational constant, 6.67 into 10 above minus 11, Newton meter square per kilogram square, इसकी dimension पूची यहा रहे है, force रखो, force, MLT minus 2, R square दर लेओ, तो L square, M1 M2 दर लेओ, mass mass M square, M से M square कड़ गया, तो M minus 1, L की power, club कर लो, L की power 3, T की power, T minus 2, तो M minus 1, L3 T minus 2, M minus 1, L3 T minus 2, यह dimension है, universal gravitational constant की, निकालेगें कहां से, F is equal to G, M1 M2 by R square, बागे सारे टमें एक साथ लेआ है, G की dimension निकाल लेगे, एक और बचा है, Planck constant, Planck constant भी कर लेता है, Planck constant कहां पर यूज होता भी है, बताओ, तो Planck constant यूज होता है, light के, जो elementary particles होते हैं, photon, उनकी energy लिखने पर, एक photon की energy, photon है एक energy का बंडल होता, तो एक photon की energy होती, E is equal to H new, E उस photon की energy है, और new frequency है, H होता है, Planck constant, 6.6 into 10 power minus 34 joule second, यह इसकी value है, constant है, बड़ constant dimensionless नहीं है, यह एक dimension, dimension वाला constant है, यह एक dimensional constant है, याद रखना, dimensional constant क्या होते हैं, ऐसे constant जिनकी dimension होती हो, जैसे की G, जैसे की H, जैसे की C, Dividational constant, Planck constant, light की speed है constant, बड़ इनकी dimension होती है, तो constant may be dimensionless, constant may have dimension, और जो constant dimension रखते हैं, उनको dimensional constant कहते हैं, जैसे की GHC, H की बात करें, तो E energy, ML2 T-2, H Planck constant निकालना है, frequency T-1, कड़े आएगा, तो Planck constant की dimension, ML2 T-1, आ जाएगी, और आप याद दको, Planck constant भी वही आ रहा है, और angular momentum, MVR, वह भी उसकी भी dimension यहाई थी, ML2 T-1, बटकि दोनों में, कोई जमीन आस्मान का difference है, कोई दिलना दिलना नहीं है, तो dimension same होना, जैसे angular momentum और Planck constant, टॉर्क और वर्क, इन quantities का nature same होना, नहीं बताता है, ठीक, तो इसके बाद हम लोग, अगली जो quantities हैं, वो next class में करेंगे, तो because I am hungry, तो जो भी quantities रह गही है, dimensional analysis है, उसके application है, वो हम लोग next class में करेंगे, आज कोसिस करेंगे, या फिर अगर आज नहीं हो पाएगे, तो कल करेंगे, thank you, Hello everyone, हम लोग last class में, dimensional analysis कर रहे थे, class 11 की physics का, physical world के बाद, जो दूसरा chapter है, unit dimension and error analysis, तो आधा chapter dimensional analysis है, और आधा chapter हमारा error analysis है, dimensional analysis वाले part पे, अगर हम लोग आएगे, तो dimensional analysis में, हम लोगों ने कल की class में, कुछ कर लिया था, मतलब dimensions कुछ quantities की तो निकाल ली थी, बढ़ dimensional analysis की, जो mean applications वागेरे हैं, वो सारी नहीं किये थी, तो आज ही class में, हम लोग focus करेंगे, कि at least जो dimensions रहे गे थी, जिन quantities की वो cover कर लें, dimensional analysis के applications कर लें, principle of dimensional homogeneity जान लें, और dimensional analysis के कुछ अच्छे-च्छे question कर लेते हैं, कुछ SEA वर्मागे question, कुछ J-E mains में आयोए question, ऐसे questions कर लेते हैं, जिससे हमारी practice हो जाती हो, तो अगर आप ये lecture कर लोगे, तो उसके बाद आपको कहीं, dimensional analysis में कुछ और करने की जरुवत नहीं पड़ेगी, यह main से लेके, need से लेके, class 11th school में, board में कहीं पे भी और कुछ करने की जरुवत नहीं पड़ेगी, बड़ एक बाद revise कर लेते हैं, recap कर लेते हैं, क्या होती है dimension, तो मैंने बताया था कि, हम लोग starting ही ऐसे करते हैं, कि physics में जोकुछ भी हमें दिखाय देता है, physical world जो हमारा है, उसमें हम quantities, जो भी हम measurement करते हैं, quantities के term से, force, length, mass, velocity, these are quantities, physical quantities, यह physical quantities मेंजर करते हैं, क्योंकि physics इस्ता study of nature, तो यह physical quantities को measure करते हैं, तो जब physical quantities को measure करते हैं, यूनिट वाला पार्ट है उसे मैंने बताया था कि सबकी थो इन इंफिनाइट फिश्कल कॉंटिटी सबकी थो ने यूनिट बिनाते फिरेंगे तो हमने क्या किया सारी फिश्कल कॉंटिटी इसको दो ग्रोप में बाइफर केट कर दिया क्लासिफाई कर दिया एक है fundamental quantities एक है derived quantities fundamental की unit हम लोग बता देते हैं specify कर देते हैं derived की specify नहीं करते हैं derived को fundamental के terms में लिखने की कोसिज करते हैं तो जो साथ fundamental quantities हैं साथ इसलिए क्यों सातों आपस में independent हैं और इन साथ के terms से बांकि जितनी भी physics में quantities अब तक हमने discover की हैं, जितनी भी हमने अब तक describe की हैं, वो सारी के सारी लिखी जा सकती हैं, express की जा सकती है, express करना, we have to express derived quantities in terms of fundamental quantities, तो साथ quantities, mass, length, time, temperature, current, luminous intensity and amount of substance, इन साथ के term में, बागी सारी supplement, derived quantities लिखी जा सकती हैं, तो जब हम derived quantity को fundamental quantity के term में लिखते हैं, तो जो fundamental quantities के उपर powers आती हैं, उन powers को बोलते हैं dimension, और derived quantity का जो expression लिखा जाता है, fundamental quantities के terms में, वो कहलाता है, dimensional formula, वो कहलाता है, dimensional formula, तो देखें होता क्या है, कोई भी हमारे पास quantity है, derived quantity, for example हमारे पास एक derived quantity है, क्यों, इसको अमनोग fundamental quantities के terms में लिख रहे है, कौन से fundamental quantities, mass, length, time, तो माले जो मैंने इसको लिखा, m to the power a, length to the power b, t to the power c, mass, length, time, current लिख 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 लिख, यह कहलाता है इस quantity का dimensional formula और यह जो fundamental quantities के ओपर यह जो powers लिखे हैं power का मतलब numbers लिखे हैं maybe positive, maybe negative, maybe integer, maybe fraction यह जो powers लिखे हैं यह powers सी dimension कहलाते हैं तो dimensions क्या होती हैं? dimensions are the powers raised on fundamental quantities to express the derived quantities in terms of fundamentals dimensions are the powers are exponents raised on fundamental quantities to express the derived quantity in terms of fundamentals fundamental quantities के term में express करने के लिए जो हम power raised करते हैं यह power ही dimension कहलाती है यह power क्या कहलाती है? dimensions तो dimensions क्या होते हैं? actually numbers होते हैं तो जैसे माले यह यह मैंने derived quantity लिखी है mass, length, time, current, luminous intensity, temperature, mole, amount of substance यह तो fundamental हैं तो यह A, B, C, D, E, F, G number हैं यह हैं dimensions this derived quantity Q as dimension A in mass, B in length, C in temperature, D in current, E in luminous intensity, F in temperature, G in mole, इस तरहे के सम लोग लिखते हैं और मालो कोई fundamental quantity missing है, को derived quantity इस पर dependent ही नहीं करती है अब जिसे velocity L T minus 1, mass नहीं आता, तो उसकी dimension 0 ले ले लेंगे और मालो कोई quantity dimensionless है, मतलब उसमें कोई quantity पर dependent ही नहीं करती मालो कोई quantity dimensionless है, जैसे angle तो वो dimensionless है, तो M की power 0, L की power 0, T की power 0, वो 0 लिख लिए आती हैं उनकी dimension ठीक, तो dimensions पे इतना तो हम लोग समझ गए थे, dimensional formula निकालने में लगे थे dimensional formula निकालने के लिए मैंने बताया था, करना सिफ इतना होता है, कि आपको उस quantity के बारे में basic पता होना चाहिए formula पता होना चाहिए, तो अगर आपको उस derived quantity का formula पता है, तो आप उसका expression लिख सकते हो, उसका dimensional formula derive कर सकते हो, करते हैं यह देखें, यह वाला मैंने साथ करा दिया था, area, volume, mass density, frequency, velocity, acceleration, force, impulse, power, momentum, pressure, stress, strain, modulus of elasticity, velocity, surface tension, velocity gradient, pressure gradient, coefficient of viscosity, angle, angular velocity, यह सारी quantities मैंने last class में, जो lecture 1 है, dimensionality, इसका उसमें सारी करा दिया थी, आगले में आते हैं, angular acceleration, radius of gyration, moment of inertia, torque, wavelength, I think सारे करा दिया थे, radiation pressure, kinetic energy, potential energy, efficiency, plank constant, dimensional constant तक, यहां तक I think मैंने सारे करा दिया थे, और तिंचा facts भी बताया थे, क्या थे वो facts, तो देखें मैंने facts बताया थे, सबसे पहली चीज, कि dimension quantity का nature बताते हैं, dimensions quantity का nature बताते हैं, area को आप meter square भी लिख सकते हो, square kilometer भी लिख सकते हो, square feet भी लिख सकते हो, but dimension area की L square है, तो L square ही लिखी जाएगी, units may vary, but dimension of the quantity will remain same, तो ज्यादा fundamental क्या हुआ, तो ज्यादा fundamental हुआ, dimension, इसलिए हम लोग dimensions फे focus करते हैं, दूसरी चीज, dimension quantity का nature बताती है, तो अगर quantities का nature same हो, तो dimension भी same होगी, इसलिए दो type के forces, any two type of forces, any force, will have same dimension, MLT-2, any energy, kinetic energy, potential energy, heat energy, light energy, sound energy, any energy, will have dimension, ML2T-2, work, even work, total work done, changing kinetic energy, has dimension, ML2T-2, अगर quantities का nature same है, तो dimension same होगी, बट उल्टा मैंने बताया था, अगर dimension same हो, तो क्या quantities का nature भी same होना चाहिए, अगर dimension same हो, तो quantities का nature भी same होना चाहिए, ऐसा बिलकुल भी जरूरी, नहीं, अगर dimension same हो, तो quantity का nature same होने की कोई जरूरत, नहीं है, दो example मैंने बताया थे, बहुत सार तो पर्पन को डिस्टेंस ये भी ML2 T-2 होता है इनर्जी ये भी ML2 T-2 होता है दोनों की डिमेंशन सेम हैं बट इस्टिल दोनों कॉंटिटी सिमलर नहीं है इसी तरह से प्लैंग कॉंटिटी और अंगलो मोमेंटम बताया था ये पेर है ये पूछा याता है चार ऐसे option दी होंगे भी C-D और पुछा रहेगा which of the following quantities have same dimension तो अंगलो मोमेंटम और टॉर्क और इनर्जी हो गया जैसे अंगलो मोमेंटम अप्लाइंग कॉंटिट हो गया ऐसे तो इनकी dimension सेम होने का मतलब कॉंटिटी सेम होना नहीं फिर unit to dimension में एक और मैंने true false question पूछा था last class में क्या कि अगर एक quantity unit less है तो पक्की बात है वो dimensional less होगी बट dimensional less quantity may और may not have a unit जैसे angle और solid angle का example दिया था दोनों dimensional less है बट दोनों की unit है एक की है radian और एक की है इस्टे radian तो यहां तक तो हम लोग कर चुके थे इसके आगे बढ़ते हैं तो यह playing constant तक अगर आप lecture 1 देखोगे same dimensional less is पे एक lecture 1 है मेरा यहां तक हम लोग ने derive कर लेती है आज की class में हमको इसके आगे से start करना चाहिए इतनी देख तक तो हम लोग पिछली class का ही कर रहे थे तो हम लोग 47 से start करने जा रहे है specific heat capacity से start करने जा रहे है करते है 47 specific heat capacity भी pen ले लिया जाए specific heat capacity हम लोग heat and thermodynamics में I think पहुँच गए है तो heat and thermodynamics में जो quantities involved होती हो सारे कर लेते है सबसे पहले बताओ heat की itself dimension क्या होगी heat क्या है बताओ भी heat क्या होता है heat एक energy होती है जो दो body इसके बीच में flow करती है उन दो body इसके बीच में जिनमें temperature का difference हो heat is the energy flowing due to temperature difference from higher temperature body to lower temperature body heat is the energy flowing due to temperature difference from higher temperature to lower temperature अगर हम एक hotter body को colder body के साथ contact में ले आए direct physical contact या किसी conducting element के थूँ तो higher temperature से lower temperature की बीच में एक energy flow करने लगेगी बिल्कुल ऐसे जैसे दो pipe रखे हो और एक में level जादा और एक में level कम हो तो higher level से lower level की तरफ liquid चलने लगेगा बिल्कुल ऐसे जैसे अगर हम कोई wire में एक point high potential पे ले आए और एक point low potential पे ले आए तो high potential से low potential की बीच में charge चलने लगेगा current चलने लगेगी electric current तो electric current हो चाहे liquid current हो चाहे heat current हो nature सबका similar है तो heat कैसे चलती है तो heat चलती है from higher temperature to lower temperature तो आगे बढ़ते है अगर heat चलती है higher temperature to lower temperature एक energy होती है तो कहीं न कहीं temperature difference matter करता है वो इसलिए बोलना हो को कि अभी वोट वाला term भी आएगा बस्त, heat है तो energy heat की dimension तो भई पक्की बात है energy की dimension ml2 t-2 निकाल चुके हैं कली बताया था हर energy की dimension ml2 t-2 अब heat temperature difference से चली तो temperature तो खुदी fundamental है तो मैंने एक और शी बता है कि temperature का difference होना चाहिए जैसे मालजी एक rod है इस rod के एक end पे t1 higher temperature t2 lower temperature heat चली ती 1 से t2 rod की length तो actually में एक word बताना चाहता था एक term बताना चाहता था physical quantity बताना चाहता था temperature gradient क्या होता temperature gradient तो कल भी मैंने बताया था जब भी word यूज हो gradient तो gradient का मतलब होता है rate of change with respect to distance pressure gradient delta p upon delta x temperature gradient delta t upon delta x velocity gradient delta v upon delta x temperature gradient क्या लिखेंगे delta t upon delta x delta x का काम यहाँ पे कौन कर रहा है l इन दुनों point की बीच का gap t1 minus t2 by l यह temperature gradient तो अगर temperature gradient की dimension पूछें तो temperature gradient की dimension t1 minus t2 temperature इसके लिए हमें symbol दिया है k k for kelvin वाला तो इसको temperature gradient के dimension formula के लिखेंगे k और यह l उपर आ जाएगा तो l की power minus 1 अब इसलिए देख रो mass, length तो आ नहीं रहा है time भी नहीं आ रहा है in fact temperature और लेंग तो आ रही है चोड़निंग तो आ रही है mass नहीं आ रहा है तो mass की power zero है length की power minus 1 है time नहीं आ रहा है तो zero है temperature आ रहा है तो k की power 1 है तो इस तरीके से हम इस quantity का dimensional formula temperature gradient का लिख सकते हैं heat हो गया temperature gradient हो गया अब इससे related और हम लोग करते हैं चीजे जब हम किसी body पर heat देते हैं तो वो क्या क्या कर सकती है तो हम किसी body पर heat दें तो एक तो उसका temperature change कर सकती है दूसरा उसका phase change कर सकती है मतलब जैसे water है हमारे पास water के team form ice, liquid और vaporized form steam तो अगर हम ice को heat देना स्टार्ट करें minus 10 की ice से तो पहले तो minus 10 से zero degree में जाएगी फिर जब जिरो डिगरी की ice बन जाएगी तो zero degree की ice फिर melt होना start होगी zero degree की water में जब melt हो जाएगी पूरी की पूरे liquid water बन जाएगा तो फिर heat देंगे तो वो zero से 100 उसका temperature change होने लगेगा और रहेगी liquid, phase change नहीं होगा 100 degree boiling point तो वहाँ पर heat देंगे तो वो boil होने लगेगी steam में convert होने लगेगी vaporize होने लगेगी तो अब वो vaporize होता है तो boiling होने लगेगी यह बोलना चाहिए तो boiling होते वो steam में convert हो जाएगी पूरी की पूरी फिर उसके बाद heat देंगे तो phase तो वही रहेगा, gas ही रहेगी और उसका temperature बढ़ने लगेगा तो जब phase change नहीं हो रहा है तब temperature बढ़ ला है तो जब phase change होता तो उतने duration में temperature change नहीं होता जो भी heat देते हैं उसका phase change में जाती है उसे latent heat बोलते हैं तो अगर हम किसी object को heat दे रहे हैं तो एक तो मैंने बताया कि उसका phase change हो सकता है और दूसरा temperature change हो सकता है तो जब temperature change हो रहा होता है तो formula लगता है delta q is equal to ms delta theta जहां पे m होता है mass, s होता है specific heat और delta theta होता है change in temperature तो अगर हमें किसी body का temperature change करना है तो obviously heat देनी पड़ेगी जितना ज्यादा temperature change करना होतनी ज्यादा heat देनी पड़ेगी जितना mass ज्यादा होतनी ज्यादा देनी पड़ेगी और material पर भी तो depend करता है, कुछ object को ज़्यादा देनी पड़ेगी, कुछ object को कम, तो जिनका ज़्यादा ही देनी पड़ेगी, उनका S, S जो है coefficient, वो कहलाता है specific heat capacity, material की characteristic property होती है, अलग-अलग material की अलग-अलग होती है, क्या बोलते हैं S को, S को बोलते हैं specific heat capacity, क्या बोलते हैं S को specific heat capacity, अलग-अलग मैं deal का, अलग-अलग तो, S की ही हम में dimension निकाल लिए है, करते हैं, तो S लिखा मैंने delta Q upon m delta theta, S specific heat capacity, लिखा मैंने delta Q upon m delta theta, S specific heat capacity की dimension चाहिए, delta Q heat energy है, तो यह बन गया, ML2 T-2 देल्टा क्यों हीटिंग न जी क्या बन गया ML2 T-2 M, मास यह रह भई है मास देल्ड़ ठीटा क्या है चेंगिन नमबेचर जितना नमबेचर चेंग हिया होगा तो भई है Celsius, Kelvin, Temperature ना तो Temperature की Dimension हम लोग Temperature को K से लिखते हैं हम लोग जो जो करते हो K M से हम कड़े जाएगा तो यह आगे है L2 T-2 K-1, Specific Heat Capacity की Dimension Specific Heat Capacity की Dimension क्यों होती है L2 T-2 K-1 वापस आयाते हैं यह देखे, Specific Heat Capacity L2 T-2 K-1 Specific Heat सीख गया है तो इसी से मिलता जूलता टर्म Latent Heat कर लेते हैं Latent Heat पर आते हैं इसी में कर लेते हैं थोब असा rubber से हटा लेते हैं जगे बना लेते हैं क्यों भई, मैंना page खल्च करें इसी पेज में कर लेते हैं Latent Heat करते हैं Latent Heat का भी उज़ होता है Latent का मतलब होता है Invisible Hidden दिखे ना आपको मालूम है boiling water, पानी boil हो रहा 100 degree Celsius पर अब उसमें thermometer लगा लो thermometer कुछ भी reflection कोई भी change होने करेगा तो जो heat दे रहो जा कहा रही है तो वो उसके phase change में जा रही है molecules के बीच में internal energy बढ़ाने में जा रही है तो वो हमें दिखती नहीं visible नहीं दिखती है temperature change के फॉर में reflect नहीं होती है whatever heat is being given at that time, at that moment that heat is that heat is being used to change the internal energy of molecules phase change में जा रही है तो वो temperature change में नहीं जाती है तो उसका formula क्या होता है तो उसका formula होता है Q is equal to M इसे मास में डेबन करती है और दूसरा material में डेबन करती है कि किसकी बाद कर रहो इसका phase change कर रहो water का इसलाए हो अब बॉर जो कर रहो किसे और object का कर रहो हो गे इतर भीटर का कर रहो तो कछ और आएगा और बॉरच का कर रहो तो उसमें भी कॉन कम सा आइस से उसको लिक्वीड वॉर्टर ला रहो तो यह जो L है वो 80 कलोरी पर ग्राम वो कहला था latent heat of fusion 540 कलोरी पर ग्राम वो कहला था latent heat of vaporization उस तीम में use होता है water की आपको अक्सर पोजिशन होता अब यह 80 को 540 यूज़ कर सकतो बाकि अलग कोई material होगा तो उसका दिया होगा पर मेरा पच पच यह बताना था खाली latent heat की dimension तो latent heat, invisible heat जब phase change हो रहा हो तब use होती हो और यह formula होता है इसका q is equal to ml q is equal to ml में latent heat की dimension निकालने है निकालते हैं मेरी यह q is equal to ml में latent heat की dimension तो L को लिखा मैंने q upon m L को मैंने लिखा q upon m क्या है q? ml 2, t minus 2 m क्या है, mass j रहा है, mass m से m कड़ गया तो कितने आ गया यह, L2, t minus 2 latent heat की dimension L2, t minus 2 latent heat की dimension यह रहे, latent heat L2, t minus 2 तो हम लोगोंने 2 कर लिया, specific heat कर लिया और latent heat कर लिया लेट में have the water इस समास heat and thermodynamics में किन-किन quantities की जुरूद परती है heat energy, temperature gradient बता दिया मैंने temperature तो itself ही fundamental है specific heat caps ती करा दिया मैंने Q is equal to ms delta theta से dimension निकालना latent heat, Q is equal to ml से dimension निकालना अगर आपको quantity का formula पता हो तो dimension निकालना is very easy तो आगे बढ़ते हैं thermal expansion coefficient यह कह चीज़ है जब हम किसी body को heat देते हैं तो वह heat कहीं न कहीं जिसे solid भी आपको visualize करना थोगा से easy होगा solid liquid gas अभी में होता है वैसे कोई ऐसी बात नहीं है जब हम heat देते हैं तो molecules के बीच के gap को बढ़ा देती है जब हम heat energy देते हैं molecules और बड़े-बड़े distance के vibration करने लगते हैं तो molecules के बीच में inter-molecular separation बढ़ जाता है और सारे molecules के साथ ऐसा होता है तो उससे क्या होता है body का size फैल जाता है expansion होना आता है इसको बोलते है thermal expansion thermal expansion जब जो किसी body का होता है तो उसमें coefficient होज़ो होता है जिसको बोलते है coefficient of expansion अब हो coefficient of expansion की dimension निकाल ली है तो करते हैं coefficient of expansion की dimension देखे मने क्या बता है माल लेज़े कोई body कोई भी any shape and size की body इस body पे मैंने heat दी तो माल लेज़े मैंने heat इसमें दी delta q अब heat दी तो इसका temperature change होगा temperature change होने से ही तो इसका thermal expansion हो रहा है तो अब जिसे माल लेज़े इस object का size था कोई भी हमने size ले ली dimension ले ली d अब इस size ले ले dimension d का मतलब क्या है तो देखे अगर linear object होगा one dimensional object होगा तो dimension length होगी कोई superficial object होगा जैसे plane seat है जैसे माल लेजे मेरे पास ये plane object है ये plane seat है ये plane seat है तो इस plane object में इसका area होगी dimension कोई three dimensional object है ये bottle ये एक three dimensional object है इसमें volume है तो इसमें dimension होगी volume तो जो भी dimension involved हो रही हो length है, area है, volume है उसको मैंने डी लिख लिया जब इसको heat दोगे, इसका temperature change करोगे तो इसका expansion होगया expansion होगा तो इसकी dimension change होगी लेंग्ट हो तो लेंग्ट में चेंज, एरिया है तो एरिया में चेंज, जो भी dimension आप consider करो, volume में तो volume में चेंज, तो अब जो होता क्या है कि जो भी dimension में change होता है, delta d, experiment ली पाया गया, ये होता है, dc delta theta के एककल, जो dimension में change हो, वो original dimension, पेडिपेंट करते हैं, अब object लंबा होगा, object का volume ज़्यादा होगा, तो expansion भी उसे आपसे ज़्यादा होगा, वो change in temperature, obviously तुम 10 degree के बचा, 100 degree temperature चेंज करोगे तो dimension में change भी ज़्यादा होगा, तो और दूसरा तीसरा, एक material की प्रोपर्टी, सब कुछ वही रखो, dimension वही रखो, तो material तो material भी तो vary करेगा, अलग अलग material का change अलग होगा, कुछ material ज़्यादा फैलेंगे, कुछ material कम फैलेंगे, तो सबका जो characteristic constant होता है, उसी constant को बोलते है, coefficient of expansion, तो अगर हम length consider करें, तो यह बन जाता है, delta L is equal to, अगर हम length पर focus करें, तो यह बन जाता है, delta L is equal to, L alpha delta theta, तो इ area है, तो यह बन जाता है, delta L is equal to A beta delta theta, dimensionally, beta होता है, coefficient of aerial, और coefficient of superficial expansion, अगर हम volume की बात करें, तो यह बन जाता है, delta V is equal to V gamma delta theta, जहां पर गामा क्यलाता है, coefficient of volume expansion, coefficient of linear expansion, coefficient of aerial or superficial expansion, coefficient of volume expansion, सब कुछ है, linear, aerial, volume, सारे expansion, coefficient, alpha, beta, gamma की dimension एकी होती, को कि सब का basic formula यह, delta D is equal to DC delta theta, तो जो C है, coefficient of expansion, चाहे वो alpha हो linear, बेटा हो aerial, चाहे वो gamma हो volume, सब में करने का तरीका एकी है, और कैसे निकालेंगे, तो C को लिखा मैंने, delta D upon D delta theta, C का है, coefficient of thermal expansion, चाहे वो linear हो, चाहे वो aerial हो, चाहे वो volume, हम dimension निका दालने quantities की, क्या होगी, इसकी dimension, delta D, जो भी length है, area, volume है, और नीचे D, यह भी length area, volume, तो changing length upon length, changing area upon area, वो तो कड़े आएगा, changing volume upon volume, उपर भी meter cube, नीचे भी meter cube, तो नीचे देखे, temperature बचाएगा, और temperature को अगर हम दो K से लिखे, K, K, K या दाखना, Kelvin वाला, तो 1 upon K, क्या बन यही dimensional formula है, coefficient of expansion, चाहे linear, चाहे area, चाहे volume, dimensional formula, K-1 होता है, क्या होता है, dimensional formula, K-1, तो वापस आते हैं, यह हो गया हमारी quantity हम लोग कर रहे थे, thermal expansion, क्या होता है, thermal expansion का dimensional formula, K-1, thermal expansion का dimensional formula, K-1, आगे बढ़ते है, thermal conductivity, अभी thermal conductivity क्या चीज़ होती है, तो थे, heat के flow करने के तीन तरीक है, मैं यह सब क्यों बता रहा हूँ, कि जैसे माल जै मैं आपको dimensional formula directly बता भी दूँ, तो कैसे आप याद कैसे रखोगे, बताओ, अगर आपको मैं सिफ dimensional formula लिख दूँ, तो याद कैसे रखोगे, एक्जाम में तो question आएंगे, उसमें दोनोंने term यूज कर दिया, thermal conductivity, आपको पता होना चाहिए, उसकी dimension, उसका formula पता होना चाहिए, याद तभी रख पाओगे, जब उनके बारे में आपको background पता होगा, उनका basic पता होगा, otherwise there is no way कि आप इन सब चीज़ों को इसलिए आपको इन quantities के बारे में पता होना जरूरी है, आते हैं, thermal conductivity करते हैं, अभी तक किसी को कोई doubt हो, कुछ बोलना हो, देख लेता हूँ, मैं comment, हेमन साहू का कुछ कहना है कि NEED के पुराने साल के practice paper पे मैं video बना दो, बहुत अच्छी बात तुमने बोली है, क्योंकि अभी बहुत सारे लोगों को ये जरूरत फील हो रही होगी, कि NEED के पुराने paper के video में specifically चाहते क्या हो, मैं मतलब physics के सारे, उसमें क्या lecture, उनके solution दे दू, सारे questions के, या कुछ बताओ मुझे कुछ और specify करो कि क्या चाहते हो, जैसे NEED के, अभी 2020 का exam होना है, तो 2019-2018, पिछले सालों के solution चाहते हो, जफिक कुछ अच्छे-च्छे question चाहत है, कुछ specify कर दोगे, अगर ही मन्त, तो मैं उस चीच को focus कर दोगा, तो comment box में लिखके मुझे बता दो, what do you want, specifically, तो मैं वो जरूर बना दोगा, और ऐसा बना दूगा, जिससे तुम दोगी बहुत अच्छी help हो जाए, अच्छा idea है, वैसे मैं इस चीच को याद रखोंगा अब थ्रॉर से specify कर दो, exactly क्या चीच चाहे तो, जिससे तुमको help मिले, तो अगर तुम वो बता दोगे, तो मैं वो, specifically वो बना दोगा, ठीक, तुम बोलोगे, तो मैं need के expected questions भी बना दोगा, anyway, आगे बरते हैं, हिमंद बता देना मुझको comment में लेके, ठीक है, हम लोग कर रह वाली energy होती, move करने वाली energy होती है, तो heat, जब move करती है, तो heat के move करने के चलने के तीन तरीके होते हैं, conduction, convection और radiation, heat के चलने के तीन तरीके होते हैं, conduction, convection, radiation basic distance कर लेते हैं और conduction, convection, radiation से मिलती हुदी चीज़े भी कर लेंगे conduction क्या होता है माल यह कोई solid body है यहाँ से heat दें तो यहाँ से heat देने के बाद यहाँ के जो molecule वो तेजी से चलने लगेंगे अब यह molecule अगर तेजी से चलने हैं तो यह molecule अपने अगल बगल वाले molecule से collide करेंगे फिर वो अपने बगल वाले neighboring molecule से collide करेगा फिर अपने neighboring करकर करके energy का transfer करेगा collision होता है ना, एक ball दूसरे से आके तकराती है तो momentum ही energy का transfer करती है तो अगर यह higher temperature वाला end है और यह lower temperature वाला end है तो यहां के मॉल्कुल तेजी से चल ला है यह अपने टक्रा टक्रा की energy का transfer कर रहे हो टक्रा टक्रा की energy कहीं ने कहीं यहां पर भी पहुंच जाएगी तो इस तरीके से जो heat का transfer होता है due to collision energy का transfer due to collision जो होता है इसको हम बोलते हैं conduction, energy transfer या heat transfer due to collision of molecules of free electrons atoms जो भी smaller entities हैं इनकी वज़े से जो energy का heat का transfer होता है इसको बोलते हैं conduction और यह dominate करता है solids में solids में heat transfer की जो dominant mechanism है वो conduction होती है liquids or gases में क्या होता है तो liquids or gases में क्या होता है कि जैसे माल लीजे आपका यह एक container है जिसमें liquid रखा हुआ है यह यह एक container है जिसमें liquid रखा हुआ है मैंने बता है इसमें solid एक rod है तो इसमें तो भीया conduction ही होगा conduction dominant में रहे जागा यहाँ पे liquid container है इसमें क्या होगा जब आप burner लगा के heat दोगे तो यहाँ के मॉलकूल का temperature जब बढ़ेगा तो जो temperature जब बढ़ेगा तो ज़्यादा इनके पास energy आएगी तो ज़्यादा move करेंगे solid में भी कर रहे थे but solid में क्या था कि molecules बंधे हैं वो तो ऐसा नहीं कि यहाँ का कोई temperature बढ़ा तो यह molecule चलने लेगा यहाँ पहुंच जाएगा तो ज़्याद का मतलब है molecule फ्लो नहीं कर सकते, चल नहीं सकते बढ़ लिक्विट्स और गैसे में क्या होता है लिक्विट्स और गैसे फ्लूट्स होते हैं जहाँ पर molecule चल सकते हैं they can flow, fluid का मतलब ही something which can flow flow का मतलब मल्कूल energy पाके चलने लगते हैं तो जैसे ही यहाँ पे temperature मिलेगा liquid को heat energy मिलेगी temperature बढ़ेगा इन molecules का तो यह molecule खुदी energy लेके चलने लगेंगे और इसमें कहिने की density का भी रूल होता है कि liquids और gases में जब temperature बढ़ता है तो उनका volume बढ़ता है तो density घट जाती है density घटने से हलकी चीजे जो होती हूँ ओपर पहुंच जाती है जो ठंडी चीज है ठंडी चीज temperature जादा तो density उसकी temperature कम तो density उसकी जादा तो जादा density वाली चीज है नीचे और जो कम density वाली चीज है वो ऊपर वाएंसी का भी तुरह सा इसमें involvement रहता है तो जो गरम चीज है वो ऊपर ठंडी चीज नीचे इस तरह से liquid का flow होने लगता है loops के form में और इनको बोलते हैं convection loops और इस तरीके से जो heat का transfer होता है उसको बोलते हैं convection liquids और gases में dominant mechanism convection होती है solids में heat के transfer की dominant mechanism conduction होती है liquids और gases में dominant mechanism convection होता है अच्छा एक और heat के transfer की में जिसको कोई मतलब नहीं कि solid है कि liquid है कि gas है मैं क्या मेरे साम में यह bulb लगा हुआ है यह bulb लगा हुआ है sunlight आ रहे है क्या इनमें ना solid liquid gas sunlight तो vacuum दे चल के आती है ना solid की जरू होता है ना liquid की ना gas की तो वहां पर क्या होता है तो वहां पर यह होता है कि कोई भी body जब temperature उसका ज़्यादा होता है तो उसके अंदर के electron temperature जो भी हो ऐसे absolute zero को छोड़गे किसी भी तो body के जो electron होते हैं वो accelerate होते हैं और जब electron यानि कि charge particle accelerate होता है तो वो electromagnetic waves के form में energy release करता है electromagnetic waves के photon के form में energy release करता है तो कोई भी body EM waves के form में waves के form में जब energy release करती है तो उसको radiation बोलते हैं heat के चलने के तीन तरीके, conduction, solids में, collision वाला convection, liquids और gases में, जहांपे convection loops, molecules खुद चलने लगता है liquid gas में molecules energy पाया तो खुद ही लेके दौनने लगता है energy और radiation, वहांपे molecules, molecules का involvement नहीं है molecules के बिना भी, क्योंकि वहांपे waves, material की जरूती नहीं है material हो, ना हो, कोई फ़क नहीं पड़ता light को, अब यह air के particle है, तो भी यह नहीं है, vacuum में तो भी light चल जाएगी क्यों? क्योंकि वो तो EM waves, electromagnetic waves से चल लएगी है visible light, electronic waves, ultraviolet, infrared waves के थूँ जो energy का transfer होता है उसको radiation कहते हैं तो हम दोग आते हैं, conduction, convection, radiation, radiation कौन सा होता है? waves के form में, यह waves के form में, यह वाला जो है, यह radiation है तो heat के transfer की तीन mechanism, conduction, convection और radiation हमको इनसे related quantities की dimension निकालने हैं, वट हम पूरा heat की basic discuss करने लगे चलो कोई बात ही है, अगर हम दोग नहीं discuss करेंगे तो आप याद कैसे रखोगे? conduction, convection और radiation करते हैं, conduction पे आते हैं conduction में कौन-कौन से rule use होते हैं और कौन-कौन सी quantities use होते हैं तो कि देखे, मुझे यह वाला खतम करना था, thermal conductivity करना है फिर इसके बाद इसमें और कुछ तो नहीं है, लेकिन मैं आपको और गी quantities बिताऊंगा इसमें तो खाली thermal conductivity है, वट conduction, convection radiation में जो quantities use होते हैं, class 11th, 12th के level पे, वो मैं सारी आपको करा दोगा यहें पर dimension नुकल बादोगा, conduction पे आते हैं, माल लिजे कोई rod है यह वाला एंट T1 पे, यह वाला T2 पे और यह length इसकी L है temperature gradient है T1-2 by L, तो जो heat के conduction की rate होती है rate का मलब energy transferred per unit time, जो heat के conduction की rate होती है delta Q upon delta T, heat conducted per unit time, joule per second है watt में उसका formula होता है, K A T1-T2 upon L, जहां पे A क्या है? A है यह cross sectional area of the rod, यह है A, cross sectional area of the rod T1-T2 के हैं, T1-T2 temperature है, ends के, T1 higher temperature, T2 lower temperature heat T1 से T2 चल लगी, from higher temperature to lower temperature L क्या है? L T1 और T2 जिन points के temperature दे रहके, उनकी बीच का gap है तरके से length of the rod है, A यह वाला cross sectional area यह वाला cross sectional area, यह वाला T1 पे T2 पे length L है A यह वाला cross sectional area, heat किदर से जारी है? T1 से T2 जा रही है कितनी जारी है? तो पर unit time में delta Q upon delta T जा रही है तो अब जितनी heat, भाई देख रहे हो T1 minus T2 upon L, temperature gradient जादा होगा तो heat जादा चलेगी, cross sectional area जादा होगा, मोटे rod ऐसे होगी तो जादा heat जाएगी, बिल्कुल जाएगी और किसी इस पे depend करगे? तो भाई खुदी बता एक wood की rod है और एक है metal की rod, तो किसमें heat ज्यादा conduct हो जाएगा? और इसली metal में, metal heat के इच्छे conductor होते हैं non-metal heat के poor conductor होते हैं तो यानि कि material की property भी depend करते हो, metal की metal भी vary करता होगा तो जो material की बताने वाली property है, वो कहलाती है thermal conductivity वो क्या कहलाती है? thermal conductivity तो thermal conductivity, k की dimension हमको निकालनी है किसकी dimension निकालनी है? thermal conductivity, k करते हैं तो भाई, k की dimension निकालते हैं तो delta q upon delta t, heat per unit time यह heat लिखी मैंने, ml2 t minus 2, time लिखा t इधर LHS ने पढ़ गया area upon length, L square upon L, तो L square यह भी length है ना? और यह area L square तो L square आपने L cut गया, L बचा, L नीचे लिए t1 minus 2 temperature difference, यह तक ना time नहीं, t मत लिख लेना temperature k से लिखतें dimension में, k क्या कटेगा भाई, देखो यह बन गया M L square से L कटा तो L, t minus 2 से 1 गया, तो t minus 3, k minus 1, यह आ गया जिनमें, यह M आ रहा है तो M की power 1 लिख लो L आ रहा है तो L की power 1 लिख लो, तो बताओ, thermal conductivity की dimension क्या नहीं की? M to the power 1, L to the power 1, t minus 3, k minus 1 तो यह होगे हमारा thermal conductivity तो heat के conduction में यह होगे होता, यह देखे, M की power 1, L की power 1, t की power minus 3, k minus 1 कैसे निकाला हम लोगोंने? heat के conduction के formula से, delta q upon delta t is equal to k a t1 minus t2 upon L, इसके तो हम लोगोंने निकाला आगे बढ़ते है, thermal conductivity का हो गया मैंने बोला था कि conduction, convection, radiation तीनों के करवा होगा conductivity में एक तो आपको temperature gradient बता होना चाहिए, t1 minus t2 by L, दूसरा thermal conductivity as a k, constant उसका पता होना चाहिए, वो भी गता दिया, heat आपको पता ही है, temperature आपको पता ही है convection में कोई formula, हम लोग 11-12 के level पर नहीं पढ़ते तो वहाँ पर हम लोग जाने रहे radiation में बहुत सारे formula है, तो radiation में कुछ quantities की dimension निकालते है radiation जो EM waves के form में होता है, उसमें जो quantities होती है involved, उन सारी quantities की dimension निकालते है करते है, radiation में whatever quantities involved, तो पहले तो radiation के formula जाने लेते है radiation में सबसे पहला formula जो होता है, कि अगर कोई body, black body है, perfect black body मेलब सबसे अच्छी radiator है, जो सबसे अच्छी absorber होती होगी सबसे अच्छी radiator होती है black सबसे अच्छा absorber होता है, तो एक perfect black body किसी particular temperature पे कितना radiation करेगी कितना energy radiate करेगी per unit time, तो energy radiated per unit time एक perfect black body के लिए होता है, sigma a t to the power 4 साही time की मैं निक बताता हूँ, माल लिजे कोई body है, तो a है उसका surface area, या दखना, cross-sectional area नहीं बोला क्या बोला, surface area, surface area मतलब पूरा, superficial, जैसे ये body है, तो इस body का पूरा surface area है ऐसे पूरा, चारो तरफ से cover करने वाला surface area, surface area ये, t क्या है, तो t है absolute temperature, Kelvin में, temperature की fourth power के proportional होता है, ये Stephen's law है, लिग देता हूँ, radiation का सबसे important law आता, Stephen's law, Stephen's law, तो energy radiated per unit time, क्या होती है, surface area पे depend करती है, surface area जितना ज़्यादा होगा, body radiated उतना ज़्यादा करेंगे, temperature जितना ज़्यादा होगा, body radiated ज़्यादा करेंगे, temperature डबल हो जाएगा, तो यहाँ पे 2 to power force, 16 times radiation बड़ जाएगा, temperature की fourth power के proportional होती है, तो perfect black body की बात करने है, तो perfect black body, temperature की fourth power, body का surface area और एक constant आता है, सिग्मा जिसको बोलते है, Stephen's constant, Stephen's law, Stephen's constant, ऐसे आदखना, तो यह जो आपका constant है, यह है हमारा Stephen's constant, 5.67 into tempo minus 8, इसकी value होती है, watt per meter square, whatever, but अभी value की बात नहीं करें, हमें तो dimension पर आना है इसकी, तो Stephen's constant की dimension, अगर पूछे तो कैसे निकालोगे, तो Stephen's constant की dimension, if you are asked, how do we determine the dimension of Stephen's constant, then what we have to do, write down this formula, for perfect black body, delta q upon delta t, is equal to sigma a t to the power of 4, then rearrange the term, how do we rearrange the term, यह तो energy per unit time है, तो ml2 t minus 2 upon time को लिखा मैने t, getting it, ml2 t minus 2 upon t, sigma we have to find out, यह इस area l square temperature, याद लखने temperature t की power 4t, मत लिख देना dimension mlt, mlt में m mass, l length, t time होता, यह temperature है, k से लिखना, k, तो बताओ क्या हो गया, l square से l square गड़े गया, और k दर आ जाएगा, तो sigma की dimension हागी, m, t minus 3, k minus 4, यह हो गया हमारा Stephen's constant की dimension, m, t minus 3, k minus 4, m, t minus 3, k minus 4, अच्छा, radiation में एक और term यूज होता है, emissivity, वो क्याची होती है, तो जो bodies, perfect black body नहीं होती, तो जो bodies, perfect black body नहीं होती, तो जो bodies, perfect black body नहीं होती, तो उनका जो radiation होता है, वो क्या करता है, तो वो delta q upon delta t is equal to e sigma a t to the power 4, यह follow करता है, delta q upon delta t, e sigma a t to the power 4, फालो करता है, तो sigma तो Stephen's constant, a हो गया area, t हो गया temperature, e क्या लाती है, body की emissivity, e क्या क्या लाती है, body की emissivity, तो emissivity एक constant होता है, और material to material बदलने वाला, 0 से 1 की बीच का एक number समझ लो, एक number है, तो क्या होता है, कि बाकी जो bodies है, वो obviously perfect black body से तो कम ही करेंगी, जैसे माली जी किसी के लिए 1.5 है, तो इसका लाग perfect black body के respect में, वो half उसी condition में, उसी area, उसी temperature में, half radiation दे रही है, per unit time, तो e अगर एक coefficient है, 0 से 1 की बीच का number है, और इसको मैं कुछ बोलते है, coefficient of emissivity बोलते हैं, वैसे इसको, तो coefficient of emissivity या coefficient of emittivity, तो ये देखिए, एक number है, वो number होते हैं, dimensionless, तो इसकी dimension होगी, M0, L0, T0, तो radiation में मैंने आपको, एक तो Stephen's constant की dimension निकालना बताया है, और एक coefficient of emissivity या coefficient of emittivity बताया है, तो heat का conduction का भी करा दिया, convection का भी करा दिया, radiation की भी मैंने करा दिया, radiation में Stephen Boardsman law भी होता है, पर उसमें कोई नई quantity involved नहीं होती, तो उसमें कोई नया हमें term जाननी की जरुवत नहीं है, तो एक और आपको साथ पर सकती है radiation में, तो इदेखिए radiation में Stephen's law या Stephen Boardsman law बहुत important है, और एक law बहुत important है, Wins Displacement law, तो वो भी discuss कर देते हैं, क्योंकि उसमें भी एक constant आता है, और need वगर हमें पूर्च सकते हैं, Wins Displacement law, Wins Displacement law, और इसमें एक constant आता है, Wins constant, वो हम लोगों को करना है, Wins Displacement law क्या होता है, Wins Displacement law ये होता है, कि जैसे माल ये कोई body radiate करें, कई सारी wavelength radiate करें, कोई body radiate करती, waves तो कोई एक wavelength की नहीं करती, तो जो सबसे ज्यादा wavelength जो present होती है, intensity जिसकी सबसे ज्यादा होती है, उसको बोलते है dominant wavelength, characteristic wavelength, अब इसे कोई yellow color का bulb है, bulb है जिससे yellow color की light निकल है, तो इस color yellow उसकी dominant है, जो हम लोगों का remote होता, उससे red color की जो एक थोड़ी से lady लगी होती है, उसका लगों उसमें dominant color red है, wavelength सबसे ज्यादा प्रजंट है, पाक ऐसा नहीं कि ready होगी, पाकी भी color होंगे, बड़ उनकी intensity इतनी कम होगी, कि dominated कर रही है, तो जो dominant wavelength होती है, वो पाया गया, कि body के temperature के inversely proportional होती है, जो dominant wavelength होती है, वो body के temperature के inversely proportional होती है, हम temperature जितना जादा बढ़ाएंगे, उसकी जो temperature बढ़ाएंगे, तो उसका जो radiation का nature वो change होगा, तो temperature बढ़ाने पे, जो dominant wavelength होती हो गटी, obviously जब तुम temperature बढ़ाओगे, तो जादा energy की waves निकलेंगे, और जादा energy E is equal to H, जादा frequency, और frequency जब बढ़ती है, तो wavelength घटी है, तो फिर सब बोलाँ, temperature बढ़ा, frequency बढ़ी, तो wavelength घटी, तो temperature बढ़ने पे wavelength घटना महलब proportional की, inversely proportional, inversely proportional, तो इसी lambda M proportional to 1 upon T, inverse relation सिपको, V's displacement law बोलते हैं, इसको mathematically लिख सकते हैं, lambda M, inversely proportional to 1 upon T, ती धर लेओ, proportional data अगी constant लगा दो, तो lambda M T is equal to B, इसको बोलते है, V's displacement law, यह statement V's displacement law का, इसमें जो B होता है, इसको बोलते हैं V's constant, और इसी के लिए तो मैं यह समझा रहा हूँ, क्योंकि हमें इसी की dimension निकालना है, V's constant की dimension चाहिए, हमें किसकी dimension चाहिए, हमें V's constant की dimension चाहिए, V's constant की dimension, V's constant की dimension, यह सब मैं बता रहा हूँ, चोटे चोटे वीन्स कॉंस्टेंट की डामेंशन निकालना यह जही में इन सो नीट में पहुंच सकते हैं उसलिए जही एडवांस लेवल का तो कॉंचन नहीं है या फिर ऐसे पहुंच सकते हैं कि आपको जैसे किसी कॉंचन में यूज कर लिया अभी मैं डामेशनलेंशन के कॉंचिन कराओँगा तो होहाँ पर ऐसे कोंचिन आते हैं एक कॉंचिन क्यूं है वो Q1 Q2 Q3 पे डिपेंड करती है बताओ Q का Q1 Q2 Q3 के तम में comparison क्या होगा डामेशनलेंशनलेंशन के जो नीट में question आते हैं यह में में से question आते हूं, वो हमेज़ा ऐसे ही होते हैं, कि एक hypothetical quantity ले लेंगे, क्यों? वो depend करती है, इस पे, इस पे, इस पे, बताओ, इनके term में उसका expression क्या है, चार option दिये होंगे, अलग अलग powers के साथ, और आपको correct option चूच करना होता, तो उसमें आपको पता होना चाहिए, अगर आपको quantity की, वो जो Q1, Q2, Q2, उनकी dimension ही नहीं पता होगी, तो आपको derive भी नहीं कर पाओगे, तो उसके लिए मैं बता रहा था, आपको winds constant की dimension निकालना पता होना चाहिए, winds dispersion law मैंने बताया, winds constant इसमें क्या है, तो B, B एक constant है, winds constant की dimension, B की dimension निकालते हैं, lambda wavelength है, wavelength मैंने कल भी बताया था, फिर बता रहो length है, तो उसकी dimension L होगी, तो यह देखिए, यह लिखा L की power 1, T temperature है, तो temperature की क्या होगी, temperature Kelvin, K, K, तो यह बन गया L की power 1, K की power 1, winds constant की dimension, L की power 1, K की power 1, और जो नहीं है, उनकी power 0 लिखनी होती, तो M0, L की power 1, T की power 0, T की power 1, यह हो गया, winds constant की dimension, तो I think heat and thermodynamics में, जिंजिन quantities की जरूद पर सकती थी, heat बताया, temperature gradient बताया, specific heat capacity बताया, latent heat बताया, thermal conductivity बताया, stevens constant बताया, winds constant बताया, तो I think मैंने, सारे जितनी भी quantities, heat और thermodynamics ने यूज हो सकती थी, सारी करा दी, mechanics की सारी quantities की dimension करा दी, अगर किसी को कोई लग रहा है कि रह गई है, तो comment box में लिखके बता तो, अभी मैं दो मिनिट का break लूँगा, पानी पी ओँँगा, आपके comment box read करूँगा, comment और मैं सारी बता दूँगा, तो mechanics की मैंने सारी करा दी, heat ने thermodynamics की सारी quantities की dimension करा दी, अभी के अभी, दो मिनिट के break के बाद, आपको मैं electro mechanism की सारी quantities की करा ओँगा, फिर modern physics में अगर को यूज होती है तो करा हूँगा, electricity mechanism में इसल बहुत सारी quantities की होती है, वो सारी के सारी मैं अभी के भी करा हूँगा, और उसकी काफी यूज भी होती हैं, काफी important भी होती हैं, तो मैं break ले रहा हूँ, एक मिनिट का पानी पी होँगा, और आपके comment रीट करूँगा, और comments में अगर कोई आपको चीज पूछनी है तो अभी के भी पूछ लो, अभी का पानी हैं, झाल झाल आई थिंक मैंने कमेंट बॉक्स रीट किया तो some guy was asking about English copy checking I don't know why he was asking अभी तो हम लोग physics में Dimensional Assess की class ले रहे हैं तो यह हमारा main issue है बट English की copy check क्या हो रही उसके बारे में हम लोग बात कर सकते हैं बट give me some time after this class I can respond किसी को Dimensional Assess related को डाउट हो relevant पूछो तो ज़्यादा अचा रहेगा किसी ने relevant पूछा था कि need के previous year का question वगेरा तो मैं बता दूँगा उसमें भी आ जाओँगा उसमें भी discuss करेंगे in fact need और जही means में जो important questions है वो मैं जरूर बताऊँगा और उनको जरूर जो है इसके एक स्रीजी बना दूँगा video lectures की need to j means के लिए important questions की बट इस्टिल चलो आगे बढ़ते हैं I think अवास तो आ रही होगी किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है अवास तो आ रही है न सबको किसी कोई दिक्कत sound की चलो move on कर जाते है नेक्स पर heat and thermodynamics हो गया mechanics हो गया सारी quantities हम लोग आगे बढ़ते है bulk modulus मैंने करा दिया था centipetal acceleration acceleration है lt-2 होगा stephen's constant करा दिया वींस constant करा दिया boardsman constant चलिए भई boardsman constant भी कर लेते हैं बोर्सman constant होता क्या है यह kinetic theory of gas यह हमारा रह गया था heat and thermodynamics से यह भी cover कर लेते हैं boardsman constant की dimension निकान ले है boardsman constant पहले थोगा सा मैं इसके बारे में brief कर दू तब बताऊंगा उसकी dimension boardsman constant तो को होता क्या है कि जो temperature है वो कहीं न कहीं किसी body को हम जब हम बोदे न रख बेटर तमप्रेचर कम है तो उसका मतलब क्या है temperature कहीं न कहीं body के molecules के motion से related होता है किसी भी body के molecules जितना fastly चलेंगे उसका temperature उतना ज्यादा होगा vice versa temperature जितना ज्यादा होगा molecules उतना fastly चलेंगे temperature is fastness or slowness of molecules molecules के motion से related है यह सही बात है और molecule का जो motion होगा तो molecule की कुछ kinetic energy भी होगी उसरी में होती है और molecule की जो kinetic energy होती है translation, rotation, जुड़-जुड़के degree of freedom यही तो सारी concept है internal energy की तो यह सारी चीज़े हम लोग detail में discuss करते हैं जब हम लोग kinetic theory of gas करते हैं अभी मेरा purpose यह बताना कि आगर हम किसी एक molecule की energy देखें, किसी एक molecule की और सिर्फ translation की देखें, rotation, rotation की ना देखें तो किसी एक molecule की translation की वज़े से जो energy आती है, kinetic energy of course temperature पे depend करती है, बिलकुल करती है, temperature की वज़े से ही आती है temperature अगर 0 कर दो, absolute 0 minus 273.15 degree Celsius, कोई motion नहीं, कोई energy नहीं तर्मिया है, और temperature भी 0, absolute 0 पे motion भी 0 motion बढ़ेगा, temperature बढ़ेगा, temperature बढ़ेगा, motion बढ़ेगा, दोनों एक दूसरे के interrelated proportional phenomena है, तो energy एक molecule की 3 by 2 kbt, 3 by 2 constant kb जो यह आ रहा है, of course temperature, absolute temperature, kb जो आ रहा है, वही है boardsman constant, एक तरह के साब सब्सक्राइब, boardsman का contribution था, molecules के motion को समझाने में, boardsman speed distribution graph भी हम लोग करते हैं, जब ktg पढ़ते हैं, तो वहाँ पे हम लोग boardsman, Maxwell boardsman speed distribution graph भी करते हैं, तो उसमें यह kb use होता, यह है, boardsman constant, तो इस boardsman constant की dimension चाहिए, करते हैं भई, तो boardsman constant kb की dimension बनेगी, e upon t, e energy है, तो बनेगा ml2 t-2, और t temperature है, तो temperature को k लिखना, गलती मत करना, temperature को t न लिखके छोड़ देना, t आपर time होता है, के ओपर आ जाएगा, तो बन जाएगा ml2 t-2 k-1, ml2 t-2 k-1, ml2 t-2 k-1, तो यह dimension किसके बन गई, boardsman constant की, किसके बन गई, boardsman constant की dimension, ठेक तो I think boardsman constant की dimension भी हम लोग सीख गये, देखते हैं भई, और कौन कहुंसा बच्छा है, boardsman constant भी हो गये, ml2 t-2 k-1, universal gas constant, universal gas constant अब आप उसको heat and thermodynamics से relate करो, चाहाब उसको chemistry से relate करो, चाहाब उसको gases loss से relate करो, कहीं बहुत जगे यूज होता है, universal gas constant बहुत important भी है, universal gas constant की dimension निकालने को जब भी आए, universal gas constant तो सबसे पहले आपके दिमास में जो equation आनी चाहिए, जिसके थूँ हम लोग निकालें, और A भी चुकी होगी, तो वो है PV is equal to nRT, universal gas constant की dimension निकालना आना चाहिए, universal gas constant R, जब भी बात चलेगी तो आपको equation याद ही आजाएगी, PV is equal to nRT, PV is equal to nRT में हमें R की dimension चाहिए, किसकी dimension चाहिए, R, करते हैं, R की dimension, PV upon nT, P pressure, V volume, तो pressure और volume अलग लग भी रख सकते हो, रखेंगे भी बड़े एक trick बता रहा हूँ, pressure into volume, pressure into volume, दमिशली क्या बताता, P delta V, वक्डेंग बताता है, तो P delta V सिदे सिदे work ml2 t-2 रख सकते हो, रख सकते हो, ना रखना चाहो तो अलग लग रख लो भाई, pressure ml-1, t-2, volume l3, बात भाई, देखो, l3 से l-1 जाएगा, 3-1, तो ml2 t-2 वही तो आगे, वर क्या energy का, pressure into volume, वर के dimension के equal है, यह होगा pressure into volume, divided by nT, n क्या होगा, mol, t है temperature, तो क्या लेक लिए, k, तो यह देखें क्या बन गए, यह बन गए, ml2, t-2, mol-1, k-1, देखें, ऐसी quantity है, और universal gas constant, यह 5 fundamental quantity पर depend कर रही है, बस luminous intensity नहीं होज हो रहा है, और current नहीं हो जो रहा है, बागे तो सब आ रहा है इसमें, क्या universal gas constant की dimension, ml2, t-2, mol-1, k-1, तो यह कैसे निकाला, PV is equal to nRT, तो universal gas constant भी I think समझ गए होगे, universal gas constant की dimension निकालना, move on करते हैं, बोर्जमें constant हो गया, universal gas constant हो गया, मैंने बताया था कि हम दो electricity, magnetism की quantities की dimension निकालेंगे, तो electricity, magnetism की quantities की dimension निकालेंगे, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, चार्ज से, चार्ज, current density, voltage, resistance, capacitance, electrical logistivity, electric field, electric flux, और कौन-कौन सी हैं, और कोई, electric potential, EMF, capacitance, resistance, resistivity, conductivity, permittivity, conductance, power, impedance, admittance, self inductance, बहुत सारी हैं, playing constant करी लिया था, reflective index, focal length, optics की आजाएंगे कुछ, तो एक काम करते हैं, एक एक करके निप्ताना इस्टार्ट करते हैं, तब ही हो पाया है, अब हम लोग Electromagnetism में, जो quantities involved होती हैं, उन सारी quantities की dimension निकालने जा रहे हैं, one by one, सबसे पहले बिल्कुल order से चलेंगे, बिल्कुल परिसान मत होना, order से चलेंगे, सबसे पहले वो quantities करते हैं, जो electricity में use होती हैं, one by one सारी करेंगे, don't worry, be happy, सबसे पहली जो हम दो quantity पढ़ते हैं, वो है charge, तब भी Electromagnetism की बात चलेगी, जो सबसे पहली quantity आएगी, वो है charge, चार्ज, चार्ज, फंडामेंटल जरूर है, मतलब in terms of current, बाद में ही charge पहले है, current होता ही flow of charge है, लेकिन physics में जो fundamental quantities हैं, उसमें current को रखा गया है, चार्ज को नहीं रखा गया है, क्योंकि current easily measurable है, observable है, बढ़िछ हमारे इतनी easily measurable है, observable थो इना है, बढ़ current हम तो major भी कर सकते हैं, observe भी कर सकते हैं, इसलिए current को fundamental लखा गया है, बढ़ चार्ज चाहिए, तो fundamental करने की current की dumb से लिखना पड़ेगा, तो charge और current में क्या relation है, तो देखे भई है, charge की dimension निकालने के लिए current का formula i is equal to delta q upon delta t use कर ले, current is rate of flow of charge, current is rate of flow of charge, i delta q upon delta t, तो delta q यानि की जो charge है, वो i delta t हो गया, i delta t, i ampere, a, delta t time, t, power 1 ही आरे, a की power 1, d की power 1, तो यह हो गया हमारा charge की dimension, क्या होगी charge की dimension, a to the power 1, t to the power 1, charge की dimension, a to the power 1, t to the power 1, charge की dimension निकल आई, a to the power 1, t to the power 1, आगे बढ़ते हैं, charge के बाद हम लोग पढ़ते हैं, charge के बीच में लगने वाला force, जिस तरीके से, जिस order में हम लोग चलते हैं, उसी order में मैं कराऊंगा, अभी तक किसी को को doubt हो, तो बताओ तो भाई, नहीं, उसी order में चलते हैं, तो अगली हम लोग जो quantity करेंगे, मैंने बता ना, charge के बीच में लगने वाला force, तो charge के बीच में लगने वाला force, column force, तो column force क्या करना पर, column force हो चाहे कोड़ भी force हो, force तो newton, और उसकी dimension, mlt-2 यह होनी है, तो यहाँ पर मैं column force से related, दूसरी quantity करने वाला हूँ, column force का जो formula होता है, क्या होता है, दो charges के बीच है force, 1 upon 4 pi epsilon 0, q1, q2 by r², जो होता है, column force का formula, f is equal to 1 upon 4 pi epsilon 0, q1, q2 by r², f is equal to 1 upon 4 pi epsilon 0, q1, q2 by r², यह होता है formula, करते हैं, इसमें क्या, force हमको पता है, q1, q2 charges पता है, r distance पता है, तो पता क्या नहीं है, 4 pi, 4 constant, pi constant, epsilon 0, permittivity, permittivity of free space, permittivity of free space, 8.86 newton power minus 12, column square per newton meter square, तो इसकी epsilon, यह epsilon 0, की dimension, अगर पूछी जाए, इसको बोलते हैं, permittivity, electrical permittivity, electrical permittivity की dimension, के लिए जब भी आए, तो आप कुलम्स law लिखो, और आप मुझे epsilon की dimension निकाले, epsilon, epsilon 0, में difference इतना है, epsilon 0, vacuum का है, epsilon इस general time में, जो किसी medium के लिए हो सकता है, यह बताऊँगा, epsilon, epsilon 0, into epsilon r होता है, epsilon r, dialectic constant, वो dimensionless number होता है, तो उससे कोई फ़र्गने परता, तो epsilon और epsilon 0 की dimension सेम है, तो epsilon की dimension अगर पूछें, तो इधर लिए हो, q1, q2, दोनों charge है, तो 80, दो बार 80, तो e squared d squared, r squared, l squared, force नीचे लाओगे, तो mlt minus 2, क्या बन गया, m to the power minus 1, m हट गया, और add-off भी क्या-क्या अट जाएगा, m हट गया, l, l, यहाँ पे l cube बन चुका होगा, उपर आएगा, तो l की power minus 3, चलो, यह हट गया, time, यह इधर आके जूट जाएगा, तो t की power 4, t की power 4, और a की power 2, यह रहाए की power 2, तो यह हो गई, permittivity की dimension, epsilon 0 की dimension, m minus 1, l minus 3, t to the power 4, a की power 2, रटने की जरोत में है, मुझे खुद नहीं याद है, और मैं तुमको सजेस्ट भी नहीं करूँ, और तुमको सिर्फ इतना करना है, कि तुमको फर्मूला याद रखना है, कि कहां से derive किया गया, तो permittivity आएगा, तो भी क्या याद रखोगे, f is equal to 1 upon 4 pi epsilon 0, q1, q2 by r square, याद रखना, और फर्मूले में, f is equal to 1 upon 4 pi epsilon 0, q1, q2 by r square में, q1, q2 रखना, r रखना, f रखना, तो epsilon याने की permittivity निकल आएगा, चाया permittivity of free space पूछें, चाया permittivity पूछें, सिर्फ, तो दोनों में same बताना है, अब जब मैं permittivity बता ही रहा हूँ, तो एक और सी बता दू, जब किसी medium में जाते हैं, तो epsilon 0 बनता, epsilon 0 into epsilon r, epsilon 0 है permittivity of the medium, epsilon 0 है permittivity of free space, epsilon r है relative permittivity, और dialectic constant, relative permittivity और dialectic constant, epsilon r क्या है, relative permittivity या dialectic constant, तो इसकी dimension क्या होती, तो कैसे निकालोगे भई, भई, ये, ये, तो same dimension होते हैं, ये एक number होता है, relative permittivity और dialectic constant, k से भी denote करते हैं, 1 से infinity का number होता, number क्या होते हैं, dimensionless, तो ये वाला term है dimensionless, I don't know, इस color में दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, तो color भी change करता रहता हूँ, ये वाला है dimensionless, इनकी दोलों की dimension सेम हैं, जो भी Coulomb's loss से निकाली थी, वही वाली dimension, इनकी dimension है, तो हम लोगों ने किस की कर लिए, charge की कर लिए, permittivity कर लिए, permittivity of free space कर लिए, permittivity of medium कर लिए, dialectic constant कर लिए, अगली quantity पर move करते हैं, तो अगली quantity के लिए, मैं page जोड़ता जाता हूँ, जितने page जोड़ने हैं, जोड़ो भी या, don't worry, be happy, तो अगला करते हैं, हम लोग बिल्कुँ उसी order में कर रहे हैं, इस order में अपने syllabus में करते हैं, electric field, जब हम अगली चीज पढ़ते हैं, तो यह पढ़ते हैं कि भई, ठीक है, भई, कुलम्स, लॉव, फोर्स, बगएरा सब सही है, हमको मादलों में कि किसी चार्ज के चारों तरफ का जो region होता है, जिसमें चार्ज फोर्स लगा सकता है, उस region को बोलते हैं, electric field, उस region को बोलते हैं, electric field, और उस region को जिसको electric field बोलते हैं, उसमें electric field intensity, electric field की strength, कैसे determine करते हैं, हम determine करते हैं, electric field की strength, force acting per unit charge, obviously force acting per unit test charge, where test charge is always assumed to be positive, यह पूरी definition होती है, पर mathematically मैं फोकस करने वाला था, क्योंकि मुझे तो खली dimension ही चाहिए, तो electric field intensity, force acting per unit charge, इसकी मुझे dimension चाहिए, electric field intensity, force acting per unit charge की मुझे को dimension चाहिए, electric field intensity, E is equal to force acting per unit charge की dimension चाहिए, करते हैं, force, mlt-2, force, का करने बोलो, mlt-2, divided by charge, charge को क्या लिख ले, 80, solve करते हैं, यह आजाएगा, mlt-3, a-1, यह होगे, electric field की dimension, mlt-3, a-1, कैसे निकाला, electric field intensity, is force acting per unit charge, इसकी dimension निकाली, electric field intensity, आगे बढ़ते हैं, electric field intensity हो गई, बिल्कुल उसी तरह से आगे बढ़ने, charge हो गया, permittivity हो गई, electric field intensity हो गई, next time हम लोग क्या गरते हैं, तो next time हम लोग अलग-अलग, charge distribution की electric field, निकालते हैं, जिसे line charge की निकालते हैं, याद है कुछ, 2 के lambda भाई, यार, playing sheet की निकालते हैं, sigma by 2 epsilon not, connecting की sigma by epsilon not, point charge की kq by r square, अलग-अलग charge distribution की electric field निकालते हैं, अलग-अलग charge distribution की electric field निकालने के लिए हम लोग एक law यूज़ करते हैं, gauss law, और gauss law का नाम इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि अगली हमारी quantity इसलिए से related है, क्योंकि gauss law लगाने के लिए एक word यूज़ करना पड़ता है, एक term यूज़ होता है, वो है electric flux का, electric flux, electric flux, पसे ही निकालना था मुझे, electric flux, electric flux की बात आती है, gauss law को जूज़ करने में, electric flux की dimension चाहिए, क्या होता है electric flux, तो जैसे मान लिज़े कोई surface है, उससे field lines पास कर रहे हैं, normally hit करते हुए जा रही हैं, जितनी भी number of field lines, surface को hit करते हुए जाएं, perpendicular, hit करते हुए across जाएं surface के, ऐसे, यू, hit करते हुएं, तो number of field lines ही flux होता है, यह बात है कि mathematically निकालते हैं, phi is equal to e into a, यह area यहाँ पे perpendicular area है, और अगर कुछ angle बनना होता है, तो flux e a cos theta, dot product के डब में लिखते हैं e dot a, और वह मैं नहीं लिख रहा हूँ को कि मुझे dimension चाहिए, तो मैं e dot a e a cos theta लिखके क्या करूं फाइदा, अभी मुझे proper definition नहीं कहने, अभी मुझे अभी dimensions के लिए मुझे basic पे फोकुस करना, phi is equal to e लिख रहे हैं, electric flux की dimension निकालने जा रहे हैं, तो क्या कहने बोलो, electric field into area, electric field की dimension अभी निकाल ली, रख दें, मुझे याद थोड़ी नहीं electric field की dimension, भाई जैसे तुमको नहीं याद रहती, मुझे भी नहीं याद रहती हो, याद रखने की जरूद भी नहीं है, कोई जरूद नहीं है, what you have to do, electric field अगर dimension निकालना आना चाहिए, force upon charge होता है, तो लिखो force, mlt-2, charge 80, और area, यह A मत लिख देना, area L square, L square, क्या करें, M, L की पावर 3, T की पावर, minus 3, A की पावर, minus 1, solve कर लिया, कोई भी dimensional formula आपको याद नहीं रखना है, only thing you have to do, is to keep in mind, which formula you have to use, अब इसे flex है, तो A into A, आपने E, भी मैंने याद नहीं रखा, भी E भी मैंने भी डेखो, आपके सामदे नहीं तो निकाला, E निकाला, यह L square area रख दिया, तो electric flux हा गया, और आगे बढ़ते हैं, next quantity, तो जो पहला chapter है, 12 की physics का, उसमें देखे, charge हो गया, permittivity हो गया, dialectic constant हो गया, electric field हो गया, electric flux हो गया, gauss law बता रहा था है, तो gauss law क्या होता है, integral e dot ds is equal to q enclosed by epsilon naught, flux is equal to enclosed charge divided by epsilon naught, flux passing to the surface, is equal to enclosed charge divided by epsilon naught, यह तो होता है, अब दोगो, flux is equal to enclosed charge divided by epsilon naught में, flux आपको पता है, charge की dimension पता है, epsilon naught की dimension पता है, अगर आप रख के देखोगे, तो LHCOS की dimension सेम भी आएगी, principle of dimensional homogeneity, इलकुल सही बात है, तो यहाँ तक तो आपको सब पता है, तो यहाँ तक मुझे कुछ और बताने की जरुवत नहीं है, अब electric field से आगे परते हैं, नए chapter में आते हैं, तो उसमें बहुत सारी quantity मिलेंगी, electrostatic potential and capacitance वाले में, electrostatic potential and capacitance में, पहली quantity involved होती है, दो charges की बीच में potential energy, का formula होता है, electrostatic potential energy का formula होता है, के Q1, Q2 by R, तो आपको यह जो है निकालना है, electrostatic potential energy, तो के Q1, Q2 by R, एक तो तरीका यह कि आप K रखो, 1 upon 4 pi epsilon, खुद हड़क का काम, Q1, Q2 रखो, फिरार रखो, तब निकालो, भई यह दूसरा तरीका भी तो है, ज़्यादा असान, भई यह energy है, energy, energy कोई भी हो, एक ही dimension नहेगी, बारबार निकालने की जरुवत नहीं है, क्या रखोगे energy की dimension, ml2 t-2, electrostatic potential energy, एक ही dimension, ml2 t-2, electrostatic potential energy की dimension, क्या होती है, ml2 t-2, like all other forms of energy, कोई नहीं चीज़ तो नहीं कर रहे है, हर form of energy की यह होती है, ml2 t-2, आगे बढ़ते हैं, तो कि अगला वाला इससे यूज़ होना है, और बड़ा important है, potential, जब potential energy पहुँचाते हैं, तो potential की भी जरूवत पढ़ेगी, तो आपको potential पूचा चाहिए, electric potential, यह ज़रूर important है, और 100% आपको पता आना चाहिए, electric potential की dimension निकानला, electric potential V, अब मैं अगर पूचो, electric potential बताओ, formula, definition, तो definition लोग बताने लगेंगे, work done per unit charge, work done in bringing the unit charge, from infinite to the dead point, पता नहीं क्या क्या बताने लगेंगे, तो यह सब करने कोजर होती है, potential होता है किसी point पे, potential energy per unit charge, इतना बोल दो बहुत है, electric potential is, potential energy per unit charge, electric potential is, potential energy per unit charge, potential energy joule में, charge किस में, कुलंब में, क्या बनी, joule पर कुलंब, joule पर कुलंब को क्या बोलते हैं, वोल्ट, joule पर कुलंब को बोल देते हैं, scientist को honor करने के लिए, वोल्ट पर कोजरूरोत नहीं है, तो उसको kilogram, meter, second, और ampere व एंपर के डम में लिख सकते हो, लेकिन हम लोग वो अपने headhack बचाने के लिए, derive quantities को भी कुछ कुछ नाम देते रहते हैं, बड़ एलेक्टिक potential, क्या बोला, potential energy per unit charge, तो लिखो, V is equal to potential energy U, upon charge क्या लिखो Q, V को लिखो U by Q, potential energy per unit charge, potential energy, क्या लिखोगे, ML2 T-2, charge क्या लिखोगे, AT, potential energy per unit charge, ML2 T-2, charge क्या लिखा, AT, क्या बनेगे dimension, क्या बनेगे dimension, तो देखो, M, M, L2 L2, T-3, A-1, यह होगे, electric potential की dimension, ML2 T-3, A-1, electric potential की dimension, ML2 T-3, A-1, क्या होती, electric potential की dimension, ML2 T-3, A-1 से ज़्यादा, आपको क्या लिखोगे, कितनी quantities की dimension रट होगे, तो आप यह यादखो, potential की dimension निकाली कैसी, आपमें निकाली potential की dimension, potential energy, per unit charge से, उसे इतना यादखना, उपर energy, ML2 T-2, charge A-2 रख दोगे, तुरंद का तुरंद निकालाएगा, आगे बढ़ते हैं, electric potential हो गया, electric potential synergy हो गई, तो उस चप्टर में, जब हम potential पे आते हैं, तो potential से related, और terms की जोगत पढ़ते हैं, potential से related, और term की बहीग, क्या जोगत पढ़ते हैं, मैं कैसे skip कर गया, पता नहीं, लकिन अब कर लेते हैं, electric dipole, electric dipole का dipole moment, इसकी dimension निकाल गई, electric dipole होता क्या है, dipole, 2 pole, 1-1 plus, 2 equal and opposite charge, placed at very small separation, small distance, dipole कहलाता है, क्या होता है dipole, 2 equal and opposite point charges, placed at very small separation, dipole कहलाता है, 2 equal and opposite point charges, placed at very small separation, इस system क्या कहलाता है, dipole, तो minus q plus q, पास पास रखे dipole है, माल लेते हैं, charges के बीच में separation L है, कई books में, NJRD में 12-L ले अगर रहता है, उससे कोई फ़र्ग ने पढ़ता है, L मालो 12 मालो, कोई फ़र्ग ने पढ़ता है, separation, mean चीज़ इस separation, तो जो dipole moment होता है, P, dipole moment को P से नोड करता है, वो होता है, इन में से किसी एक charge का method, multiplied by separation, किसी एक charge के method को क्यों लिखना हूँ, separation को L लिखना हूँ, तो dipole moment होगा, q into L, dipole moment क्या होगा, q into L, तो q, charge into separation, तो q, 80 लिखना हो, separation L लिखना हो, तो यह बन गया, L की power 1, T की power 1, A की power 1, जो नहीं आ रही होगा, जीरो, dipole moment हो गया, खलास, आगे वढ़ते हैं, next quantity, तो हम लोगों ने देखे, काफी सारी quantities निप्टा ड़ली, charge निप्टा ड़ला, permittivity निप्टा ड़ली, electric field कर लिया, फिर हम लोगों ने dialectic constant किया, electric dipole moment किया, potential energy की, electric potential किया, electrostatic potential and capacitance, capacitance, आजाचेप्टर, capacitor के view पर है, तो जो capacitor वाले segment में, जब हम लोग जाते हैं, तो वहाँ पर हम लोग capacitors के बारे में बढ़ते हैं, और capacitors के बारे में समझते हैं, कि capacitors एक charge holding device है, energy holding device है, conductors होते हैं, जो charge hold करते हैं, charge के थूँ, electric field हो energy store करते हैं, तो capacitors के इस charge को hold करने की capacity को capacitance गोलते हैं, तो capacitance, जैसे resistor का resistance, inductor का inductance, विसे capacitor का capacitance, यह एक बड़ा important टर्म आता, तो capacitance की dimension कैसे निकालेंगे, तो जैसे माल लेजे मेरे पास, यह capacitor है, दो conductor से मिलके बना है, plus q और minus q, और इस plus q और minus q के system पे, कुछ potential difference है, इन दोनों के बीच में v, तो capacitance का basic equation, basic formula होता है, q is equal to cv, capacitance की basic equation होती है, q is equal to cv, तो q is equal to cv में c, हमें निकालना है, तो c कैसे निकालेंगे, q upon v करके, c कैसे निकालेंगे, capacitance की dimension, q upon v करके, तो q upon v करते हैं, तो q लिखेंगे charge, 80, a की power 1, d की power 1, v, electric potential, electric potential मैं फिर भूल गया, electric potential आप भी भूल सकते हो, मैं भी भूलूंगा, और जाद रखना भी नहीं है, electric potential की dimension कितने की इंट होगे, लेकिन तरीका या दगो, क्या बता रहा है, अभी दो मिनट पहले बता था, electric potential होता है, potential energy per unit charge, ये बड़े लिकल लोगे, potential energy को लिखो, ml2 t minus 2, upon charge, को लिख लो 80, असान नहीं से हो गया potential, अब दोखो, कैपिस्टन्स निकाल लाएं, क्या करें, last step, last step में बोलो क्या करें, m, m, और कहीं m नहीं है, उपर आगिया, m minus 1, l की power 2, और कहीं है क्या, नहीं है, l minus 2, ये नहीं पड़ गया, t minus 2 यहाँ पे जुड़ जाएगा, वैसे ही दो यहाँ पे हैं, तो 2, t की power 4, a की दो जुड़ जुड़ जाएंगी, a की power 2, ये आगिया, dimensional formula, capacitance का, m minus 1, l minus 2, t to the power 4, a to the power 2, ये आपकी, dimensional formula है, capacitance का, तो हम लोगोंने, electric, charge and electric field, lactose-tractic potential and capacitance, तक सारी quantities की, dimension निकाल ले, इसके बाद, electric current और उसके, beyond जो chapters हैं, उनमें जो quantities होती हैं, उनके भी हम लोग, dimensional formula, आज के याज करेंगे, next class में, तो c के बाद में, within 2 hour, 3 hour, एक अगली class करेंगे, जिसमें अगली quantities की, dimension करेंगे, because I am hungry now, तो हम लोग यहीं पर, class को end करते हैं, thank you, hello everyone, हम लोग dimensional analysis कर रहे थे, और dimensional analysis में, हम लोगों ने, कई सारी quantities की dimension निकालना सीख लिया था, I think आप लोगों ने, अभी तक हमारे videos को follow किया होगा, lectures को follow किया होगा, हम लोग अभी इसके आगे बढ़ेंगे, बहुत सारी quantities रह भी गए थी, हम लोगों ने, electro mechanism की, I think electric potential यहां तक कर लिया था, electric potential और उसके beyond की quantities, हम लोगों को करनी थी, करते हैं, और उसे पहले थोग सा revise कर लेते हैं, हर बाद थोग सा revise कर लेना चाहिए, मैंने बताया था, dimensions होती क्या हैं, whenever we write derived quantities, in terms of fundamental quantities, powers और exponents, which are raised on fundamental quantities, are called dimensions, dimensions वो power होती हैं, जो हम fundamental quantities पे raise करते हैं, to express the derived quantities, in terms of fundamental quantities, हम derived quantities को fundamental के terms में, express करने के लिए, जो power यूज करते हैं, वो dimension होती हैं, फिर हम लोगोंने quantities का dimensional formula निकालना सिखा, और उसमें चोड़ी चोड़ी बाते भी सीखिए, कि dimension quantity का basic nature होता है, ये अगर similar type की nature की quantities होती ही, तो dimension same होती है, बड़ अगर dimension same हो, तो quantity का nature same होना जरूरी नहीं है, dimension का unit के साथ relation जरूर है, बड़ ऐसा नहीं कि unit less quantity, unit less quantity dimension less होती है, बड़ dimension less है, तो जरूरी नहीं कि unit less भी हो, ऐसा कोई बिल्कुल भी जरूरी नहीं है, अगर कोई quantity dimension less है, तो it may or may not have a unit, फिर हमने different different quantities की dimension निकालने सीखी, और mechanics की सारी कर ली थी, heat and thermodynamics की सारी कर ली थी, electricity mechanism में I think capacitance तक सारी कर ली थी, उसके आगे बढ़ते हैं, उसके beyond move करते हैं, और कुछ quantities की dimension निकालेंगे, आज के इस वीडियो में हम लोग quantities की dimension निकालने की बात तक करूखेंगे नहीं, quantities जो बची हैं उनकी dimension निकालेंगे, principle of dimensional homogeneity सीखेंगे, dimensional analysis के application सीखेंगे, और dimensional analysis के application ही है, जो need और jee में पूछे आते हैं, मैं need में I way, jee में I way questions भी कराऊंगा, need में I way और jee में I way questions भी कराऊंगा, जो हम पूछे गए हैं, तो सारी चीजे करेंगे हम लोग, बट उससे पहले हम लोग जो बची-खी quantities हैं, उनकी dimensions भी निकाल लेते हैं, तो electric potential I think हम लोगों ने कर लिया था, electric potential से आगे बढ़ते हैं, EMF, क्या होता है EMF, बताओ, EMF क्या होता है, EMF, high, तो electric potential क्या होता है, electric potential work done per unit charge, को बोलते हैं, या potential energy per unit charge को बोलते हैं, EMF भी समझ लो ऐसे ही है, EMF किसी cell के लिए of course बात की जा रही है, तो EMF किसी cell का open circuit potential difference होता है, एक charge को अगर हम किसी cell के दोनों terminal के बीच में चलाएं, तो जो भी work done per unit charge होगा, वो उस cell का EMF होता है, और EMF किसी भी cell का, अगर हम उसके ends के across, हम लोग उसके voltage major करने की कोशिस करें, तब जब cell में कोई भी current pass ना कर रही हो, cell open circuit हो, तो उसको EMF कहते हैं, EMF is the open circuit potential difference of cell, EMF, electromotive force, force नहीं होता, potential difference होता है, जब यह potential difference होता है, तो इसकी dimension भी potential की होगी, तो EMF यानिकी potential, potential कैसे निकालोगे, work done per unit charge, कैसे निकालोगे work done per unit charge की dimension, work done यानिकी energy, ML2 T-2, और charge को क्या लिखोगे, Q is equal to IT, से AT, तो ML2 T-2, divided by AT, तो ML2 T-3, A-1, यह होगे हमारी EMF की dimension, आगे बढ़ते हैं, electric capacity, capacitance की बात चल लें, of course, कैसे निकालेंगे, capacitance की dimension, Q is equal to CV से, Q is equal to CV, से C is equal to Q by V करके, निकाल चुके हैं, इसलिए में दुबारा नहीं निकाला, आगे बढ़ते हैं, resistance, resistance अभी नहीं निकाला था हम लोगोंने, resistance की dimension निकालते हैं, फिक, चल लो करते हैं, electrical resistance, resistance जैसे ही बोलेंगे, आपके दिमाग में आजाएगा, resistance क्या होता है, किसी conductor में जब current चलती है, तो current के चलने में जो opposition आता है, किसी conductor से जब current चलती है, तो current के चलने में जो opposition आता है, उसको resistance कहता है, कैसे निकालते हैं, तो resistance हम लोग ohms law से निकालते हैं, वैसे तो resistance का एक formula, L upon A है, resistivity, हम तो वह जूज करेंगे जो हमें नोन है, तो V is equal to IR में V, voltage known है, I current known है, R की dimension निकाल सकते हैं, बड़ इजली निकाल सकते हैं, तो ऐसा हम लोगों को एक क्यूशन दूड़नी थी, बाकि जिसमें पता हूँ, खाली R ना पता हूँ, तो V is equal to IR, best है उसके लिए, V is equal to IR करते हैं, V is equal to IR, R की dimension निकाल ली हैं, तो R को लिखा मैंने V upon I, V, हर बार जब भी V आता हैं, तो मैं भूल जाता हूँ dimension, और अब भी भूल जाओगे, तो याद करने कोई जोती हैं, कोई फक्क नहीं पड़ता है, बूलो चाहिए, याद करो, समझ लो, तो बताओ कैसे, V, वगड़न पर unit charge, यह दा वगड़न, ML2 T-2, वगड़न हो energy की dimension, ML2 T-2, charge, Q is equal to IT, AT, और I ये तो current है, इसकी भी dimensionally A से लिखेंगे, A Ampere, तो क्या बन गया ये, ML2 T-3, A-1, और A-2, ML2 T-3, A-2, electrical resistance की dimension, सिर्फ इतना याद अटना, V is equal to IR, करना है, और उसके बाद V और I की तो पता ही है, R की निकाल लेंगे, तो ये हमारा resistance हो गया, अब इदा किसी को doubt, जितने भी लोग है online, Rathaur, Suk, Rathaur, Sukmantala, okay, if you have any doubt, just type it out, आप उसको chat में type कर दो, whatever doubt will be there, I will try to resolve it, तो अभी तक I think हम लोगों इसे विदर ही तो इसका है, कि electrical resistance की dimension क्या होती है, nothing else, move on करते हैं, हम लोग अगली quantity पे, मैंने बुला था कि R एक बाद निकल आया, तो R is equal to rho L upon A से हम लोग रिजिस्टिव्टी निकाल सकते हैं, let's try it out, R is equal to rho L upon A, R is equal to rho L upon A, R हमको पता है, L पता है, A पता है, क्या ये, एक cylindrical conductor, जिसकी लेंक चैल है, cross-sectional area A है, material की resistivity rho है, तो उस wire का, उस conducting wire का resistance का formula है, R is equal to rho L upon A, क्या करें बताओ, R अभी हम लोगों निकाली, R अभी हम लोगों निकाली, ML2 T-3 A-2, ML2 T-3 A-2, R हमको निकालना है, R हमको निकालना है, L upon A, उपर linked, नीचे area L square, L से L square कड़ी आएगा, काड़ देते हैं, एक L, एक L बचेगा, इदा ले आओगे, तो यह बन जाएगा, ML3 T-3 A-2, resistivity, material की characteristic property होती है, तो resistivity की dimension निकल आएगी, R is equal to Rho L upon A, आगे बढ़ते हैं, अगली quantity, यह भी होगे अब ही resistivity, conductivity, conductivity क्या होती है, तो जो material जादा अच्छे conductor होते हैं, जिनकी resistance कम होती है, यह तो बोलते हैं, ऐसे material जिनकी resistance कम होती है, उनकी conductivity जादा होती है, तो resistivity, conductivity, resistance, conductance एक दूसरे के inverse phenomena है, तो resistivity अब हम लोगों निकाला Rho, तो conductivity सिगमा उसका inverse होती है, तो conductivity सिगमा is equal to 1 upon Rho, conductivity, resistivity का inverse होती है, सिगमा is equal to 1 upon Rho, तो अगर आपको Rho पता है, तो सिगमा भी निकाला हैगा, sigma is equal to 1 upon rho से तो क्या करें, rho भी हम लोगों निकाला था भी है यह रहा rho, sigma यानि की conductivity इसका inverse कर दें तो inverse करने में क्या बड़ी चीश कर दें जहां m की power 1 है वो m की power minus 1 बन जाएगा l की power 3 है यह l की power minus 3 बन जाएगा t की power minus 3 यह t की power plus 3 बन जाएगा 1 की power minus 2 है, 1 की power plus 2 बन जाएगा तो हमारे पास conductivity भी आ गई और resistivity भी आ गई तो electrical current, electric current वाले chapter में किनकी जोद परती थी, भाई, cell कहीं में हो गया, potential difference हो गया resistance हो गया, resistivity हो गया connectivity हो गया ज्यादा एक और टर्म जोद पर सकती current density, क्या होती ही current density निकेस उसमें dimensional viscosity की थी बट अगर तुम पूछना चाहे तो मैं दुबारा बता देता हूँ देखो, viscosity निकालने के लिए आप formula लगो, stokes law f is equal to 6 pi eta r v, अगर आपको viscous force, liquid की layer के बीच में viscous force, f is equal to 6 pi eta r v का formula पता है तो आप viscosity बड़ी ईजली निकाल सकते हो f ml t-2 6 pi की कोई dimension नहीं होती eta निकालना है r है radius, एक ball की radius इस फरिकल ball की, तो l लग दो v a velocity, जितने से वो चल लई है l t-1, solve कर लो, eta निकल आएगा आता है ml-1, t-1 coefficient of viscosity की dimension अभी हम लोगों इसके पीशे वाले वीडियो में निकाल ली थी तो हम लोग वो कर चुके है, mechanics की निकाल चुके है heat and thermodynamics की निकाल चुके है electricity की भी काभी कुछ निकाल चुके है अभी ने बता है na, cell का e-mf हो गया, potential events हो गया register हो गया, resistance हो गया resistivity हो गयी, conductivity हो गयी मैं बात कर रहा था, current density की ठीक, तो I think हो गया हो गया, प्रजापती जी आपका हो गया राठहौर जी, कोई doubt आगे बढ़ें ठीक, चलो हम लोग आगे बढ़ते हैं हो गया ना, समझ में आगे, dimensional viscosity अरी केस, प्रजापती yes, no जो भी वो बता दो ठीक है, आगे बढ़ें चलो हम दो आगे बढ़ते हैं, अगली quantity लेते हैं मैं बता रहा था, current density current density क्या होती, जैसे माली ये कोई conducting wire इस conducting wire में current जा रही है I, cross sectional area है A, तो current density J is defined as current crossing per unit area, जितनी current जा रही है, इसको normal across, ऐसे cut करते हुए, वो cross section area A, तो जितनी current जा रही है per unit area, I upon A, उसको current density बोलते हैं, क्या बोलते हैं current density, J is equal to I upon A, तो current density, मैं लिखे नहीं रहा हूँ, ऐसे discuss कर लेते हैं, खाली, current density J is equal to I upon A, बताओ और क्या होई dimension, तो कोई भी dimension याद नहीं रिखनी भेया, only thing you have to do is just remember the basic equation, basic formula और on the basis of that formula, on the basis of that equation you can derive dimension of any quantity but still we are doing for all quantities, class 11, class 12 में जितनी quantities की जरुद पढ़ती हैं still मैं सब की dimension निकलवा रहा हूँ just for the mere fact की एक बार हमारी practice हो जाएगी और दूसरी चीज है कि हमें जरुद पढ़ेगी dimensional analysis के question करने में जो आज मैं हर आलत में खतम करके रहूँगा, सब कुछ कराऊँगा तो current density बताओ क्या होई J is equal to I upon A, I को मैंने रखा A नीचे area A रखा L square तो A upon L square, ये L square उपर पहुंच जाएगा और कौन कौन सी quantity बची, conductivity होगी, permittivity पहले करा दिया था conductance, one upon resistance और हम लोगों को ने current density अभी कर ली electrical power, पावर पे आते हैं electrical power, एक electrical source है cell, battery, कुछ भी वो कितनी energy दे रहा है per unit time वो उसका electrical power है बट एक बाब बताओ, electrical power, mechanical power mechanics में भी power करते हैं हम लोग, work done per unit time यहाँ पे electrical power कर रहा है तो क्या power का context बचल जाएगा तो क्या power as a nature quantity भी बचल जाएगी अब इसे energy है क्या electrical energy, magnetic energy, heat energy, light energy अलग-अलग type की चीजे हैं बोलो क्या electrical energy, magnetic energy, energy different types के energy के forms चुरूँ vary करते रहते हैं बट energy बदलने से क्या nature बदल जाएगा और nature नहीं बदलेगा तो क्या नहीं बदलेगा nature नहीं बदलेगी तो dimension नहीं बदलेगी nature नहीं बदलेगा तो क्या नहीं बदलेगा dimension यह बहुत बड़ी important चीज है भाई, tor की भी dimension ml2, t-2 होती है Energy give dimension ability minus two होती है बट energy को Joule में लिखते है Tor को कभी Joule में लिखते है है की नहीं तो dimension quantity का nature होता है dimension quantity का nature है तो मैं क्या बताने की कोसिस कर रहा हूँ मैं ये बताने की कोसिस कर रहा हूँ कि nature आपका power चाहे electrical power हो चाहे mechanical power हो पावर का नेचर हाजगे एक ही जैसा है, और अगर पावर का नेचर हाजगे एक ही जैसा है, तो जो mechanical power की dimension होती थी वह electrical power की होगी, क्या होती थी mechanical power, work done upon time, ml2t-2 upon t, t उपर आगे तो ml2t-3, power कहीं पे भी आएगा, कहीं पे भी, पावर कहीं भे भी आए electrical power, mechanical power सबकी dimension, work done upon time energy upon time, ml2 t-2 upon t, ml2 t-3 होगी electrical power, ml2 t-3 mechanical power भी यह होता ml2 t-3 power की dimension है ml2 t-3, यह लिख बात है कि power का formula आप बोलो p is equal to vi से क्यों नहीं करके देख रहे अरे करनिक जो होती ही किया है यार वो तो बिकार में अपना सरफ होड़ना है बढ़ करना चाहो तो vi रखके देख लो आजाएगा भी vips equal to vi से कर लो चाए i square r से कर लो चाए i square r से कर लो electrical power के, अगर resistance की बात कर रहे हो तो v square r i square r भी होता है बढ़ कुछ भी लगा लो, यही आना है power का formula ml2t-3 आगे बढ़ते है electrical impedance impedance तो आम लोग कुछ alternating current में पहुँच गए ac के चेक्टर में पहुँच गए तो जो लोग 11 के हैं तो उनलोगों ने तो सुना भी नहीं होगा impedance बट जो लोग 12 कर चुके हैं या 12 में हैं उनलोगों पता होगा impedance impedance एक तरीकay से आप समझ सकते हैं कि अगर कोई ac circuit है जिसमें resistor भी है capacitor भी है, inductor भी है तो current के flow में जो overall opposition होता है resistance भी opposition पैदा करता है तो जो overall opposition होता है उसको हम बोलते हैं impedance overall opposition को क्या बोलते हैं impedance इसमें कोई देकत impedance क्या होता है तो impedance होता है current के flow में total opposition, बीच जीच में आप लाओं के comment चेक करता हूं इधर देखते हुए, मेरा computer इधर लगा हुआ है, तो impedance होता है current के flow में opposition तो wait current के flow में opposition resistance भी होता है तो एक तरिके हैं सब्सक्ते है कि resistance भी impedance type की quantity रेजिस्टेंस भी एक type का impedance ही और अगर resistance भी टाइप का impedance है तो similar nature दामेंशन भी same होगी जो resistance की dimension निकाआ ली थी भड़ी impedance की dimension back ओ resistance की निकाली थी वी upon i अभी जिस निकाली दित होदे पहले तो उसको दुवारा नहीं करेंगा Electrical Admittance Admittance, Impedance का Inverse होता है Admittance, Impedance का Inverse जैसे Conductivity और Resistivity एक दूसरे के Inverse होते हैं वैसे Admittance Admittance, Impedance का Inverse यानि कि Resistance का Inverse है Self Inductance Self Inductance पे आते हैं But Self Inductance से पहले और देख रहे हैं The Boardsman constant हो गया था E is equal to 3 by 2 KBT से बताया था Stephens constant हो गया था Coefficient of Friction Coefficient of Friction, यह नहीं होगा था Coefficient of Friction, कहां यह होता है जब Limiting Friction बताता है Limiting Friction, Static Friction की Maximum Value F is equal to Mu Sm तो इदर Friction Force, इदर Normally Action है Mu S आ रहा है, तो Mu S तो एक number होता है 0.2, 0.5 ऐसे तो दिया रहा है Mu Coefficient of Friction, number है Number Dimensionless होते है तो Coefficient of Friction Dimensionless Dialectic caution कर चुके है Dimensionless Planck caution is equal to H0 Refractive Index कल ही बताया था क्या होता, Speed of Light in Vacuum कि बड़ेबर Speed of Light in Medium Low type की Speed के ratio, Dimensionless Focal Length, L की Power 1 Power of a Lens Power of a Lens Power क्या होता है किसी भी Lens की Power क्या होती है 1 upon F 1 upon L L minus 1 Wave number Wave number ऐसे समखलों की Frequency Wave number Frequency वैसे तो formula होता K is equal to 2 Pi by Lambda तो 1 upon Length 1 upon Length L की Power minus 1 तो बचा खाली किया इसमें इस पूरे जो टेबल बनी होई है इसमें एक Inductance बचा तो अभी Inductance कर लेते हैं तो पहले तो मुझे यह बताओ Inductance बताए सबको Inductance निकालने के लिए कौन सा formula लगा है बताओ जैसे resistor का resistance capacitor का capacitance inductor का inductance एक quantity है जो उसको बताएगा कि क्या तो inductor कहां यूज होता है inductor होता है current carrying coil जग current इन से pass करती है तो current की वज़े से magnetic field आती है imagine करो एक solenoid है बता रहा हूँ Inductance बताने जा रहा हूँ और inductance पहा नहीं रहा हूँ खाली inductance का dimensional formula निकाल ला हूँ ठेक कोई किसी को कोई doubt अभी तक नहीं inductor का खाली inductance का basic formula निकाल दा हूँ क्या करो एक solenoid coil imaging करो solenoid coil solenoid coil में current pass जब करती है तो इसमें current की वज़े से magnetic field आती है magnetic field आती है तो जब current घटाते बढ़ाते हैं तो magnetic field करती बढ़ती है जब यह magnetic field घटी बढ़ती है तो magnetic flux घटा बढ़ता है magnetic flux इसे पास करने वाला magnetic flux और जब magnetic flux change होता है तो law of electromagnetic induction says there will be induced EMF current के change होने से EMF induced होता है और उस EMF का formula होता है LDI by dt अब यह मत बोलना minus LDI by dt minus sign का यहाँ dimension में कोई काम नहीं इसलिए मैंने जान बुझके नहीं लिखा इसको बोलते हैं induced EMF और इस law को बोलते हैं Faraday's law Faraday's law of electromagnetic induction किसे को कोई doubt अभी तक Rissi case Harigase Harigase Rathor सकुंतला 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 अभी तकूर कोई doubt और किसे को कोई doubt नहीं तो मैंने क्या बता है कि किसी भी coil में इस टाइब की coils को inductor coils कहते हैं इनमें अगर current change करो तो इनमें EMF induced हो जाता है electromeric induction के फिनोमना से और E is equal to LDI by DT is the governing equation इसमें E है induced 3MF D I by DT है D I मतलब current में change DT है time और L है inductance तो E is equal to LDI by DT अब E is equal to LDI by DT में E EMF है तो यह potential difference की dimension रखेगा Wogden per unit charge मैंने बता है ना potential difference V कभी याद नहीं रखना है मुझे भी नहीं याद है तो क्या करता हूँ मैं मैं यह आ रखता हूँ कि V potential difference work done period charge है work done लिखता हूँ ML2D minus 2 charge AT लिख देता हूँ L निकालना है ठेक D I by DT O पर ampere नीचे time T करते हैं L यहाँ पे length नहीं है याद आखना इस self inductance है तो self inductance L की dimension क्या बन जाएगी L is equal to M और तो कहीं आने रहा L यह length वाला है और कहीं नहीं L2 T T की power minus 2 यह T इस T से cut गया यह भी time था यह भी time था तो बच्चा T minus 2 और क्या बच्चा A तो A यहाँ पे नीचे A square उपर आएगा तो A minus 2 A minus 2 तो coefficient of self inductance एक और होता है coefficient of mutual inductance वो तो inductance में करेंगे क्या दोनों में difference होता है एक ही coil है तो self inductance एक coil की वे से दूसरे में देखते है तो mutual inductance पर अभी हमारे कैसी काम का नहीं है चाह self inductance हो चाह mutual inductance हो dimension दोनों की यही होती है same होती है ML2 T minus 2 A minus 2 तो I think हम लोगों ने inductance भी निकाल लिया तो अब उस table पर वापस आते हैं कोई बचा क्या सारी हो चुकी है बड़ इस्टिल कुछ कुछ छोड़ी छोड़ी चीज़े रह गई है जो मैं class में पढ़ाता हूँ और मैं बिलकुल नहीं चाहता कि मैं जो class में पढ़ाता हूँ यहाँ पर YouTube के lectures में मिस हो जैसी मैंने class में अपनी जो physical class थी वहाँ पढ़ाया था बिलकुल चाहता हूँ कि यहाँ पर भी वैसी class हो किसी का कोई भी miss ना हो कोई भी point में सना हो अगर आपने video देख लो तो आपको कहीं और class करने की जुरूवत ना हो वहाँ भव्या पाध्या है विच इट सर भव्या इट सर भव्या इट सुट फोकस ओंदा class and not on which IIT but why you are talking about which IIT you are talking about my IIT okay I graduated from IIT BHU 2007 civil engineering and let's focus on the work itself तो हम लोग focus करते हैं work पे हम लोग focus कर रहे हैं dimensions निकालने पे और यह मैंने class के pick आपको share की है जहां पे हम लोग ने dimension निकाल ली थी तो obviously हम बहुत सारी quantities निकाल चुके हैं तो हम repeat नहीं करेंगे तो हम सिर्फ इतना करेंगे कि check कर लेंगे cross check कर लेंगे एक बार कि कोई रह तो नहीं गही है और जो जो रह गही है उसलिए कुछ रह गही है इसलिए मैंने कर चुके हैं acceleration LTA-2 force MLTA-2 done यहां तक किसी को कोई दिकत हरी केस प्रजापदी सर आपकी class की timing कितने बचेस हरी केस सी अभी तो lockdown चल ला है तो मेरी physical class तो अभी नहीं हो रही है और जो यहां पर online classes होती इनकी कोई fixed timing नहीं होती तो मैं क्या करता हूँ जो भी live class होती उसका एक अगर आप चैनल subscribe कर लोगो तो reminder मिल जाएगा तो आप just subscribe कर लो और वो जो भी live class होती उसकी timing में लिग देता starting from this moment या जो भी time हो मैं advance में बता तो आप अगर वो subscribe कर लोगो तो reminder आपके पास पहुंच जाएगा, bell icon दबाते ना वो आपके पास पहुंच जाएगा, it's not a problem, let's move on to the next quantity, linear momentum, linear momentum, p is equal to mb, mlt-1, kinetic energy, half mb square, cut चुके है, ml2t-2, gravitational potential energy, mgH, कोई भी energy हो, ml2t-2, theta, omega, plain angle, solid angle, sin theta, cos theta, angle भी dimensionless, चाएगो plane angle भी, solid angle हो, trigonometric ratios, sin theta, cos theta, 10 theta, cos theta, sec theta, cos sec theta, sub dimensionless, सब ratio होते है, sin trigonometric ratio dimensionless, powers, dimensionless, inverse function, inverse trigonometric function हो सकता है, भी discussion में कहीं पर miss कर गया हो, but inverse trigonometric function भी dimensionless होते है, sin inverse half, 30 degree, inverse function क्या होते है, angle होते है, जब हम sin inverse half 30 degree बोलने हैं तो हम क्या बोलने हैं कि sin 30 की value half होती है sin 30 is equal to half इससु को लुटा कर के लिख दो sin inverse half is equal to 30 degree तो inverse function अंगिल बताते हैं तो inverse function अंगिल बताते हैं अंगिल dimensionless होते हैं तो inverse function भी dimensionless exponential function कौन से function एक्सपोनेंशल function e to the power x dimensionless e to the power x, dimensionalness कुछ यह भी number है, Euler's number 2.718 कुछ value होती है, तो बाई, number के ओपर कुछ power चड़ा भी, दो को दब भी number आएगा तो exponential function b, dimensionalness ठेक, next अगर कोई भी ratio pure ratio, pure ratio मैंने बताया से न, relative density refractive index magnification, similar type की quantities के ratio, efficiency यह similar type की quantities के जो ratio होते हैं dimensionalness होते हैं, pure ratio dimensionalness log x, logarithmic function logathmic function, obviously dimensionalness, log x dimensionalness, angular velocity कराच चुकाऊं, delta theta upon delta t L t-1, t-1 velocity नहीं, L t-1 नहीं, angular velocity theta, dimensionalness, नीचे time t-1, angular acceleration t-2 frequency, 1 upon time period, t-1 torque, force into perpendicular distance, ml2 t-2, angular momentum m v r, m v r m v, l t-1 r l, ml2 t-1 ml2 t-1 moment of inertia, mr square ml square, r को l लिख दो, ml square impulse, impulse होता है change in momentum, impulse होता है change in momentum, मेरे साथ revise करते रहो अगर यह कर लोगे, तो महा dimensionalness और कहीं पढ़ने जोती नहीं पढ़ेगी, एक question पका चाहाँ जही हो चाहाँ नीट, इस chapter से कोशन तो आए गए ना, तो बोलो impulse, क्या होता, change in momentum, linear impulse change in linear momentum, change in linear momentum change in linear momentum, linear momentum की dimension रखेगा m v, ml t-1 angular impulse, change in angular momentum angular momentum, angular momentum, m v r m, v, l t-1 r l, ml2 t-1 next, मैंने एक चीज़ बिताए थी class में यहां बतादू, similar nature की quantities की dimension सेहीं होती है all forces, tension हो, normal action, friction सब ml t-2 रखोगे सारी energy, kinetic, potential, friction sorry, kinetic, potential elastic, light sound, heat, सारी energy की dimension, electromagnetic, सब की dimension ml2 t-2, लेकिन अगर nature, मैंने बोला, similar nature का dimension same है, बत क्या dimension same है, तो nature भी same होगा, देखो similar nature में, dimension same, this statement is true, but if dimension is same, then nature must be same, ना torque की भी dimension, ml2 t-2 है energy की भी dimension, ml2 t-2 है इनके dimension same है, बट इनका nature same, नहीं है, तो यह चीज़ बतानी थी elastic potential energy, spring वाली spring की elastic potential energy, spring को x, अगर तुम खीचो, stretch करो या x compress करो, x उसमें change in length हो, तो spring force होता है f is equal to kx spring force f is equal to kx तो जब हम उसके against खीचते हैं spring को, या compress करते है natural length से, तो spring में potential energy आती, elastic potential energy कितनी होती elastic potential energy half kx square k क्या होता है, spring constant कैसे निकाल दो कि dimension k की? f is equal to kx है, k is equal to f upon x कर दो, mlt minus 2 upon l कर दो, l scale कर जाएगा, mt minus 2 spring constant की dimension क्या होती है mt minus 2, तो half kx square अगर हम रख दे half, की कोई dimension नहीं k रख दे mt minus 2 x square में रख दे l square तो, mt minus 2 into l square तो ml2 t minus 2 आतो गया elastic potential energy हो, चाहे दुनिया की कोई energy हो, dimension तो यही आनी है ml2 t minus 2 f is equal to kx k spring question बता दिया mt minus 2, power work done per unit time, energy per unit time ml2 t minus 2 upon t ml2 t minus 3 energy per unit volume energy density quantity, energy density energy density क्या होती है density होती है mass upon volume mass density होती है, energy density energy per unit volume charge density क्या होती charge point volume energy density energy density energy density energy density energy density energy density अगर किसी ने पर रखाओ energy per unit volume half into stress into strain elastic potential energy per unit volume energy density होती है energy per unit volume liquid अगर किसी ने पढ़ा होगा mechanical probability of fluids तो वहां पर पढ़ा होगा knowledge equation p plus half rho v square plus rho h is equal to constant p plus half rho v square plus rho h is equal to constant यह term क्या बताते है है यह सब term क्या बताते है यह सब term बताते है energy per unit volume pressure b energy per unit volume half rho v square कैसे बना half rho v square half mv square होता ह half mv square kindic energy उसने volume से divide का तो mass upon volume density बन गया half rho v square energy per unit volume energy density है energy density यहाँ पे भी है और बताता हो energy density के example अगर 12 की physics पर रखी हो तो आप में पढ़ा होगा half epsilon not e square bhavya have you heard about half epsilon not e square term half epsilon not e square कहाँ पे यूज होता है capacitor में energy half cv square capacitor के volume से divide कर दो half epsilon not e square energy density energy per unit volume जाद है कुछ energy density और energy per unit volume कहीं पे भी electric field हो तो electric field की energy density half epsilon not e square होती है कहीं पे भी electric field पचेंटो space में तो वहाँ पे per unit volume में जो energy होती है वह half epsilon not e square होती है और कहीं पे भी magnetic field हो तो वहाँ पे कितनी होती है बताओ भाई comment करके कहीं पे magnetic field हो तो energy density किसी ने पढ़ ला खाओ 12 key physics magnetic field की energy density बताओ magnetic field की energy density नहीं बताओगे magnetic field की energy density होती है b square upon 2 mu not electric field की energy density होती half epsilon not e square magnetic field की energy density होती b square by 2 mu not e सारे energy density की टब में बता क्यों रहाँ इसलिए बता रहाँ भाईया की half epsilon not e square पूछे तब भी b square by 2 mu not पूछे तब भी half into stress into strain पूछे तब भी burn knowledge equation का कोई भी टर्म पूछे p पूछे, half rhoi square पूछे, rhoi h पूछे तब भी energy per unit volume करना है तुमको फर्क ही नहीं पड़ता half epsilon not e square गंटा फर्क पड़ता है तुमको करना क्या है? energy ml2 t-2 volume l3 से divide कर दो t-2 को l3 से divide कर दो तो यह आजाएगा ml-1 t-2 यह देखो ml-1 t-2 energy density pressure की भी dimension ही half rhoi square की भी, rhoi h half stress into strain की भी ही half epsilon not e square की भी ही half epsilon not e square बार बार इसलिए बोला हूँ तो कि यह पूछा गया है question जही नहीं टेम्स अज़ेकर पूछा गया है half epsilon not e square term की dimension बताओ तो जो बेफकूफ लोग होते हैं वो क्या करते हैं epsilon not निकालने लगते हैं e निकालने लगते हैं और उनके time लग जाता है यह इतना करने के ही नहीं half epsilon not e square है क्या energy density energy ml2 t-2 volume l3 से divide कर दो ml-1 t-2 हो गया चेक यह question j unit में बूचा गया है आगे बढ़ते हैं यह दो को मैने class में बता था half into stress into strain p half rho v square rho g h b square by 2 minority सब energy density हैं फिर intensity of energy energy per unit area per unit time तो करा चुका हूँ energy ml2 t-2 area l square time t तो यह आजागा mt-3 universal gravitational constant f is equal to gm1 m2 by r square universal gravitational constant f is equal to gm1 by r square g sin निकाल लो यह निकाल चुका हूँ मैं इस्टिल m-1 l3 t-2 कोई मुझसे coefficient of viscosity पोच रहा था हरी case I think तुम पोच रहते तो तब मैंने ऐसे थोड़ी के लिए बता दिया था देख लो भई हरी case coefficient of viscosity f is equal to 6 pi 8r और भी मैंने बताया था Stokes law f ml t-2 6 pi कुछ है नहीं r को रखो l velocity रखो l t-1 तो यह solve कर लोग ही आ जाएगा ml-1 t-1 coefficient of viscosity की dimension ml-1 t-1 कैसे निकाला f is equal to 6 pi 8rv से निकालो सबसे बढ़िया है वसे एक और formula होता है coefficient of viscosity निकालने के लिए f is equal to eta a delta v upon delta x उससे भी निकाल सकते हो बट बैटर यह कि f is equal to 6 pi 8rv से निकालो Plank constant e is equal to h0 e is equal to h0 e is equal to h0 से निकालो h is equal to e by no e energy no frequency frequency t-1 ml2 t-1 आ गया stress, stain, modulus of elasticity coefficient of viscosity सब बता चुकाऊं चलो अगले में आते हैं कोई बच्ची तो नहीं specific heat capacity बताया हुआ है latent heat बताया हुआ है thermal connectivity कर दिया sigma stiffness constant हो गया winds constant हो गया solar constant रह गया solar constant करा देते हैं solar constant होता है sun से जब earth में energy आती है तो obviously solar radiation earth की surface में हज़ेगे एक जैसा नहीं पहुंसता कहीं काम कहीं ज्यादा कहीं किसी एक point पे एक जैसा भी तो नहीं रहता day पे कुछ और है night पे कुछ और है time to time season to season change होता है solar constant होता है average radiation received on earth average radiation energy of sun received on earth per unit area per unit time solar radiation sorry solar constant solar radiation received on earth per unit area per unit time तो ऊपर तो देखो solar radiation की energy है ml2t-2 नीचे area है l square और time है या निचे t तो ml2t-2 upon l square t energy per unit area per unit time l square से l square कर गया mt-3 यह आगे हमारा solar constant solar constant की वैसे value की यहां कोई जरुवत नहीं हम तो dimension निकाले बड़ बता दे तो 1360 watt per meter square 1.4 अगर round off कर दे तो 1.4 kilowatt per meter square तुमसे कोई पूचे बाई संसे तो energy आती रहती है से में कितनी energy आती रहती है sun से अर्थ की surface पे तो आप बोलोगे 1.4 kilowatt per meter square on average energy आती रहती है यह होता है solar constant यह constant है मतब क्योंकि average है तो average में तो equator, poles, day, timing, season इन सबका average निकालने के बाद यह है 1360 1300 watt per meter square solar constant तभी तो constant है क्योंकि average value है अगला पड़ते है PV is equal to nRT universal gas constant PV is equal to nRT universal gas constant कैसे निकाल दोगे तो R is equal to PV upon nT pressure पता है, volume पता है N number of moles, T a temperature और यह में निकाला था ML to T minus 2, mol minus 1 K minus 1, universal gas constant Boltzman constant Boltzman constant मैंने बताया था energy is equal to 3 by 2 kBT से कर लो Phase, phase एक term इसकी dimension phase, phase angle होता है तो angle dimensionless होता है तो phase भी dimensionless परसान नहीं हो रहा है यह दो को एक question लिखिए y is equal to a sin omega T कोई बता सकता है इसमें phase क्या है y is equal to a sin omega T sinusoidal function लिखा हुआ, sin का function, cos का function sinusoidal लिखा हुआ तो y is equal to a sin omega T में यह चीज phase है यह चीज phase है, omega T y is equal to a sin omega T plus phi y is equal to a sin omega T plus minus kx plus minus y कई type से आपको equation मिल सकती है तो sin के भीतर जो लिखा रहता है bracket में वो जो angle है sin की भीतर क्या लिखा होगा, sin 30, sin 60, sin 90 angle ही तो लिखा होगा, तो जो अंदर लिखा होता हो, phase होता है, और phase angle dimensionless होता है तो अंदर जो भी, omega T भी dimensionless है, omega T plus 5 भी dimensionless है, omega T plus minus kx plus minus 5 भी dimensionless आगे बढ़ते है charge, q is equal to it A की पावर 1, T की पावर 1, A to the power 1 T to the power 1 electric field, force upon charge flux, electric field into area epsilon, epsilon not, epsilon r यह अभी मैंने पिछली वीडियो में कर रहा था epsilon r, relative permittivity dimensionless epsilon r के दो नाम है, relative permittivity dialectic constant, number होता है, कितने से 1 से infinity, dialectic constant 1 किसके लिए होता है, air के लिए infinity किसके लिए होता है, metal के लिए number होता है, dimensionless epsilon, epsilon not कैसे निकालोगे, Coulomb's loss है f is equal to 1 upon 4 pi epsilon not f is equal to 1 upon 4 pi epsilon not, q1, q2 upon r square, तो epsilon not निकाल सकतो यहां से, force ले लो, r square ले लो, divided by q1, q2 कर लो, dimension निकल लाएगी next move करते है, electric potential तो electric potential work done per unit charge, या potential energy per unit charge उपर रखो, work yeah energy ml2 t-2, नीचे रखो charge at, a to the power 1 t to the power 1, तो potential की dimension निकल लाएगी, capacitance q is equal to cv, सिर्फ आपको governing equation याद रखनी है, capacitance का dimension थोई न रखते फिर होगे q is equal to cv में q रखो at, v potential रखो work done per unit charge को potential की dimension निकल रहेगी इलकुल नहीं याद रहेगी तो v रखो, q रखो, c निकल आएगा आगे बढ़ते हैं, resistance, v is equal to ir mu, mobility यह भई, मैं बूड के लिए भूल गया था, mobility तो आप लोगों को electrical mobility की dimension पूँची ही पूँची आती है what is the dimension of electric mobility mobility होती ही गया है जब हम किसी conductor में current establish करते हैं जब हम किसी conductor में current establish करते हैं तो current establish करने का मतलब होता है कि electron collide करके एक दूसरे से neighboring electron से टकरा टकरा के चलने लगए तो electron एक on average velocity acquire कर लेते हैं battery हमने जिदर लगाई है, current जिदर जारी उसका पूजिट डारेक्शन में electronic average velocity acquire कर लेते हैं जिसको बोलते है drift velocity कहां से आती है तो electron चले क्योंकि battery लगी potential difference तो electric field electric field लगाई force तो कहीं न कहीं जो battery की वेजे से potential difference से जो electric field आ रही वही electron को चलाती है, वही electron को drift velocity देती है ना battery होती है ना source होता है तो electron drift भी ना करता तो drift velocity per unit electric field होती है drift velocity per unit applied electric field वह electron की mobility कहलाती है drift velocity per unit electric field वह electron की mobility कहलाती है drift velocity per unit electric field, electron की mobility कहलाती है, तो mobility को mu से denote करते हैं और mu कैसे नकालेंगे तो electric mobility mu क्या होती है drift velocity vd से लिख दे हैं पर unit electric field e से लिख दे हैं अब आप बुलो electric field याद तो होगी नहीं मुझे नहीं याद है मैं कितनी बार पड़ा चुका हूँ तो आपको भी याद नहीं और आपको याद करने की जरूद भी नहीं रटनी लगोगो तो भी तो गबड होने लगेगी रटना बिलकुल नहीं समझ के करना है तो electric field की dimension basic से क्या होती force upon charge ये रखा force मैंने ml t-2 upon charge ये t ये राय ये t उपर देखो कुछ भी याद रखने है जिरूद नहीं सीधे अब निकाल लेते dimension m-1 और तो कहीं आ नहीं रहा है m खता ल से ये कटा l और कहीं l आ नहीं रहा है t की power minus 1 t की power plus 1 से कड़ गया t की power plus 2 और a की power 1 m-1 t की power plus 2 e to the power 1 ये m लोगों ने निकाल ली electrical mobility ठेक electrical mobility सीख गए आगे बढ़े वीडिया पॉन ही करके नेक्स आते magnetic field magnetic field ये तो अभी तक डिसकसी नहीं करी थी भाई magnetic field तो कैसे निकालो कि magnetic field law and force सबने सुना है charge को magnetic field में छोड़ दो तो magnetic field charge particle पे force लगाती है लॉरेंज force provided की charge particle rest में ना हो चला हो और सबसे अच्छा तो magnetic field के perpendicular चला हो बढ़ अगर magnetic field के perpendicular ना चला हो तो हम उसका perpendicular component लेते हैं और क्या formula लगाते हैं तो देखो लॉरेंज force का formula होता है f is equal to qvb लॉरेंज force का formula होता है f is equal to qvb वैसे ज्यादा अच्छा है f is equal to qvb sin theta बढ़ मैं sin theta cos theta अभी dimensional analysis में ignore कर सकता हूँ क्योंकि sin theta cos theta अभी dimensional analysis होते हैं कोई फ़र्क नहीं पड़ता तो हमें b चाहिए magnetic field की dimension निकालना बढ़ी magnetic field b की अगर dimension पूछें तो कैसे निकाल दो गए तो f is equal to qvb sin theta f ml t minus 2 q charge at v velocity lt minus 1 b मुझे नहीं पता तो नहीं पता तो नहीं पता sin theta dimensionless b की dimension क्या ml t minus 2 divided by a t की power plus 1 t की power minus 1 से t की power 0 बन गया तो हड़ा दो l बच्चा l इदर लियाओ l से l कड़ गया तो कितना बच्चा m t minus 2 a minus 1 m t minus 2 a minus 1 यह याद करने के तब भी जो होतनी जो भी है answer वो irrelevant है relevant सिर्फ इतना है important सिर्फ इतना है कि आपको निकालना आना चाहिए आपको यह आदोना चाहिए कैसे निकाले f is equal to qvb से भी निकाल सकतो current carrying wire पे लगने वाले force f is equal to b i l sin theta से भी निकाल सकतो but I think lawrence force सबको पता होगा f is equal to qvb तो इसी से ही करना है ठेक आगे बढ़ते है magnetic field हो गया ठेक तो यह वाला page done और कौन सा बचा है और कौन सी dimension बची है तो एक और है b is equal to mu naught i by 2r से mu naught permittivity जैसे हम लोगों निकाला था permeability निकालते है permeability mu naught की dimension निकालते है इसके लिए मैं अलग से page ले लेता हूँ नहीं page में करते है यहां तक कोई दिकत किसी को नहीं कोई दिकत नहीं चलो आगे बढ़ते है मैं बता रहा था जैसे electric field की जब बात करते है तो वहां पर term आता है epsilon epsilon होता है permittivity वैसे ही जब हम magnetic field की बात करते है तो वहां आता है mu permeability electric field में permittivity होता है और magnetic field में permeability होता है तो कैसे निकालेंगे epsilon तो मैंने बता था Coulomb's law से निकालना epsilon permittivity Coulomb's law से निकालना f is equal to 1 upon 4 pi epsilon not q1 q2 by यार इसको है तो permeability कैसे से निकालोगे भी या permeability निकालने के लिए permeability निकालने के लिए magnetic field का formula लगाना जहां पर mu आता हो कहां पर आता है b is equal to mu not upon 4 pi ideal sin theta by r square b is equal to mu not upon 4 pi ideal sin theta by r square तो इसमें b निकाल लो pi dl sin theta r square यह सब पता है तो mu निकाल आएगा एक तो यह तरीका है बता रहा हो तरीके तुमको जो सबसे अच्छा लगे वो लगा ले ना और कोई तरीका है क्या बिलकुल ले और कहां आता है mu जहां जहां mu आता हो मैं बता देता हूं option देता हूं एक current carrying circular loop तो उसके center पे field होती है b is equal to mu not i upon 2r mu not i upon 2r current carrying circular loop के center पे magnetic field current carrying circular loop के center पे magnetic field कितनी होती है b is equal to mu not i upon 2r current carrying circular loop के center पे magnetic field b is equal to mu not i by 2r और अगर straight wire हो तो कितनी तो straight wire की वज़ेसे होती है अगर d distance हो mu not upon 2pi i by d तो अब और भी है magnetic field के formula है और भी है बहुत तरीकें करने के बट इनमें से कोई एक लगा लेते हैं इतना सुम्हें आएगा हो कि bio-sever law से ज़्यादा अच्छा है कि हम लोग ampere slow लगा ले integral b dot d and mu not i उससे भी निकल आएगा बहुत easily mu not का या यह circular loop ओला formula यूज कर ले b अब फिर भाई b बी आ गया b की dimension या तो हम अभी जो निकाली थी वो यूज कर ले या तो हम फिर भाई बात है b में याद तो होगा नहीं तो basic से derive करो भाया basic से बिलकुल basic से जैसे ही b बोला तो तो तुम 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 दिर्वाक में लाना f is equal to qvb तो b क्या लिखेंगे f upon qv mu not मुझे चाहिए i ampere upon 2 की कोई dimension नहीं r की dimension होगी length होगी अब निकाल ले mu not last step force को लिखा mlt-2 force को लिखा mlt-2 qv q लिखा charge 80 v की velocity lt-1 r length है उपर आ गया i current ampere नीचे आ गया solve कर लेते हैं last step बचाये खाले m length l की power 1 l की power 1 जोड़के l की power 2 पड़ एक l कड़ गया तो l की power 1 ml 1 t की power minus 2 t की power plus 1 minus 1 कड़ गया तो t की power minus 2 a a की power 1 a की power 1 a की power 2 नीचे उपर आ गया तो minus 2 यह हमारा आ गया mu naught permeability की dimension mu पूँचे permeability absolute mu naught permeability of free space या vacuum तो दोनों की dimension एकी है और अगर mu r पूँचे relative permeability तो वो dimensionless होता है और उससे मिलता जोलता एक और में relative permeability susceptibility susceptibility भी एक number होता है वो भी dimensionless होता है relative permeability वो भी dimensionless होती है a minus 2 a minus 2 तो I think permeability वाला part done तो मिला लेते हैं वही क्या क्या हो गया b हो गया mu naught हो गया mu r हो गया काही susceptibility susceptibility मैंने बता दिया number होता है काही dimensionless होता है susceptibility हो गया dimensionless ठीक आगे बढ़े यहां तक हो दिकत नहीं तो हम लोग आगे बढ़ते है dipole moment करा दिया था charge into length तो charge 80 length a to the power 1 t to the power 1 a to the power 1 magnetic dipole moment magnetic dipole moment की dimension magnetic dipole moment क्या होता है तो magnetic dipole moment कोई भी magnet होगा तो उसकी strength कैसे देखोगे कोई भी magnet होगा तो उसकी strength देखने के लिए कोई तरीका तो हो चाहिए तो magnetic dipole moment анные की strength देखने का तरीका होता magnetic dipole moment बार Magnet का Pol Sah ainda current carrying कोई loop है कोई loop है यहीक Duke current carrying a earth rectangular loop current ऐख से जा रही है anti clock clock कुछ जैसे loop में चल लगी है तो इसका होता है NIA number of tons into current into area, magnetic dipole moment तो M is equal to NIA, number of tons current area magnetic dipole moment की बात कर रहे थे number of tons number is dimensionless, current A area L square, तो यह आगया magnetic dipole moment A L square, A to the power 1 L to the power 2 A to the power 1 L to the power 2, किसकी dimension हो गई? magnetic dipole moment की dimension तो we are done with magnetic dipole moment magnetic flux magnetic flux, electric flux भी निकाला था magnetic flux, बदेको होता flux चाहे electric हो चाहे magic हो number of field lines का ही indicator होता है, जैसे माल लो मेरे पास कोई surface है और यह surface इस तरीके से और field lines इसको hit करते हुए जा रहे है, across, ऐसे heat करते हुए चलिए, जितनी field lines ऐसे इसको across heat करते हुए नॉर्मली चली आती है और number of field lines को flux बोलते है electric flux, E into A अगे angle बनना हो तो यह cos theta E dot A magnetic flux B into A, B medi field BA cos theta या B dot A, तो magnetic flux B into A, B अभी निकाला था, F upon QV A area L square, रख दोगे तो mediflux आजाएगा ML2 T minus 2 A minus 1, आगे बढ़ते हैं self inductance, mutual inductance अभी तो निकाला था, self inductance mutual inductance, self inductance mutual inductance निकालने का मैंने आपको faraday's law बताया था, E is equal to LDI by DT उससे बताया था, E is equal to LDI by DT एक और तरीका है एक और तरीका है self inductance और mutual inductance निकालने का self inductance और mutual inductance निकालने का ज़्यादा आसान तरीका एक है LDI by DT, MDI by DT से कर लो, और दूसा तरीका है कि देखो, inductor करते क्या है capacitor क्या करते हैं inductor हो चाहे capacitor हो दोनो energy storage devices होते हैं जाहे inductor हो चाहे capacitor हो inductor और capacitor दोनो energy storage devices होते हैं energy store करते हैं capacitor पर जब हम कुछ voltage लगाते हैं V तो capacitor store करता है half CV square inductor में जब हम कुछ current pass कराते हैं I तो inductor में energy होती half LI square L जहाँ पे उसका inductance है तो half CV square, half LI square match कर रहा है, और सही बाते match करना भी चाहिए identical type की चीज़े है half CV square, half LI square दोनो energy तो half LI square, E is equal to half LI square मैं क्या बोल ला हूँ कि inductance L अगर तुमको निकालना हो inductance L की dimension निकालनी हो तो लंबा तरीका यह है कि तुम लिको EMF E is equal to L di by dt इसमें EMF निकालो, potential difference निकालो work done per root charge, तो लंबा पड़ेगा जादे असान तरीका है तुम यह लिकालो, कि मैं बोल ला हूँ कि inductor की बेतर energy half LI square होती है जहाँ पर I current हो, यह बड़ा असान है तो कि energy की dimension सब को याद रहती है half की को dimension ही नहीं तो आपको self inductance की dimension क्या बनी? energy, self inductance को मैं काम गता हूँ self inductance ही लिख देता हूँ, ताकि length वाले L से confusion हो, तो self inductance L की dimension क्या बनी? energy, ml2 t-2 half dimension लेसे, I square I अधर आ गया, I current A square इसको उपर ले आउते बन जाएगा ml2 t-2 a-2 ml2 t-2 a-2 यह हो गए inductor के inductance की dimension ml2 t-2 a-2, inductor का inductance आ गया, तो यह ज़्यादा बड़ा तरीका है बताओ, E is equal to LDI by DT, और E is equal to E, वहाँ पे EMF है और यह energy, half LI square, बैटर कौन सा तरीका हुआ E is equal to energy is equal to half LI square इससे ज़्यादा आजली निकाल सकते हैं inductor के dimension आगे जलते हैं कोई बच्ची और कोई सारी दुका डाली भाई, हम लोगोंने सारी निप्टा डाली हैं, अल्मोस्ट लेकिन अभी भी बच्ची हैं, अभी भी बच्ची हैं dimension हम लोग किसकी निकालने हैं, सारी कर रहे हैं महरा थन अभी तो है, सारी XL, XC, Z क्या है? Z है impedance XL है inductive reactance XC है capacitive reactance सबके सब R, resistance, जैसे ही होते हैं सबके सब resistance के nature के हैं और nature अगर सेम हैं, तो dimension भी सेम होगी R कैसे निकालोगे? Ohms log, V upon I पताने ही जरूत नहीं अच्छा, LC circuit, LC oscillation अगर पढ़ा हो, तो LC oscillation की frequency का formula होता है oscillation frequency, resonance frequency 1 upon 2 pi under root LC frequency का formula, 1 upon 2 pi under root LC, यह इसलिए बोलना हूँ क्योंकि अक्सर एक dimension पूछी ही आती है अक्सर dimension of LC यह अक्सर मूची ही आती है LC, L यहाँ पे inductance है C capacitance है तो एक तरीका है बेवकूफी वाला क्या है तरीका बेवकूफी वाला? L की dimension निकालो लंबे चौने तरीके से C की dimension निकालो लंबे चौने तरीके से फिर LC की dimension दोनों को multiply कर दो बेवकूफ कितना लंबा करने का time कहा होता? J means वो NEET में NEET में 45 question 45 minute, 1 question पढ़ना भी है, mark भी करना है, solve भी करना है J में question J में तो चलो time तब भी बढ़ गया है 25 question, 25, 25, 25 3 गंटे 25 question, 1 गंटे 25 question, 60 minute में बड़ कम्पूटर भी तो रहता है scroll, scroll करो और read करो J में तो थोड़ा option भी थोड़ा सा तगी रहते है तो time नहीं है भाई तो आसान तरीका क्या है LC की dimension निकालने का आसान तरीका यह है भाया कि frequency का formula याद रखो 1 upon 2 pi under root LC formula को भी लगा लो dimension तो same ही आनी है LOC अलग लग निकाल की multiply करो तब भी वही आनी है चाहा formula से कलो तब भी वही आनी है तो इसमें कहे दो को 1 upon 2 pi तो number है तो dimension है नहीं कुछ frequency t-1 होता है 1 upon 2 pi की कुछ है नहीं तो 1 upon under root LC आ गया अगर 1 upon under root LC आ गया तो root LC उपर ले आओ तो 1 upon T minus 20 बन जाएगा तो LC की dimension हो जाएगी भईया square कर लो तो LC की dimension हो गई T square LC की dimension हो गई T square time का square यह LC की dimension निकालने का तरीका shortcut तरीका long cut है LOC अलग निकालो LC की dimension T square class में पढ़ाता हूँ about detail में पढ़ाता हूँ और बोलता भी हो LC जब भी निकालने की बारी आए तो 1 upon 2 by under root LC से करो आगे बढ़ते हैं time constant how can I miss this thing man time constant की dimension क्या होता है time constant तो जुन लोग उन्हें अच्छे से पढ़ा होगा detail में पढ़ा होगा उन्हीं को पता होगा अरपित बव्या हरीकेश एंड सकुंदला राथ राथाओड have you heard about time constant time constant क्या होता है RC circuit RL circuit LR circuit भी बोल सकते हैं resistance capacitance mixed circuit resistance inductance inductive circuits इन circuits में time constant वो time होता है जिसमें अगर हम charge को build up करा रहे हैं RC में current को build up करा रहे हैं RL में 63% of the maximum charge या 63% of the maximum current तक पहुंचने का time time constant क्यालाता है तो वो जो time constant होता हो एक time का time time भी तो है time interval है और time interval है तो टीकी power 1 होना चाहिए तो नाम चाहिए जितना भी बढ़ा बोल दो time constant हो 63% charging RL circuit, RC circuit आगको सिर्फ इतना करना यह time है तो टीकी power 1 लेखना है ठीक अच्छा formula बस ऐसे revision के लिए यह formula होता है RC circuit की charging का Q is equal to CV 1-E to the power minus T by RC discharging का formula होता है Q is equal to Q not E की power minus T by RC RL circuit में current की build-up का formula होता E by R 1-E की power minus T by L current की decay का formula होता E by R E की power minus T by L बढ़ इन सब formula से कोई मतलब नहीं है आपको सिर्फ इतना यहाद एकना है कि time constant time है तो time constant होता कितना है तो RC circuit का time constant होता है RC तो अगर आपसे dimension पूछे RC की ठीक है तो RC की dimension पूछे तो आपसे वो time constant की dimension पूछ रहा है और time constant जो होता है ताव वो T की power 1 का होगा RC is a time constant अच्छा, similar इसी तरीके से आपका जो है R by L sorry L by R RC की dimension पूछे T की power 1 L by R की dimension पूछे तो भी T की power 1 यह भी time constant है यह भी time constant है दोनो time constants है फिर से बोल लाओ आपको कई बार क्या होगा इस type से dimension पूछे जाएगी आपसे पूछा जाएगा बताओ dimension RC की L by R की LC की यह तीन अकसर आपसे dimension पूछे जाती है फिर बोल लाओ आपसे इन तीन quantities की dimension पूछे जाती है RC L by R और LC क्या करोगे LC अगर पूछें अगर आपसे LC पूछें तो आप यह formula लगाना F is equal to 1 upon 2 pi under root LC बेफकूफी मत करना कि L निकालो अलग यह निकालो अलग वो multiply करो यह formula T-1 frequency इसकी कुछ है नही under root LC तो under root हड़ गया T-2 under root हड़ गया 1 upon LC LC इदर लियाओ T-2 का inverse कर दो T-square LC कातम LC की dimensional की T-square अब आते हैं RC और L by R RC time constant होता है L by R time constant होता है RC एक circuit में capacitor और register लगे हो तो 63% charge के build-up होने के time को उस circuit का time constant कहते हैं tau से denote करते हैं value होती RC तो time होता है तो यह भी time की dimension लखेगा T की power 1 अगर किसी circuit में inductor और register हो L और R हो तो वो LR circuit के रहता है time constant उसका tau जो होता L by R के एकल होता यह भी T की power 1 time ही है 63% current की build-up होने का time T की power 1 अब देखो दोनों को multiply कर दो RC और L by R को multiply करो तो R से आर कटे आगा RC को L by R से कर multiply कर दो तो R से आर कट जाएगा तो बचेगा LC तो यह T की power 1 है यह T की power 1 है T square ही तो आना चाहिए तो देखो यहां से भी वही आ रहे है LC की dimension T square आ रहे है LC की dimension की आ रहे है T square आनी भी चाहिए तो I think हम लोगों ने यह सारे कर लिये RC कर लिया L by R कर लिया और LC कर लिया तो और यह हो गए तो एक last और बचा है मेरा फेवरिट क्या फेवरिट पूछते है What is the dimension of 1 upon under root mu not epsilon not बड़ा प्यारा question है What is the dimension of 1 upon under root mu not epsilon not इसकी dimension बताओ बेफकुफी वाला तरीका mu not निकालो अलग से epsilon not निकालो अलग से multiply करो under root करो invert करो पगला जाओगे यह थी दिर में इसलिए हमेशा कभी भी one upon under root mu not epsilon पूछें तो आपको यह formula लगाना है C is equal to one upon under root mu not epsilon not कहा आता यह formula जब हम EM waves का chapter पढ़ते है Class 12 की physics में electronic waves तो light की velocity का formula ही है इसी की value solver के 3 to 10 per 8 meter per second आती है C is equal to one upon under root mu not epsilon not इसी की value solve करके 3 to 10 per 8 meter per second आती है C is equal to one upon under root mu not epsilon not तो इसका लगा क्या करना है one upon under root mu not epsilon not C यानि की L t minus 1 क्योंकि light की velocity चाही की velocity हो velocity तो L t minus 1 नहीं होगी सीरे सीदे आ गया one upon under root mu not epsilon not पूछे तो L t minus 1 अगर आपसे under root mu not epsilon not पूछे यानि की mu not to the power half epsilon not की power half पूछे तो क्या करोगे भही इसका inverse कर दोगे तो L minus 1 t की power 1 हो जाएगा और अगर आपको mu not epsilon not पूछे तो और ज़्यादा square कर दो अटा दो तो L की power minus 2 t की power plus 2 हो जाएगा तो this is the smart way to find the dimension of 1 upon under root mu not epsilon not पूछे तो यह question अक्सर पूछा जाता है तो हम लोगोंने RC निकाल लिया LYR निकाल लिया LC निकाल लिया 1 upon under root mu not epsilon not निकाल लिया I don't think कि अब कोई भी quantity की dimension हमाले बची है मैंने जितनी भी quantities 11th और 12th में use होती है जितनी भी quantities 11th और 12th में use होती है I think सबकी dimension बता डाल दे है सबकी dimension बताती है जितनी भी quantities 11th और 12th में use होती है सबकी dimension बता दे है तो 5 minutes का break लेते हैं 5-10 minutes का और उसके बाद हम लोग करेंगे dimensions तो पता चल गई, अब उसके बाद क्या, what is the next, next है हम इन dimensions को apply करके dimensional analysis के question करेंगे, तो dimensional analysis के, क्या dimensions के निकाल के फायदे क्या हैं, तो dimensional के फायदे हैं कि हम उससे किसी unknown quantity की dimension निकाल सकते हैं, quantity के बीच में relationship रिराइब कर सकते हैं, unit change होने पर नहाम actude निकाल सकते हैं, तो यह सारी चीज़े हम apply करेंगे, इसको बोलते है dimensional analysis, तो dimensional analysis करेंगे, जस अगले ग्लास में 5-10 minutes का break ले लेते हैं, मैं पानी बानी पी लेता हूँ, और फिर से हम लोग start करते हैं, इंतुजराजम के साथ, थैंक्यू, Hello friends, मैं हो केम सर, और हम लोग dimensional analysis के application करेंगे आज, Dimensional analysis में हम लोग दो चीज़े already कर चुके हैं, एक तो dimensions क्या होते हैं, और दूसरा dimensions कैसे निकालते हैं, और हम लोग ने class 11 तो class 12 की जितनी भी physical quantities, जितनी भी physical quantities Class 11 तो class 12 में हम लोग discuss करते हैं, उन सारे के dimensions निकालना भी हम लोग कर चुके हैं, क्या बताया था मैंने dimensions क्या होती है हमें मालू में physics में जितनी भी quantities है वो दो categories में distribute किये हैं एक fundamental और दूसरी derived तो जब हम derived quantities को fundamental के terms में लिखते हैं fundamental वो जो independent होती है और derived जो fundamental के terms में लिखते हैं तो fundamental quantities जैसे कि mass, length, time, electric current, luminous intensity, amount of substance और thermodynamic temperature यह साथ जो fundamental है तो इन fundamental quantities के उपर जो power आती है वो ही dimension क्यलाती है यह power एक number होती है इसलिए dimensions numbers होते हैं positive हो सकते हैं, negative हो सकते हैं, integer हो सकते हैं, fraction हो सकते हैं तो dimensions basically number होते हैं जो mass, length, time और बागी जो fundamental quantities हैं उनके उपर आते हैं फिर हम लोगोंने 11th और 12 में जितनी भी quantities यूज में आती हैं, physics में, syllabus में हैं, उन सबकी dimensions निकालना भी कर लिया था और in fact मेरा एक बहुत लंबा 3-4 गंटे का video lecture है जिसमें मैंने 11th और 12 की सारी physical quantities की dimension निकालनी है तो अगला question है कि dimensions निकाल के करेंगे क्या, dimensions निकालने का यूज क्या है, dimensions से हमें क्या फाइदा है कि units तो unit of unit की जो system है वो बदल दो, system of units बदल दो, तो unit बदलने, unit तो बदलते रहते हैं, किसी भी physical quantity का अगर आप system of unit बदल दोगे तो unit बदल जाएगी बट जो नहीं बदलती है, वो है उस quantity का nature, यानि कि उस quantity की dimension, dimension कभी भी नहीं बदलती, dimension constant रहते है dimension quantity का nature होती है, इसलिए dimension जादा fundamental है, तो अब question है कि dimension का हम करते क्या हैं, तो dimension को जान के हम पहली चीज़ तो यह कर सकते हैं, कि अगर हमारे पास physics में कोई equation दी हुई है, physical equation जिसको बोल सकते हैं, तो हम वो देखके, सिर्फ dimension देखके हैं, हमें कुछ भी ना पता हो कि वो physical quantities क् से आया है, उसके पीछे की physics क्या है, कोई law है कि नहीं है, कुछ नहीं, हमें सिर्फ एक physical equation दे रखी है, से दे रखका, v is equal to u plus a by t, हम dimension चक करके बता सकते हैं, कि वो equation correct है, या फिर incorrect है, इनफिक जादा सही होगा यह बोलना, कि हम dimension चक करके बता सकते हैं, कि वो equation incorrect है कि नहीं, correctness तो नहीं बता सकते, exactly, but incorrectness जरूर बता सकते हैं, तो पहला application होता है, किसी physical equation की incorrectness बताना, दूसरा major application है, कि माल लिजे हमारे पास कोई equation दी है, कोई भी random equation दी है, और उसमें कुछ quantities की dimension हमको पता है, और कुछ quantities की dimension नहीं पता है, missing है, तो हम dimensional analysis की help से unknown quantities की dimension निकाल सकते हैं, पहला application मैंने बताया, किसी equation की incorrectness चेक करना, correctness क्यों नहीं वो मैं बताऊगा भी, दूसरा मैंने बताया, unknown quantities की dimension निकालना, तीसरा application है, कि अगर हमारे पास सिर्फ इतना पतल जाया है, कि कोई quantity बाकी physical quantities पे depend करते हैं, मेरे पास एक quantity है Q, जो कुछ physical quantities Q1, Q2, Q3 पे in some manner depend करते ह manner of dependence नहीं बता, बता कि यह भी depend करते हैं, तो हम इनके बीच में relationship derive कर सकते हैं, तीसरा major application जो J, means के और need की question पोचा जाता है, वो है quantity इसके बीच में relationship derive करना, चौता major application है, कि अगर हम system of unit बतलेंगे, तो physical quantity का जो magnitude बिल जायेगा, उस नए magnitude को कैसे निकालेंगे, किसी physical quantity की कु system of unit बदलें, U1 से U2, तो निया magnitude N1 से N2 कितना होगा, वो हम लोग N1, U1, N2, U2 के help से निकालते हैं, तो उसमें dimensions का role होता है, वो क्या होता है, वो हम लोग करेंगे, तो ये 3-4 major application है dimensional analysis के, तो देखे, क्या-क्या मैंने आपको बताए, जहाँ पे लिखा है to check the correctness, लेकिन मैं मैंने बताया है कि हम physical equation की correctness चेक नहीं करते हैं, अभी जहाँ से मैंने उठाया होगा, वहाँ पैसा दिया होगा, बट in fact हम लोग physical equation की incorrectness चेक करते हैं, correctness कभी चेक ही नहीं कर सकते हैं, तो convert the physical quantity from one system to another, N1, U1, N2, U2, derive the relationship, सबसे important हैं, और dimensions निकालना unknown quantities की, चेक करते हैं, क्लास में जब मैं पढ़ाता हूँ, dimensional analysis, तो मैं सबसे पहले, beginning में ही, एक principle बताता हूँ, जिसको बोलते हैं, principle of dimensional homogeneity, dimensions के question करने के लिए, सबसे important, अगर कोई principle होता है, तो वो होता है, principle of dimensional homogeneity, क्या होता है, यह principle of dimensional homogeneity, देखे, dimension किसी भी quantity का nature है, तो आपको मालू में nature का मतलब का है, nature का मतलब यह है, कि जब भी हम दो quantities को जोडते हैं, या पिर हम जो दो quantities को subtract करते हैं, add कर रहे हैं, subtract कर रहे हैं, तो of course हम different nature की quantities को add या subtract नहीं करते हैं, मतलब यह है, कि हम velocity को force के साथ नहीं add कर सकते हैं, for that matter हम momentum से electric field को subtract नहीं कर सकते हैं, हम time से mass को add नहीं कर सकते हैं, यह तो irrelevant है, मतलब यह तो useless statement है, इसका कोई मतलब भी नहीं है, mass को इसी तरह के से force से add या subtract नहीं कर सकते हैं, similar nature की quantities ही add या subtract होते हैं, इसका मतलब है कि similar dimension की चीज़ें ही add या subtract हो सकते हैं, इसलिए principle of dimensional homogeneity इस basic concept पे based है, कि जब हम quantities को add या subtract कर रहे होंगे, तो यह statement meaningful तभी होगा, जब उन quantities की dimension same हो, इसका मतलब यह है कि जब भी हम a plus b, दो quantities को add कर रहे हैं, तो a plus b तभी meaningful है यह statement जब a और b की dimension same हो, of course different dimension की चीज़े add नहीं कर सकते, for that matter subtract भी नहीं कर सकते, बताया ना time को mass के साथ ना add कर सकते ना subtract, तो इसका मतलब है कि जब हम a plus b या a minus b कर रहे हैं, तो a और b की dimension same होने चाहिए, दोनों case में, addition में भी, subtraction में भी, अब अच्छा यह चीज a into b और a by b करने में नहीं है, multiplication और division में ऐसा नहीं बोल सकते हैं, हम mass को time से, time को distance से multiply भी कर सकते हैं, divide भी कर सकते हैं, जैसे mass को velocity से multiply करके momentum मिलता है, distance को यानि कि length को time से divide करके हमको speed या velocity मिलती है, तो multiplication या division के लिए dimension का same होना जरूरी नहीं है, dimension का same होना जरूरी है addition और separation के लिए, multiplication और division के लिए नहीं है, किसके लिए ज़रूरी है dimension का सेम होना addition और subtraction अच्छा माल लो मैंने दो quantities को add किया और दोनों की dimension है lt-1 velocity की तो जो जुड़ के आएगा क्या वो कोई और different nature की चीज़ बन जाएगी मैं दो velocities add या subtract करोगे तो result में भी तो velocity मिलेगा for that matter दो momentum type की quantities है momentum की dimension अगर लिए momentum में तो mlt-1 होती है तो 2 mlt-1 dimension की चीज़े add या subtract की तो result में भी तो mlt-1 dimension की ही चीज़ मिलेगी तो इसका मतलब है कि अगर हम a plus b या a minus b करके quantity ला रहे हैं z z एक quantity है जहाँ पे z is equal to a plus minus b addition भी हो सकता है subtraction भी हो सकता है division division नहीं है तो यह एक equation हो गए z is equal to a plus b z is equal to a minus b तो अब भाई a और b तभी जूड़े थे जब दोनों की dimension सेम हो और जूड़के जो quantity z आ रहे होगी उसकी भी तो dimension a और b की dimension की सेम हो नहीं चाहिए भाई अलग कैसे हो सकती है velocity velocity के साथ subtract हो के velocity ही देगी meter per second में तो इसका मलब है अगर एक equation लिखी हुई है z is equal to a plus b या a minus b तो जो dimension a की है इसको bracket में दिखा है dimension of a y dimension b की है जो भी dimension a की है y dimension b की है और y dimension z की है जो dimension a की है y dimension b की है और y dimension z की है इन तीनो quantities की dimension सेम होने चाहिए इसी को तुरह से extrapolate कर देते है a minus b होता तब भी यह होता माल दो मेरे पास एक equation लिखी है ये z is equal to a b square upon c plus d upon e z is equal to a b square upon c plus d upon e ये equation लिखी होगी है अब दोखो इस equation में z एक term आ रहा है term a b c physical quantities है but a b square upon c whole एक term है d और y दो अलग लग physical quantities है but d upon e as a whole एक term है तो अगर आप ये equation लिख रहे हो z is equal to a b square upon c plus d upon e तो इसका देखो मतलब क्या है a b c की dimension कुछ भी हो d और e की individual dimension कुछ भी हो बड़ जब तुम a b square upon c plus d upon e कर रहे हो a b square upon c plus d upon e कर रहे हो अभी तक किसी को कोई doubt पटेल हाई capture sir जिसकी अच्छा बढ़िया तो अगर हमारे पास a b square upon c plus d upon e अगर हमी लोग ऐसा कर रहे हैं तो ऐसा करते हैं वक्त पक्की बात है a b square upon c as a whole ये जो टर्म है d upon e as a whole ये जो टर्म है पक्की बात है कि इस term की dimension इस term की dimension और z की dimension same होनी चाहिए जो dimension a b square upon c की होगी वही dimension d upon e की होगी और वही dimension z की होगी जो dimension a b square upon c as a whole term की है जो dimension d upon e as a whole term की है वही dimension z की होनी चाहिए तो ये जो जितने भी physical equation में terms आ रहे हैं उन सारे terms की dimension same होना जरूरी है ये principle ही कहलाता है principle of dimensional homogeneity principle of dimensional homogeneity का मतलब होता है कि किसी भी physical equation में जितने terms हा रहे होते हैं वो dimension wise identical होते हैं उन सारे terms की dimension same होती है, dimensional homogeneity का मतलब homogeneous होना, एक जैसा होना किसी भी physical equation में सारे terms की dimension एक जैसे होती है जो भी term add हो रहे होते हैं जो भी term subtract हो रहे होते हैं और जो भी term add या subtract होके जो final resultant quantity देंगे वो तो देखें मैंने ये भी लिखा कि LHS और RHS equation के दो LHS और RHS दो value आप इदरस right side से देखो left side से देखो तो भाई जब दोनों side चीजे equated है यानि कि एक ही चीज है तो जब एक ही physical quantity को represent किया जा रहा है तो obviously उसकी dimension सेम ही होगी इसलिए किसी भी physical equation में LHS RHS की भी dimension सेम होती है सारे terms जो add या subtract हो रहे होते हैं term as a whole मैं अलगलग quantity EVCADE की बात नहीं कर रहा हूँ उन सारे terms की भी dimension सेम होती है इसको ही हम बोलते है principle of dimensional homogeneity तो principle of dimensional homogeneity का मतलब क्या होता है principle of dimensional homogeneity says that all the terms appearing in any physical equation will have same dimension जितने भी term किसी physical equation में appear हो रहे होंगे उन सब की dimension हमेशा same होती है और term का मतलब मैंने यह बता है as a whole जो plus minus sign से connected है या जो LHS is equal to arches लेक रहे है इसी principle of dimensional homogeneity के application से बागी सारी चाहिए है तो क्या है application तो मैंने बता था कि पहला application है कि किसी भी physical equation की incorrectness बता सकते है मैं इसको साफ साफ बोली लिग देता हूँ incorrectness का क्या मतलब है किसी भी physical equation की मैंने बोला कि incorrectness बता सकते है correctness नहीं बोला दोनों में difference है correctness बताना और incorrectness बताना दोनों में difference है क्या difference है वो अभी पता चल जाएगा माल लिजे मेरे पास कोई physical equation लिखी है V is equal to U plus A T हम सब को मालू है correct है equation V is equal to U plus A T V find our velocity है जो initial velocity है A acceleration है T time है तो इस equation को हमें dimensally check करना है V find our velocity L T minus 1 U initial velocity L T minus 1 A acceleration L T minus 2 T याने की time से multiply कर दिया तो L T minus 2 into T multiply कर दे L T minus 1 V b L T minus 1 U b L T minus 1 A T b L T minus 1 देकिए सारे terms की dimension सेम है और होनी बीचे की क्योंकि equation सही है L T minus 1 सारे terms की dimension है ये equation dimensionally सही है सारे terms की dimension सेम हारी तो इसको बोलेंगे dimensionally consistent है ये equation dimensionally consistent है इसमें सारे terms की dimension सेम आरे है ये equation dimensionally consistent है होनी बीचे है अब आते हैं मालो हम इसको modify कर दें लिख दें V is equal to U plus 380 क्या बतल जाएगा पहले तो meaning बतल जाएगी V is equal to U plus 380 equation होती नहीं V is equal to U plus 80 होती है अगर uniform acceleration है तो equation physically सही नहीं है लेकिन dimensionally अभी भी सही है L T minus 1 L T minus 1 3 से क्या फ़क पड़ा 3 एक number है number की को dimension होती है तो L T minus 1 अभी भी सारे terms के dimension है अभी भी सारे terms dimensionally consistent है अभी भी सारे terms dimensionally consistent है but सबकी dimension सेम होने के बावजूद ये equation physically incorrect है तो इसका मदलब है आपने किसी equation में सारे terms की dimension चेक ही सारे terms की dimension match भी कर गगा है equation internationally consistent भी है बट इससे क्या पता चलता है? कुछ नहीं पता चलता है हो सकता है वो equation सही हो V is equal to U plus 380 के तरह है बट हो सकता है कि वो equation गलत हो V is equal to U plus 380 के तरह है dimensional consistency physical correctness की guarantee नहीं देता अगर कोई equation dimensally correct है तो physically भी correct हो ऐसा कोई जरूरी नहीं है a dimensally consistent equation may or may not be physically correct physically correct हो भी सकती है physically correct नहीं भी हो सकती है it depends इसलिए dimensional consistency physical correctness की guarantee नहीं तो इसलिए मैंने बताया कि हम किसी equation की correctness तो check ही नहीं कर सकते माली ये सारे terms की dimension match कर गई तो क्या बोलोगे? correct है ना? जरूरी नहीं हो सकता है सही हो, may or may not be but अगर dimension mismatch कर जाये v is equal to u plus a by t lt-1, lt-1 a by t, a acceleration lt-2 upon t, lt-3 lt-1, lt-3 के साथ add नहीं हो सकता, different dimension की चीज़े कभी भी add नहीं हो सकती, different dimension की चीज़े कभी भी add या subtract नहीं हो सकती, तो lt-1, lt-3 के साथ कभी add नहीं होगा तो जब lt-1, lt-3 के साथ add नहीं होगा, तो पक्की बात है कि different nature की quantities add कर रहे हैं और different nature की quantities कभी भी add नहीं की जा सकती, different nature की quantities dimension में add नहीं होती, different dimension add नहीं होती यही principle of dimensional हो बुजिंटी है, तो इसका मदलब है कि यह equation physically incorrect है भाही हम lt-1, lt-3 के साथ add नहीं कर सकते हैं, तो यह dimensionally inconsistent है और अगा dimensionally inconsistent है dimensionally inconsistent होने का मदलब है कि terms में dimension match नहीं की हम different dimension की चाज़े idea subtract कर रहे हैं, तो वो physically possible नहीं है, dimensionally inconsistent equation physically incorrect होगी तो आपने समझा मैंने क्या बता है क्या just क्या है, summary क्या है conclusion क्या है तो just या summary या conclusion यह है कि आप किसी equation की dimensions चेक करो अगर equation की dimension चेक करने के बाद सारे terms की dimension match कर जाए, तो इससे कुछ नहीं पता चलता, physically correct भी हो सकती है, incorrect भी हो सकती है बड़ अगर mismatch हो dimensions same ना बैठ है dimensions inconsistent हो तो पकी guarantee है कि equation physically incorrect होगी, तो इसका मदलब भी कि dimensional analysis से correctness का पता चले चाहे ना चले incorrectness का पता जरूर चल जाता है, इसलिए हम principle of dimensional homogeneity को use करते हैं, equation की incorrectness निकालने में, correctness निकालने में नहीं यूज करते हैं, किसमें करते हैं incorrectness, ठेक, समझ गये होगे equations, check करो dimension, match नहीं की, बस, dimensionally inconsistent physically incorrect, that's it अगले application पर आगे बलते हैं अगला application है कि अगर हमारे पास कोई physical equation धी हो, जिसमें कुछ quantities की dimensions हमें पता हैं, तो जो quantities unknown हैं, जिनकी dimension नहीं पता हैं, वो निकाली जा सकते हैं, finding dimension of unknown quantities, unknown quantities की dimension निकालना निकाला जा सकता है unknown quantities की dimensions कैसे निकालेंगे, ये करते हैं देखें, अगर हमारे पास कोई physical equation है और वो में दी रखी है कि correct है, तो obviously correct physical equation का तो मतलब यही है कि उसमें सारे terms की dimension consistent है उसमें तो में कुछ करना नहीं नहीं तो हमें करना यह होता है कि जिसे माल लीजे हमारे पास कोई physical equation दे रखी है जैसे यह है, z is equal to a b square upon c plus d upon e यह हमें physical equation दे रखी है तो अब सिर्फ यह करो कि जो dimension a b square upon c की है वही dimension d upon e की है को सारे terms की dimensions में कुछ-कुछ loophole मिले लगेंगे मतलब जिनकी जो dimension पता वो आप रख दोगे तो जो unknown quantities है उनकी dimensions की equations बनने लगेंगे और जैसा ही आपके पास unknown quantities की dimensions में equations बनने लगेंगे तो आप उनको solve करके unknown quantities की dimension भे निकाल सकते हो करते हैं इसको apply करते हैं पहला question, इसको questions के तरू करते हैं को कि सीधे-सीधे questions के तरू हम लोगों को समझ में आ जाएगा तो पहला question u is equal to ax square upon b plus root x ये एक equation दे रखिए, question है u is equal to ax square upon b plus root x लिखा है potential energy of a particle varies as per position potential energy of a particle varies as per position as, u is equal to ax square upon b plus root x, where a and b are some constant, x तो position है, a और b कुछ constants है, और u potential energy है, तो हमको निकालनी है, a और b की dimension, question है find the dimension of a and b, करते हैं तो देखो, x अगर position है, तो पक्की बात है x की dimensional होगी, अगर x, l होगा, तो under root x, यानि की l की power half, b plus root x लिखा हुआ है, तो आप इस equation में सबसे पहले यह देखो b plus root x का जो term है, यह meaningful, तभी होगा, यह meaning तभी convey करेगा, जब b की और under root x की dimension same हो, जब टी आप अंडर root x की dimension, तो l की power half होगी, and अगर onde x की dimension, तो l की power half होगी, तो तो पक्की बात है A बाद में निकाल दो, पहले B निकाल दो, क्योंकि B और एंडोड X जोड़ रहे हैं, तो B की dimension L to the power half, आगे बढ़ते हैं, U है potential energy, potential energy, kinetic energy, heat energy, light energy, any energy, सारे जो energies होती हैं, उनकी dimension सेम होती है, ML2 T minus 2, तो यह मैंने लिखा, ML2 T minus 2, A मुझे चाहिए, X square L square, नीचे देखे, B plus root X, L to the power half, L to the power half के साथ जोड़के, L to the power half की dimension देगा, half को मैंने 0.5 लिख दिया, अब देखो, A निकालने के लिए में, बागी सारे टम इदर ले आए, तो M, T minus 2 तो रहे गए रहेगा, L की power 2 से L की power 2 चले गए, और यह L की power 0.5 विदर आ गया, तो यह बन गया, A is equal to M, L की power half, T minus 2, A की dimension भी निकालाई, B की dimension substitute कर दी, A की dimension solve करके निकाल लिया, तो देखे, principle of dimension homogeneity यहाँ पर कहां यूज़वा है, हर step पर यूज़वा है, पहले यूज़वा कि जो under root X की dimension है, वह B की होगी, क्योंकि दोनों add हो रही है, दोनों की dimension सेम होने चाहिए, फिर यूज़वा कि जो energy की dimension ML2T minus 2, वही right hand side की dimension होने चाहिए, ML2T minus 2, क्यों, क्योंकि किसी भी equation में अगर वो correct है, तो LHS और RHS की dimension सेम होने चाहिए, तो principle of dimension homogeneity का यूज़वा करके हम unknown quantities की dimension निकाल सकते हैं, इसी तरह से कुछ और question करते हैं, एक और question करते हैं, इस सारे question आपको ACAST, K, FIGG, RESONANCE, LN, इन सबके modules में मिल जाएंगी, बहुत common से question है, power of a particle, power या momentum, मैंने जो class में कर रहा होगा वही ले ले था, momentum कर रहा था मैंने, momentum of a particle varies as per time as, momentum of a particle varies with time as, P is equal to P0, E to the power minus alpha T square, momentum of a particle varies with time as, P is equal to P0, E to the power minus alpha T square, P momentum, P0 एक unknown है, इसकी dimension चाहिए, E to the power minus alpha T square में, यह तो खेर exponential number हो गया, यूलर्स number, alpha एक unknown quantity, इसकी dimension चाहिए, T time है, करते हैं, कहां से start कर रहा है, P0 से start करना चाहिए का alpha से start करना चाहिए, कहां से start करना चाहिए, बताओ, कहां से start करना चाहिए, P0 से की alpha से, ज्यादा असान क्या है, इंफेक दोनों ही असान है, बताओ, ज्यादा असान में बताओ, P0 है, कैसे, E एक number होता है, number के ओपर जो चीज लिखी होती हो, पावर होती है, बत किसी भी number की कोई power चड़ा होगे, तब भी एक number मिलेगा, और number dimensionless होते है, तो यह जो E की power minus alpha t square, पूरा as a whole term में, यह dimensionless है, यह पूरा dimensionless है, M0, L0, T0, ना mass में कुछ, ना length में कुछ, ना time में कुछ, dimensionless, तो बचा क्या, जो dimension P की होगी, P momentum था, momentum MLT minus 1, Y dimension P0 की होगी, क्योंकि यह term तो dimensionless है, तो P0 तो हमारा सीधे सीधे आ गया, MLT minus 1, mass into velocity, momentum, देखे, P0 बड़ा असान निक, से निकला है, अब बचा alpha T2 का alpha, तो मैंने बताए कि E एक number है, इसके उपर जो लिखा रहा था, power वो भी number होती है, तो number होगी, तो alpha T2, बींगे number, M0, L0, T0, dimensionless होगा, alpha T2, dimensionless होगा, M0, L0, T0, तो अगर यह dimensionless होगा, तो यह T की power 2 इधर ले आओ, अगर यह T की power 2 इधर ले आओगे, तो 1 upon T2 T की power minus 2 बन जाएगा, तो यह alpha बन जाएगा, M0, L0, T की power minus 2, M0, L0, T की power minus 2, सीधे सीधे बोल सकते हैं, तो भाई T2, second square होगा, तो जब तक के 1 upon second square नहीं होगा, तब तक के कटेगा नहीं, तब तक के number नहीं आएगा, तब तक के number नहीं आएगा, तब तक के dimension लेस नहीं बनेगा, तो हमें समझ में आगया, alpha की dimension T minus 2 निकाला, कैसे निकाली हमने, number, number dimensionless होते हैं, वह यहां पर भी principle of dimension homogeneity युचकिया है, कि जो LHS की dimension होगी, वह ही Arches की dimension होगी, और आगे बढ़ते हैं, और question करते हैं, A sin omega t minus kx plus 5, यह equation दिए है, लिखाया कि displacement of your particle के लिए नहीं सच्छा हूँ, y varies with time t and position x as, A sin omega t minus kx plus 5, t time है, x position है, और जो जो चीज़े नहीं बताए गई है, y displacement है, बढ़ जो जो चीज़े नहीं बताए है, इसकी dimension चाहिए, omega के बारे में नहीं बताए है कुछ, इसकी dimension चाहिए, k के बारे में नहीं बताए, 5 के बारे में नहीं बताए, बताओ, 1, 2, 3, 4, 4 unknown है, A, omega, k, 5, 4 ओगे dimension चाहिए, वो भी principle of dimensional homogenities है, तो देखो कैसे dimensional homogenity को apply करके, dimension analysis को apply करके, हम यहाँ पे unknown quantities की dimension निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, देखो, y displacement है, तो L की power 1, displacement है, y, तो y के dimension कितनी होगी, L to the power 1, अब देखो, जो भी यह omega t की x5 हो, यह है, तो sin theta, a sin theta, theta, sin के अंदर क्या आएगा, theta तो आएगा, angle, sin 30, sin 90, sin 60, sin 140, अंदर तो angle होगा, और तुमको मालूम है कि theta, angle भी dimensionless होता, और angle के जो sin theta, cos theta, 10 theta, technometric ratios होते हैं, वो भी dimensionless होते हैं, angles भी dimensionless होते हैं, और angles के जो technometric ratios होते हैं, वो भी dimensionless होते हैं, sin theta, cos theta, 10 theta, cos theta, cos theta, cos theta, cos theta, भी dimensionless होते हैं, तो sin theta dimensionless है, तो इसका मदलब है यह पूरी चीज, sin omega t minus kx plus phi यह dimensionless है, m0, l0, t0, यह लिखा हुआ y is equal to a sin theta, और sin theta dimensionless है, तो अगर यह sin theta dimensionless है, तो इसका मदलब है कि यह तो कोई dimension carry नहीं कर रहा है, LHS और RHS की dimension save होनी चाहिए, रिस फ़लो dimensionless हो में जिन T, LHS L की power 1 है, तो RHS में जो खाली A बचा, उसकी भी dimension L to the power 1 होगी, A की dimension L to the power 1, और A आ गया, तो अगले omega k5 कैसे निकलेंगे, तो देखो अंदर angle है, angle को मैं लिख लेता हूँ, theta is equal to omega t minus kx plus phi, यह पूरा angle लिखा हुआ है, theta angle है, dimensionless, यह पूरा term भी dimensionless होगा, अब इस equation के सारे terms, जब तक dimensionless खुद नहीं होगे, तो पूरी equation कैसे dimensionless होगी, भाई, यह अगर यह dimensionless है, तो principle of dimensionless homogenity कहता है कि, omega t अलग से, kx अलग से, और phi अलग से, भी dimensionless होनी चाहिए, और ऐसा होने के लिए, omega t को dimensionless होने के लिए, omega t, t, t की power 1, m0, l0, t0, omega को t-1 होना पड़ेगा, kx को dimensionless होने के लिए, k into l, m0, l0, t0, k को l-1 होना पड़ेगा, phi को dimensionless होने के लिए, phi सी दिए, m0, l0, t0, तो बस आ गए, t, t-1, omega t-1, k, l-1, phi, m0, l0, 0, t0, a, l, l-6, r-6, देखा, आपने के इस तरह से principle of dimension, homogeneity का जूज करके, हमने सारे quantities, जो जो नहीं बताते हैं, उनकी dimension निकाल ले, और करते हैं, अच्छा सा question, एक question है, dy by dx की dimension, बताओ, dy by dx की dimension, y और x कोई physical quantities है, इस type की question आपको, खुम मिल जाएंगे हैं, modules में, और ये, पूँच सकते हैं, neat level तक में तो पूँची सकते हैं, जहीं में इस पूँच सकते हैं, dy by dx की dimension बताओ, y कुछ है, अपने समालो pressure है, x कुछ है से velocity है, और पूचाओ, dy by dx का मतलब क्या होता है, dy by dx का मतलब ये होता है, change in y upon change in x, dy by का y2 minus y1 upon x2 minus x1, y का change upon x का change, y कोई physical quantity है, तो उसका जो change होगा, y का जो change होगा, delta y, वो तो y की dimension रखेगा, तो यानि कि, जो delta y है, उसकी dimension y की है, और जो delta x है, उसकी dimension x की है, तो यानि कि, dy by dx की dimension, exactly y by x की dimension है, dy by dx की dimension, किसकी dimension है, y by x की, इसी तरी के सकर, d2 y by dx2, d3 y by dx3, इनकी dimension पूछे, second order derivative, third order derivative, इनकी अगर dimension पूछे, तो क्या करेंगे, बुलो, तो देखो, ऐसा है कि, d2 y by dx2 होता क्या है, second order derivative होता क्या है, y को differentiate करो, तो dy by dx, dy by dx को ए बार और differentiate करो, तो d2 y by dx2, d2 y by dx2 के एक बार और differentiate करो, तो d3 y by dx3, d3 y by dx3 को एक बार और differentiate करो, तो d4 y by dx4, यह तो होता है, तो देखो भी यह, d2 y by dx2 जब कर रहे हो, तो तुम dy by dx of dy by dx कर रहे हो, dy by dx of dy by dx कर रहे हो, और dy by dx of dy by dx करने का मतलब क्या है, d का मतलब change, यह जो dy by dx है, वो y upon x की dimension का है, d upon dx में देखो, d तो change है, नीचे dx मतलब x की dimension, तो d2 y by dx2 basically, y upon x square की dimension रखेगा, इसी तरीके से d3 y by dx3 जो होगा, वो y upon x cube की dimension रखेगा, dn y upon dxn, y upon x to the power n की dimension रखेगा, y upon x to the power n, वह जो होल नहीं है, y अलग, नीचे x की power n, यह याद रखना, ठिक, और आगे बढ़ते हैं, next में बूफ करते हैं, एक question पर, एक example मैंने जो है, उठाया है, बढ़िया ऐसा, इस question को करते हैं, यहां तक कोई doubt, next question पर move करते हैं, बहुत बढ़िया question है, मज़ा आजाएगा इस question को करने के बाद, potential energy of a particle varies with distances, यह तो ही अलग question होगा है, जो अभी हम लोग कर रहते हैं, लगिन इस बाद थोड़ा सा values अलग हैं, but still I think, आप लोग कर लोगे बड़ी एजली, कोई इसमें दिक्कत नहीं आएगी, potential energy of a particle varies with x as, u is equal to a under root x, divided by b plus x cube, यह दे रखा है, obviously x position है, u potential energy है, और a और b कोई constants है, जिनकी हमें dimension चाहिए, तो देखो करना यह है, हमें पूचा यह है, तीन question है, dimensional formula हमें b का चाहिए, a का चाहिए, और पूचा की कौन सा operation, defined नहीं है, possible नहीं है, तो अच्छा question इससे काफी कुछ dimension का clear हो जाएगा, सबसे पहले देखो, b का, b plus x cube, b plus x cube meaningful तभी होगा, जब b और x cube की dimension सेम होगी, अब x तो भी, position यानि की l, तो यानि की l cube है, तो अब इसली b की dimension l cube होगी, तो b की dimension l cube, पकिए वैत है, कौन सा है L3 वाला ये रहा M0 L3 TQP0 तो B तो कतम हो गया L3 आगे बढ़ते हैं अब आते A के लिए एक लिए क्या करो U को मैंने लिखा ML2 T-2 A मुझे चाहिए Rood XL की पावर हाफ divided by B plus X3 L3 तो A की dimension निकालने के लिए क्या करें M 302 पावर जोड़ गया 5 5 में हाफ गया तो 4.5 T-2 4.5 हो गया 9 by 2 तो यह बन गया ML 9 to the power ML to the power 9 by 2 T-2 4.5 है 9 by 2 लिख दो यह बात एक ही है तो देखे कैसे हमने dimensional homogeneity के जूच करके A भी दुनों निकाले अब आते हैं अगला which of the following operation is not defined अब देखो A और B की dimension तो भी यह दूर दूर से सेम नहीं है यह कुछ और है यह कुछ और है तो add और subtract करने का तो सवाल ही नहीं होटता subtraction नहीं है और add और subtract तो नहीं कर सकते पूचा है not defined multiply कर सकते हैं divide कर सकते हैं a square भी कर सकते हैं पूचा था कि कौन सा defined नहीं है वालब कौन सा नहीं कर सकते हैं तो जो नहीं कर सकते हैं वह ही not defined है तो correct answer second है A और B अगर different dimension के हैं तो हम उनको add या subtract नहीं कर सकते हैं बाकिन multiplication division में तो different dimension की चीज़ों में कोई दिकत होती ही नहीं है तो I think clear आगे बढ़ते हैं next question next question क्या in-fake application पर आजाते हैं तो मैंने बताया कि dimensional analysis के चार major application है पहला application है equation की incorrectness बताना I am again emphasizing किसी physical equation की incorrectness बताना correctness नहीं बताना क्या बताना incorrectness खतम that's it दूसरा major application है किसी equation में unknown quantities की dimension बताना ये वाला part भी खतम किसी physical equation में unknown quantities की dimension बताना ये भी हम लोगों ने भी deal किया तीसरा major application है quantities के बीच में relationship derive करना क्या है ये इसको detail में समझ लेते हैं क्योंकि ये नीट में कई बार पूँए यहाँ पे term add या subtract हो रहे हो जैसे s is equal to ut plus half a t square बोलें इसको derive करो dimensionalness से s is equal to ut plus half a t square को कैसे करें भी है हम तो यहाँ पे मानते है q is equal to q1 to the power a, q to the power b, q to the power c सम modification में power add हो जाती है यहाँ पे क्या करेंगे ut अलाग है half a t square अलाग है यह कैसे determine कर लेंगे dimension में आपे plus sign आएगा कि minus sign आएगा क्योंकि plus हो चाए minus और dimensions तो तुमारी add होती है ut और half a t square की dimension सेम होगी बढ़ो आपे plus आएगा कि minus आएगा यह कैसे कर लेंगे determine तो जहाँ पे equations में plus minus sign terms आने लगते हैं इसे जाता multiplication division के सिवा कोई quantity जिसे derive करने हो q1 q power a q to the power b multiplication divided by q to the power c q to the power d division यह सब derive हो जाएगा लेकिन जहाँ plus minus sign न लगे q is equal to q1 plus q2 minus q3 बस यह derive नहीं हो पाएगी तो यह वाले derive नहीं होते है unknown variables आने लगे अब जैसे माली जे लिखाओ kinetic energy half mb square तो kinetic energy half mb square में m की power 1 v की power 2 तो आ जाएगा लेकिन half कैसे आएगा dimensional analysis half तो बता नहीं पाएगा half है कि 2 है 3 वो तो number है तो जहाँ पे भी step के number आएगे वो number भी determine नहीं हो पाएगे तो यह 4 dimensional analysis के major drawbacks या limitations और आगे बढ़ते हैं मैंने बताया था कि dimensional analysis के 4 application है कराय तो भी 3 नहीं है कौन कौन से equation की incorrectness बताना है दूसरा दूसरा है unknown quantities की dimension बताना तीसरा quantities के बीच में relationship निकालना चौथा मैंने बताया था कि अगर हम unit बतलेंगे तो magnitude बतलेगा तो unit system of unit बतलने से magnitude जो बतलेगा नया magnitude कैसे निकाला जाएगा तो देखे कोई भी quantity है उसको लिखा जाता है Q is equal to mu magnitude multiplied by unit Q is equal to mu ये form होता है quantity का Q is equal to mu Q is equal to mu में n magnitude है यू unit अब होता गया कि हम unit अगर बतलेंगे तो magnitude भी बतलेगा जैसे मालो मैं लिखों कि इसकी length है 15 cm अब इस 15 cm को mm में लिखे तो ये बनेगा 150 mm लिखे यू unit मैंने छोटी गी magnitude बढ़ गया meter में लिखेंगे तो ये लिखेंगे 0.15 meter unit मैंने बढ़ी गी मैं छोट छोटा हो गया unit और magnitude में इसी तरीके से inverse relationship होती है unit बढ़ी magnitude छोटा unit छोटी magnitude बढ़ा n is inversely proportional to u n is inversely proportional to u n is equal to k by u u अधर आ गया n u is equal to k n u is equal to k का मतलब है कि magnitude और unit का multiplication constant है जब दो चीजों का multiplication constant होता तो एक बढ़ता है तो दूसरा छोटा होने लगता है ये बढ़ता तो ये छोटा होने लगता है multiplication सेम रहता है इसलिए हम लोग बोलते हैं कि magnitude multiplied by unit अगर हम बदल दें u1 से u2 unit बदल दें magnitude n1 से n2 कर दें तब ही multiplication सेम रहेगा n1 u1 is equal to n2 u2 और इसी तरहीके से हम लोग उसको use करके हम नया magnitude निकालते हैं तो सबसे पहली चीज़ या दखे n is inversely proportional to u n1 u1 is equal to n2 u2 unit बदलने पर magnitude निकालने का basic equation यही है n1 u1 is equal to n2 u2 अब n1 u1 is equal to n2 u2 अगर हमारे पास आ गया तो इसको use कैसे करेंगे तो इसको use देखो कैसे करेंगे एक question के थरू करते हैं question यह if density of an object is 4 gram per centimeter cube if density of an object is 4 gram per centimeter cube यह दिया एक question है 4 gram per centimeter cube एक object की density है तो आप समझ रहो कि 4 हो गया magnitude gram per centimeter cube हो गया unit then find the density इसी object की density in a new system of unit find the density in a new system of unit एक नहीं system of unit में density बतानी है किस नहीं system है in which mass is expressed in kilogram जहांपे mass unit हमने gram से kilogram करती है mass unit gram से kilogram करती है and length is being expressed in millimeter length को centimeter की बज़ाए millimeter में लिख रहे हैं length को centimeter की बज़ाए millimeter में लिख रहे हैं तो देखे ऐसा नहीं कि सिधे MKS में दल दिया, CGS था पहले MKS में दल दिया, हमने length कोई cm से मीटर नहीं लेली, mm लेली, random बनाया है system, mass kilogram लेलिया, length mm लेली, कोई MKS, CGS, FPS टाइप नहीं, हमने random एक system बना लिया, किसी भी system में निकाल सकते हैं भाई, तो भाई देखो क्या dimensional analysis का यहां क्या जोचाओ, क्यों यहां पर dimensional analysis में क्यों कर रहे हैं, and when you want to interview to करना था ना, देखो ऐसा है कि density की unit तुम जो चाहे वो रख लो, gram पर centimeter cube रख लो, अब अपने नहीं system में, gram के ज़ेगे kilogram, centimeter के millimeter तो kilogram पर millimeter का cube रख लो, लेकिन, magnitude भी बदलेगा, लेकिन एक चीज जो नहीं बदलेगी, unit बदलेगा, magnitude बदलेगा, बट एक चीज जो नहीं बदलेगी वो क्या है, एक चीज जो नहीं बदलेगी वो dimension है, किसी भी quantity की dimension unit के बदलने से नहीं बदलती, क्योंकि dimension quantity का nature होता है, तो कि dimension quantity का nature होता है तो अगर dimension quantity का nature होता है तो dimension सेम रहेगी तो dimension सेम रहने का मतलब क्या है density होती है mass upon volume m upon l cube तो आप 4 gram पर cm3 लिख रहे थे अब n1 u1, n2 u2, u2, u2 unit रखते वक dimension y रखो m upon l cube m की जगे आप gram की बज़ा 1 kg रखो l cube में cm3 की बज़ा आप mm3 का cube रखो तो देखो आपने kg पर mm3 की रखने में dimension यूज़ की न m upon l cube dimension का यूज़ हो गया बाकि करना आपको n1, u1, n2, u2 ही है अब solve कर लो तो n2 is equal to 4 gram upon kg आगया mm upon cm का whole cube इसको इधर लेओ gram upon kg, kg में होते हैं 1000 gram तो यह आजाएगा 4 upon 1000 बाकि mm upon cm एक cm में होते हैं 10 तो देखे 10 का cube 1000 यह 1000 सबसे रहे हैं यह वाला cm, mm, 10 का cube 1000 और यह kg, gram यहाँ पर भी 1000 तो 1000, 1000, 10 की power 6 तो यह आपको आजाएगा 4 into 10 to the power minus 6 यह मैंक्यूट आपको निकल आएगा n1, u1, n2, u2 करके तो मैंने यह बताया कि density की dimension ml3 ml-3m upon lq यह आपको use करना है n1, u1, n2 यूज करना है बाकि आपको solve करके निकाल लेना है तो dimensional histories की 4 application किसी equation की incorrectness बताना दूसरा मैंने बताया unknown quality की dimension बताना तीसरा, relationship derive करना और चौथा, n1, u1, n2, u2 यूज करके किसी भी नए system of unit में magnitude बताना ही हमने सीख लिया बटा और question करते हैं practice के लिए तब जाके मामला clear होगा करते हैं question dimensional histories के कुछ questions unit of self inductances बताना बढ़ा असा है unit of self inductances क्या बताया था वैसे newton, second, column, ampere यह सारे आपको दे रखे है तो check करो dimension जिसमें same है किसके same है तो मैंने बताता कि self inductance e is equal to ldi by dt से करना यह volt है dt इदर आजाएगा तो second di इदर आजाएगा नीचे ampere तो l self inductance आना चाहिए volt second upon ampere volt second upon ampere बाकि आप ampere को लिख सकते हो कुलम पर second मांके solve कर देंगे यहां से दो आ जाएगा volt को भी लिख सकते joule पर कुलम तो अगला question अब बोलो तो भाई इसको solve कर देता हूँ क्योंकि देखो भाई unit मिला लेते है newton meter upon ampere volt meter per column joule second upon column ampere newton तो भाई देखो volt जो होता है वो होता है joule पर कुलम solve ही कर देता हूँ चलो मैं joule पर कुलम नीची ampere रहने देते हैं ओपर second रहने देते हैं तो है बन गया joule second कुलम ampere second option joule second upon कुलम ampere self-indictance की हम दोगोंने dimension से check कर लिया dimensional formula of gravitational potential is same as that of तो पहले तो मैं बता दू gravitational potential की dimension होती क्या है gravitational potential होता है gravitational potential energy per unit mass gravitational potential energy dimension होगी ml2 t-2 mass से divide करोगे तो l2 t-2 l2 t-2 अब इसमें से मिलाओ speed से नहीं है surface tension surface tension क्या होता है force upon length तो वो mlt-2 upon l करेंगे तो mt-2 वो भी नहीं है specific heat specific heat capture होती heat upon m delta theta वो भी नहीं है specific latent heat q is equal to ml latent heat होती q upon m ml2 t-2 upon m l2 t-2 बिलकुल मैंच कर लाँ latent heat की dimension है next question in a new system of units unit of mass 10 kg unit of length 100 meter unit of time 1 minute magnitude of 1 newton force in new system of unit यह अच्छा question है इसको तरह से time लेके करते है फिर से question read कर देते है यह actually unit conversion का question है बढ़िया question है इसके लिए मैं इसको detail में करने जा रहा हूं question है in a new system of units unit of mass is 10 kg normally हम लोग unit of mass 1 kg लेते हैं नए system में 10 kg ले रहे हैं mass की जगह है length ले रहे हैं 100 meter time ले रहे हैं 1 minute तो मैं लिख लेता हूं जो हमने page अभी बनाया है 1 kg की जगह 100 kg यूज कर रहे है 1 meter की जगह 100 meter यूज कर रहे है 1 second की जगह 1 minute यूज कर रहे है 1 minute का मतलब 60 seconds यूज कर रहे है हमें बताना है कि magnitude of 1 newton force नए system of unit में क्या होगा नए system of unit में 1 newton force का magnitude बताना है तो 1 newton force का magnitude बताने के लिए क्या करें 1 newton न्यूटन किसकी unit है force force की dimension mlt-2 kilogram meter per second square यूज गया n1 u1 n1 u1 is equal to n2 u2 n2 नए magnitude है unit नई रख लेते हैं तो देखो kilogram की जगह लिखेंगे 100 kg ये रखा 100 kg dimension वही लेनी है अगला meter की जगह रखेंगे 100 meter ये रहा 100 meter second square second square की जगह अब minute square तो 60 second का square ये मैंने रख लिया बढ़ देखें कितनी असानी से निकल आएगा n2 is equal to kilogram से गहें भही या kilogram 1 upon 100 10 power minus 2 meter से गहें भही या meter या 100 इदर नीचे आएगा 10 power minus 2 ये 60 का square उपर आगया तो 36 hundred 10 power minus 2 इससे कट गया 36 hundred power minus 2 0.36 हो गया 0.36 N1 U1 N2 U2 हमने solve कर लिया ये देखें 1 kilogram meter per second square N1 U1 N2 U2 U2 रखते वक्त मैंने M L T minus 2 या M L upon T square उसी format में रखा है जो force की dimension होती है तो dimension इससे इसका ही application करके हमारा answer जो आया था 0. 0.36 next question which of the following is dimensionless तो भाई रखके मैंने सबकी dimension निकालना बताया है permittivity, permability, electric field, magnetic field रखके इसमें formula होता है 1 upon under компании 1 upon 0, jts यानि कि 1 upon c square की dimension का होता है 1 upon c square जो e upon b होता है वो भी L T minus 1 C की dimension का होता है E square upon B square करोगे C square Mu naught epsilon 1 upon C square होता ही होता है C square से C square कर जाएगा यहनि कि पहला option बिलकुल सही Next question F is equal to AX plus BT square plus C F is equal to AX plus BT square plus C F force है X distance है T time है AXC upon BT square की dimension चाहिए तो सबसे पहले देखो A, A की dimension निकालना से खो यह F है MLT minus 2 यह L है L से L कड़े आएगा A की dimension कितनी आएगी MT minus 2 इसने से BT square यह T square नीचे लेओ MLT minus 2 Mid T square लेओ तो MLT minus 4 B की हो गई C तो force की dimension होगा MLT minus 2 अब यहाँ पे सारी रख दो तो यह 5th solve हो जाएगा Sixth question in the relation P is equal to alpha upon beta E की power minus alpha Z upon K theta काफी सारी चीज़े है P pressure है pressure की dimension ML minus 1 T minus 2 jet distance L K Borsman constant energy upon temperature energy upon temperature energy upon temperature हो गया ML2 T minus 2 K minus 1 theta temperature temperature K तो dimensional formula of alpha upon beta चाहिए तो करना सिर्फ इतना है E की power वाला यह term पूरा का पूरा dimensionless है तो alpha upon beta की dimension वही होगी जो P की है और P pressure है तो pressure की dimension कितनी होती है ML minus 1 T minus 2 बस कुछ करना ही नहीं ML minus 1 T minus 2 है अगला question एक quantity X is given by X is equal to 3CB square C capacitance है B magnetic field है dimension of X j तो C और B निकालना मैंने बताया था C capacitance निकालो Q is equal to CV से और B magnetic field निकालो Lawrence force के formula है F is equal to QVP से मुझे याद रही हो ना तुमको याद रखने है हमेशा basic याद रखना C निकालो B निकालो basic से जो मैंने equations बताई रख दो याँ पर simply solve करना अगला question displacement of a particle in N a second is given by U plus half a 2N minus 1 सही बात है यह तो formula ही होता है question यह कि यह equation क्या है numerically सही है dimensionally सही कि दोनों से सही है तो बाई देखो कोई भी equation अगर correct होती है तो physically भी सही होती है numerically B सही होती है और dimensionally B सही होती है किसी भी equation को correct होने के लिए दोनों तरगेशे सही होना चाहिए numerically B सही होना चाहिए और dimensionally B सही होना चाहिए S is equal to U plus half a 2N minus 1 सही तभी होगी जब यह numerically B सही हो dimensionally B सही हो बट मैं तब भी चेक करके बता देता हूँ U यहाँ पर L T minus 1 है अब बोलोगे A L T minus 2 है लेकिन 2N minus 1 जो होता है यहाँ पर 2N minus 1 Nth second 2N minus 1 second की dimension का है तो L T minus 2 में T multiply होगा तो L T minus 1 अब बोलोगे LHS में तो S आ रहा है S तो Tenser Displacement है वो तो L होगा यह displacement in Nth second 1 second का displacement है यानि कि unit time का displacement है unit time का मदलब displacement per second है तो यह L T minus 1 की dimension का है तो LHS भी L T minus 1 है U भी L T minus 1 है और A into 2N minus 1 भी L T minus 1 है तब इस equation में सारे term L T minus 1 की dimension के है इसलिए equation दिशली करेक्ट है अगला volume V of a water passing through any point of a uniform tube during T second is related to obviously यह जो question है वो quantities के बीच में relationship derive करने का है यह question quantities के बीच में relationship derive करना है volume को derive किया जा रहा है किसके term में area के term में velocity के term में time के term में लिखा है V proportional to area की power A velocity की power B time की power C तो कौन सा relation true होगा कौन सा नहीं होगा कैसे निकालोगे सबसे पहले क्या लिखोगे V proportional to eta के A to the power A V to the power B T to the power C first equation दूसरा V क्या था volume volume passing through any point अब V volume में L cube लिखोगे R chess में A A कै cross sectional area of the tube L square लिख दो V क्या velocity T L T minus 1 लिख दो T cat time T लिख दो दोनों साइड mass length time की dimension equate करो mass की mass के साथ length की length के साथ time की time के साथ 3 equations आएंगी तीनों को solve करो तो ABC में equations आजाएंगी वही ABC में equations को आपको देख लेना कि इन चारों में कौन सा options रिसाएंगा अगला which of the following relation cannot be detected using dimension analysis यह तो तुरन बता सकते हैं हमारे सामने 3 equations लिखे हैं और हम 3 हों को अलग अलग देखेंगे dimension analysis से derive कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं पहली y is equal to a sin omega t plus kx क्या यह equation dimension analysis से derive कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं y is equal to a sin omega t plus kx तो देखो y is equal to a sin omega t plus kx में sin theta आ रहा है sin theta dimensionless होता है और dimensionless तर्म अगर आगए equation में तो उसको कभी भी derive नहीं कर सकते तो पक्की बात है यह पहली वाला equation derivable नहीं है आगे बढ़ते हैं दूसरा देखते हैं k is equal to half i omega square plus mgh k is equal to half i omega square plus mgh इस equation में 2 गवर्ण एक तो half आ रहा है दूसरा half i omega square plus addition आ रहा है plus minus जैसी जहां पे भी आजाएंगी equations में term वो derive नहीं हो सकते यह भी नहीं हो सकता तीसरा n is equal to n not e की power minus limit यह भी नहीं हो सकता क्योंकि e की power e की power dimensional less term dimensional less term कभी भी derive नहीं हो सकते तो which of the following cannot be directed कोई भी direct नहीं हो सकता ABC कोई भी direct नहीं होने वाला है तीनो में तीनो में इसे कोई भी direct नहीं होना तीनो में dimensional less term है अगला question a physical quantity is expressed as nu u unit n magnitude u1 u2 क्या relation होता है n1 u1 is equal to n2 u2 कहा है ये देखो ये वाली relation है n1 u1 is equal to n2 u2 इसी कोई भी नहीं लिखा था n1 upon n2 u2 by u1 ये equation बिलको सही है चिक आगे बढ़ते है next question next question अगला question है position of a particle varying with time is given as x is equal to v0 upon alpha 1 minus c to the power minus alpha t dimensional formula चाहिए हमें alpha square v0 का cube हमें alpha square v0 का cube की dimension चाहिए क्या करे तो देखो x हमारे पास position है तो ये L होगा v0 velocity है अच्छा v0 velocity है ऐसा कि इंदिया तो है नहीं इंदिक हमें v0 की तो dimension चाहिए सब्सक्राइब इंदिकाल लेते अलफा अलफा भी हमें नहीं पता क्या है लेकिन हमें इतना पता है कि जो अंदर वाला टर्मारा है 1 minus c की पावर minus alpha t ये c की पावर ये जो माइनस अलफा t लिखा हुए पावा है और पावर डामेंशनलेस होती है तो अलफा t को डामेंशनलेस होने के लिए अलफा को होना पड़ेगा t-1 अलफा t को डामेंशनलेस होने के लिए अलफा को होना पड़ेगा t-1 तो अलफा हो गया t-1 अब बचा v0 का q तो देखो x है l v0 अपॉन अलफा अलफा आया t-1 ये सारे टर्म तो डामेंशनलेस है क्योंकि ये भी नंबर है तो ये भी नंबर होगा तो v0 आगया l t-1 अब v0 अगर l t-1 है तो अलफा स्कॉर्ड v0 को qyube में करना क्या पचा भाई अलफा स्कॉर्ड t की पावर माइनस 2 हो गया ये रा t की पावर माइनस 2 और v0 को qyube इसका qyube करो गया तो ये हो गया l cube t-3 तो ये हो गया l cube t-5 l cube t-5 is option 2 second option l cube t-5 is second option तो हमारा ये qeustion dimensionality से solve हो गया आगे बढ़ते है dimensional formula for l dimensional formula for l upon r square c l self inductance है r resistance है c capacitance है dimensional formula निकालना है तो बाइदों को self inductance कई बार मैंने बोला e is equal to ldi by dt से निकाल लो r resistance v is equal to i r से निकाल लो c capacitance q is equal to c v से निकाल लो रख दो यहां पर solve हो जाएगा क्या मैं इसका कोई असान तरीका बता सकता हूँ बिल्कुल बता सकता हूँ ये तो बहुत बढ़ी बेवकूफी होगी कि तो ल r c की dimension निकाल के रखो असान तरीका क्या है मैंने बताया था l by r मैंने बताया था l by r time की dimension होती है time constant है l r circuit का एक पूरा वीडियो लेक्च्चर बेनाया है time constant और time constant में l by r भी बताया था r c भी बताया था l by r की dimension time की होती है r c की भी dimension time की होती है तो यह time upon time लिखा हुआ है, और यह हो जाएगा dimensionless, m0, l0, t0, m0, l0, t0, dimensionless, third option, first लग गया गलती से, m0, l0, t0, dimensionless, तो कि l by r b t है, और rc b t है, यही दिमाग लगाना होता है, exam में, अगला y is equal to t upon epsilon और lv, v potential, epsilon not permittivity है, तो y की dimension चाहिए, बड़ा असान है, t रख दो, l रख दो, l length है, l की power 1, v potential, work done upon charge, ml2, t-2 upon 80, 80, ampere time, बचा क्या, epsilon not, epsilon not कहां से निकाल दोगे, तो f is equal to coulomb's law, 1 upon 4 epsilon not, qn q2 by r square में force पता है, qn q2 पता, r पता है, तो epsilon not वहां से आजाएगा, तो epsilon not वहां से निकाल के रख दोगे, तो सारे terms आजाएगे, तो dimension निकल आएगे, अगला फिर से unit के conversion का question है, new system of unit, जहाँ पर mass 10 kg है, length 1 meter है, time 10 second है, 1 joule चाहिए, तो क्या करोगे, इस type की question कैसे करता हो, तो question करोगे, n1 u1 is equal to n2 u2, क्या लिखोगे, 1 joule, 1 joule, joule की dimension, ml2 t-2, तो 1 kg, meter square, पर second square, 1 kg, meter square, पर second square, यह हो गया 1 joule, n2 लिखते वाद, n2 तो unknown नखोगे, क्योंकि वह में चाहिए, u2 में क्या लिखोगे, तो kilogram की जगे लिखना 10 kg, meter square की जगे meter square ही लिखना, क्योंकि वह तो बदला नहीं है, नीचे second square की जगे लिखना 10 second का whole square, और solve कर लेना, n2 की value के लिए solve कर लेना, unit सारी कट जाएंगी, macro निकल आएगा, dimension of ratio of angular to linear momentum, तो angular momentum mvr, linear momentum mv, से divide करोगे, तो r यानी की l की power 1 की dimension देगा, यह first option, m और time में 0, length की power 1, अगला y mass है, x velocity of dimensional formula d3y upon dx3, अभी थोई देर पहले मैंने बताया था कि dny upon dxn, y upon xn की dimension का होता है, तो यह y upon x3 की dimension होगा, y mass है, x3 velocity, यानी की lt-1 का whole cube, उपर आ जाएगा, तो यह बन जाएगा, ml-3, t की power plus 3, यह देखिए, m, l की power minus 3, और t की power minus 3 उपर आके plus बन जाएगा, तो यह second option, ml-3, t की power plus 3, अगला, x is equal to sin klt, x displacement है, t time है, l की dimension चाहिए, बढ़ा असान सा question है, बहुत असान सा question है, क्या करो, यह लिखा हुआ है sin theta, sin theta dimension less होता है, theta भी dimension less होता है, k, l, t, अब देखो, sin theta का dimension less होता है, तो x is equal to k, k की dimension x, यानिके l, l की dimension, इस small l की dimension मुझे चाहिए, t क्या है, time है, और यह theta है, तो m0, l0, t0, अब इस length तो time को धल लिया हो, तो smaller की dimension बन जाएगी, l-1, t-1, simply dimensional homogene t, दो बाल लगाई, अगला question, इसको एक page लेके अलग से कर लेते हैं, डेटेल में अच्छा कोश्चन है, कोश्चन यह, force, velocity, and time, एक नया system बनाएं, fundamental quantities का, और इस नया system में हम force, velocity, and time को fundamental quantities ले लें, तो इस नया system में हमें energy को express करना है, energy को express करना है, देखे यह कोश्चन था, then the dimensional formula of energy, चार option दे रखें, FtV, Ft2V, FtV square, Ft square, V square, तो आपको इसमें energy को express करना है, क्या करेंगे, बढ़िया कोश्चन है, force, velocity, time, fundamental, वैसे जैसे mass link time है, तो अब हमें energy को इन ही के time से express करना है, तो क्या करो, आप माल लो E, energy को मैं E से लिख रहा हूँ, इसको आपने माल लिया force to the power A, velocity to the power B, time to the power C, आपने energy को लिख लिया force to the power A, velocity to the power B, time to the power C, इस थरे से लिख लिख लिया, जैसे fundamental की terms से लिखते हो, usual way में, अब usual way में इसको solve भी कर लेते हैं, अब usual way में solve करने का मदलब ही है, की प्रोपोश्टनिटी अटा के जो constant data उसको तो लिखना नहीं है, energy, ml2 t-2, force, mlt-2 to the power a, velocity, lt-1 की power b, time, t-2 power c, power collect करो, a और कुछ नहीं, इधर m की power a, इधर m की power 1, यानि की a is equal to 1, देखो कितना आसा है, mass को mass के साथ इधर 1 है, इधर mass की power a, length में आते है, length की power इधर 2 है, इधर कितनी है, length की power इधर a है, इधर b है, तो length की power l a, l b, l की power a plus b है, यह बन गया a plus b, length की power यहां कितनी है, 2, a की value 1 थी, रख दो यहां पे, तो B की value आजाएगी 2 में से 1 गए तो 1 A B आगया, B B आगया, तो बचा आगया C बचा खाल लिए C के लिए आजा थे time पे time यहाँ पे है minus 2 A time यहाँ पे minus B यहाँ पे कितना? C पावर जुड़ जाती है T की पावर minus 2 A, T की पावर minus B T की पावर से पावर जुड़गी minus 2 A, minus B plus C और यहाँ पे time की पावर कितना है? minus 2 A और B की value रख देते A B 1, B B 1 तो minus 2 और यह बन गया minus 1, minus 3 इदार आके जुड़ जाएगा, plus 3 C is equal to 3 minus 2, यानि की 1 C 1, A 1, B 1 सब कुछ तो 1 आ रहा है तो यानि की energy proportional to F की पावर 1, V की पावर 1, T की पावर 1 F V T अब आज़ो back energy proportional to F की पावर 1, T की पावर 1, V की पावर 1 first option, F T V dimensional इसे से हमने energy को इस तरह से express कर लिया यह बहुत important question है तो कि इस type के question आकास वावर 1 के module में खोग है किसी एक नए system of unit की आप design करो, construct करो और आप किसी भी random किसी quantity को पकड़ के आप इस नए system में unit का dimensional formula पहुच लो quantity का dimensional formula पहुच लो समझ के होगे? ठीक, आगे बढ़ते हैं फिर अगला question significant digits तो अभी मैंने कराया नहीं तो मैं उसको focus नहीं गरूँगा with next question which of the following results can be derived using dimensional indices symbols have their usual meanings ये कर सकते हैं, rule upon को दिखका थी, multiplication divi चला a vt, v is equal to a vt which of the following results can be derived कर सकते हैं h is equal to i square rt कर सकते हैं इसमें pi upon 8 pi r की power 4 upon 8 ita जरा ये देखो, quantities तो पहुज़दा नहीं हा रही है ये v volume है p pressure है, r radius eta viscosity l length, pi by 8 इसमें 2 problem एक तो pi by 8 dimensionless constant आ रहा है dimensionless constant देखो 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 दूसरा problem ये है कि यहाँ पर quantities, mechanics में हर चीज़, mass length time, 3 में express कर सकते हैं तो जब आप equations में dimension match करा होगे mass, mass, length, length, time, time तो तो 3 equation तो आएंगी unknown देखो यहाँ पर क्या है, pressure की power, radius की power, eta की power, length की power चार चार unknown equation 3 बहुत ना इंसाफ है इसलिए equation derive नहीं हो सकते हैं इसलिए third option गल्लत है next question dimensional formula for electrical resistance करा है तो है r is equal to v by i चलो दूबारा का देते हैं v upon i, v potential, work done पर यूँने चार्च रहा, a, t, i ampere current क्या बन गई है, ml2, t-3, a-2 ml2, t-3, a-2 i, इन्होंने i से लिखा है, 1 ampere को मैंने i से लिखा है, सबज गे? अगला question eta, viscosity, dimensional formula viscosity का, यह तो करा है हुआ है, ml-1, t-1 2-3 तरीके से करा हुआ है resistance, ने, universal gas question करा हुआ है यह question करते हैं, यह SC वर्मा का question SC वर्मा का dimensional analysis का सबसे धासू question सबसे बढ़िया question ठीक? और dimensional analysis में वैसे भी बहुत आटफ question तो बनते ही नहीं है, तो यह बढ़िया question है उसे सबसे indication indication की कोई जुरूद नहीं है, परिशान मत होना है लिखाए कि equation है, integral dx upon under root 2ax minus x square is a to the power n sine inverse x upon a minus 1 होता है, मान लो इसको सही, मान पताओ, integration तो भी मान लो सही, हमें n की dimension चाहिए n की in fact value चाहिए, find the value of n n की value चाहिए n चाहिए n के 4 option भी साहिद दे रखे है, इस से वर्मा में 0, 1, 2, 3, ऐसे कुछ numbers है करना है, चलो करते हैं देखो, सबसे पहली चीज है दिमाग दोड़ाओ, dimensional analysis के टम में ना कि integration के टम में और आपको dimensional analysis के टम में half, 30 degree 10 inverse 1, 45 degree sine inverse, angle होते है inverse functions angle होते है और अंदर होता है, sine inverse half values की, sine inverse half 30 degree sine 30 half ये, sine inverse जो अंदर लिखा होगा, एक value लिखी होगी sine के किसी angle की value लिखी होगी, values number होते हैं, तो ये dimensionless है और इसको dimensionless होने के लिए, x और a की dimension same होनी चाहिए X और A की dimension से होने चीज़ तो अगर XL है तो A भी L होगा L चीज दूसरी चीज़ है साइन विवर्स पूरा फंसेट dimensionless है तो जो dimension LHS की है वह dimension A की पावर N की है अब LHS की क्या है तो देखो AL है L L L square L square मैंनेस L square L square की dimension अंडरूर ले लिया तो L ऊपर DX DS का मलब होता है changing X XL है तो changing X भी L है तो ऊपर भी L, नीचे भी L नीचे वैसे L square था बढ़ एंडरूर करने के बदल L upon L left side dimensionless है left side अगर dimensionless है तो right side भी dimensionless होनी चीज़ है पट right side में तो A की power N यानि की L की power N आ रहा है यानि की L की power N को M0 L0 T0 होना है तभी L की power N को M0 L0 T0 होना तभी हो पायागा जब N की value 0 हो इसका अधाव है कि N की value का अंसर 0 हो आएगा simply dimensionallessless की helps है N की value 0 है next question को बचा हो तो एक question और बचा है S is equal to U plus half way to one minus one अभी बताया था using dimensionallesslessless check the correctness of the relation बिल्कुल सही है let's place in another second lambda is equal to H upon MB यह भी बिल्कुल सही है तीसरा E is equal to MC square सब सही है तो लास्ट कोश्चन कर लेते हैं, लास्ट कोश्चन कर लेते हैं, तो फाइंड डिस्टेंस D over which a signal can be seen, यह IIT में आया कोश्चन है, IIT मतलब J means नहीं, J advanced का question है, dimensional assist के application का सबसे tough question जो बन सकता है, वह यह IIT का level का question है, IIT का question और स्यदक है चाहिए, तो फाइंड डिस्टेंस D over which a signal can be seen clearly in foggy condition, a railway engineer uses dimensional assist and assumes that the distance depends upon, तो distance किन की चीज़ों पर depend कर रही है, तो mass density rho, तो मैंने लिख लिख लिया rho to the power a, intensity, s of the light from the signal, तो intensity को चलो भाई, ऐसी यूज कर लेते हैं, अगर s लिखा है, तो intensity s to the power b, and frequency f, तो लिखो f to the power c, engineer finds that d is proportional to s to the power 1 by n, s की power 1 by n, तो b जो लिख रहे हैं, वो 1 by n है, तो n की value बताने है, तो बताओ कैसे करेंगे, किसी quantity को जब बाकी quantities के term में express करते हैं, तो LHS और RHS की dimension सेम होने चाहिए, principle of dimension homogene t यूज करना है, कैसे करें, आप density को लिखो, density की dimension ml-3, sorry, यह distance है, आप distance की dimension लिखो L, density की dimension लिखो ml-3 की power a, s intensity, intensity दे रखा है, power upon area, तो power, power होती है, ml2t-3, area LHS की divide कर दो, तो mt-3, तो यह बन गया, mt-3, की power b, frequency, frequency होती ही, one upon time, t-की power minus 1, c, अब हमको निकालना b पे, तो b को फोकस करते हैं, b को फोकस करते हैं, b कहां पे आ रहा है, m पे आ रहा है, m की power यहां से कितनी a, यहां से कितनी b, तो m की power a plus b, LHS पे तो है नहीं कुछ, 0, بر्र दो, लेंक़ को फोकस करो, minus 3 A, यहां पे लेंक़ आ रही है, नहीं आ रही है, सिर्फ यहीं आ रही है, minus 3 A, minus 3 A, और यहां पे length की power कितनी है, 1, minus 3 A, 1 तो a की value कितनी आ गई? minus 1 by 3, अगर a minus 1 by 3 है तो b minus 3 b, i की value कितनी 1 by 3, 1 by 3 को b को S, की power 1 by N लिख रहे हैं, तो 1 by 3 is equal to 1 by n, n की value कितनी? 3, तो देखो, J advance का एक question है, IIT का question है, और देखो कितना आसान question है, dimensional analysis की help से हो गया, n की value 3 आ रहे है, क्या किया? Dimensional analysis का application करके, हम ने a-derive कर लिया, तो I think समझ गया हो गया, बड़ी है question था, next question, next question क्या है, बस summary एक तरह के से, इस chapter का end है, dimensional analysis की concept का end है, chapter में तो बहरा analysis भी है, बड़ dimensional analysis के मैंने बता दिया, constraint क्या है, addition subtraction वाली relation derive नहीं होती, dimensional less constant नहीं होते, variables जब number of equations से जादा हो, जितनी equation उतनी ही तो unknown solve हो सकते हैं, फिर technometric exponential logotmik functions वाली equation derive नहीं हो सकती, क्यों क्यों dimensional less होती है, तो dimensional analysis का काम, खातम, dimensional analysis, खातम, पूरा खातम dimensional analysis, अब हम लोग जब भी अगली बार मिलेंगे, तो हम लोग करेंगे, accuracy, precision, measurement, one-year calpers, screw gauge, error analysis, thank you, goodbye, good night. झाल फिया उता है, झाल झाल, puck greatest, क्यों भी बाल, क्यों बाल, क्यों नल зाल, नहीं टो हम लितँ, इ especialूंब7 root- constitution टूंब en खा夏, उन्हों लोड़िश नहीं, क्यों झाल, क्यों उन्हीं, झाल, झाल झाल